दोस्तों नमस्कार। हम लोग बहुत ही जल्दी आज के सेशन की शुरुआत करने जा रहे हैं तो मेरा रिक्वेस्ट है सारे लीडर से कि आप सारे लोग फटाफट जितने भी लोग यहाँ पे कनेक्टेड हैं, वो लोग अपनी अपनी टीम को ये लिंक शेयर कर दे सो that कि आपकी टीम बहुत इजी तरीके से, बहुत इजी वे में यहाँ पे कनेक्टेड हो जाए। शुरुआत करते हैं आज की शानदार सेशन का और आप सबको पता है कि आज की जो सेशन वो बिल्कुल फ्रेशर के लिए है, जिन्होंने Asclepius Wellness में अपनी शुरुआत की है या जिसने डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री के अंदर आज अपनी शुरुआत करी है। आज ये पूरा का पूरा सेशन उन सारे लोगों के लिए है। ये आज का सेशन उन लोगों के लिए भी है जिन्होंने Network Marketing इंडस्ट्री के अंदर एक अच्छी खासी टीम बनाई है, क्योंकि दोस्तों आज जिस ट्रेनिंग को लेके हम लोग यहाँ पे उपस्थित हुए हैं, the new associate orientation training programme, और ये बहुत ही बेसिक ट्रेनिंग है। आज हजारों लोग डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में काम करते हैं और बहुत सारे ऐसे लोगों की लगातार कंप्लेन होती है कि सर मेरी टीम बन नहीं पा रही है। कई लोगों की ऐसी कंप्लेन होती है कि सर हमारी टीम डुप्लीकेट नहीं कर पा रही है। कई लोगों की ऐसी कंप्लेन होती है कि सर हमारी टीम में जो सक्सेस की रेशियो है वो बहुत स्लो है। तो मेरे दोस्त ये सब कुछ, ये जो सारे आपके प्रश्न हैं, ये सारे जो आपके क्वेश्चन हैं, उन सारे प्रश्न का जवाब जो है वो इस ट्रेनिंग के अंदर छुपा हुआ है, जिस ट्रेनिंग का नाम है new associate orientation training programme. ये ट्रेनिंग जब भी कोई इंसान डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री के अंदर ज्वाइन करता है, जब भी कोई इंसान इस इंडस्ट्री के अंदर अपनी कदम रखता है, उसी समय ये ट्रेनिंग उस इंसान को दिया जा सकता है। और मुझे लगता है कि एक लीडर को भी इस ट्रेनिंग को जरूर अटेंड करना चाहिए, क्योंकि इस ट्रेनिंग को अटेंड करने के बाद लीडर्स के जो हैं बहुत बड़े विजन क्लियर होते हैं और लीडर्स आसानी से अपनी टीम को बिल्ड कर पाते हैं। अपनी टीम को बनाने और डेवलप करने में उसके लिए बहुत ही आसान होता है। वो लीडर बहुत ईजी वे में अपने बिजनेस को एक हाई पिक पे ले जा सकता है। तो बिना देर किए हमारे साथ मैक्सिमम लोग, जितने भी लोग आज के डेट में आने हैं, वो लोग मैक्सिमम लोग अभी हमारे साथ कनेक्टेड हो चुके हैं। तो मुझे लगता है कि आज लोग कनेक्ट जब हो चुके हैं तो हम लोग इस सेशन की शुरुआत बहुत इजी तरीके से कर सकते हैं। हमारे साथ अभी करंट में लगभग 2500 से ज़्यादा लोग लगभग कनेक्टेड हो चुके हैं। तो हम लोग शुरुआत करते हैं। मैं एक बार चाहूँगा कि जितने भी हमारे डायमंड्स हैं वो अगर यहाँ पे इस ट्रेनिंग के अंदर हैं तो वो लोग अपना नाम और एक बार कोट्स जरूर करें, आप कहाँ पे अभी मौजूद है और कहाँ से आप इस ट्रेनिंग को अटेंड कर रहे हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आज की शानदार क्लोजिंग के लिए हमारे सारे फाइटर्स को ढेर सारी शुभकामनाएँ, बहुत बहुत बधाई हो कि आप सबने आज के दिन एक बहुत ही शानदार और जानदार क्लोजिंग आप सबने किया। इस वीक के अंदर करीब चार हज़ार से ज़्यादा लोग बिज़नेस के अंदर आए हैं। मेरे दोस्त, जो जितने भी लोग हैं, वो जितने भी चार से पाँच हज़ार लोग हमारे बिज़नेस के अंदर आए हैं, ये वही लोग हैं जो डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री के अंदर Asclepius Wellness के ऊपर उन्होंने विश्वास किया था और विश्वास करने के बाद वो एक बड़ी ऊंचाई को छूना चाहते हैं और इस बिज़नेस में जो उनके सपने थे, उन सपने को पूरा करना चाहते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी होता है कि कोई भी इंसान अगर इस बिज़नेस के अंदर आता है तो इस बिज़नेस को सीखे, क्योंकि सबसे पहला क्वेश्चन यही होता है कि हम लोग आखिर किसी भी ट्रेनिंग को अटेंड क्यों करें, क्या ज़रूरत है इस ट्रेनिंग की। मेरे दोस्त, Network Marketing इंडस्ट्री के अंदर, हमारे बिज़नेस के अंदर हर प्रोफेशन से तरह तरह के लोग आते हैं। यहाँ पे कोई डॉक्टर्स आता है, कोई लॉयर्स आता है, कोई स्टूडेंट आता है, कोई इंजीनियर आता है, अलग अलग प्रोफ़ाइल के लोग हमारे बिज़नेस के अंदर आते हैं। अब चूँकि Network Marketing इंडस्ट्री की कोई कोर्स करके तो इस बिज़नेस के अंदर आया नहीं, और बोला जाता है कि दुनिया का कोई भी काम सीख के किया जाता है, और जब तक उस काम के अंदर आपकी प्रोफेशनलिटी नहीं रहेगी, जब तक उस काम में आपको प्रोफेशनल एजुकेशन आपके पास उस काम की नहीं रहेगी, तब तक उस काम को बहुत बड़ा नहीं किया जा सकता है। तो वैसी हमारे साथ अलग अलग प्रोफ़ाइल के अलग अलग जगहों से बिलोंग करने वाले लोग, गरीब तबके से लेके अमीर तबके के बहुत सारे लोग हमारे बिज़नेस के अंदर हर वीक में हर दिन लगातार ज्वाइन होते हैं। लोगों की सबसे बड़ी दिक्कत क्या होती है कि जब लोग बिज़नेस के अंदर आते हैं तो बिज़नेस को ज्वाइन करने के बाद लोग इस बिज़नेस को उस तरीके से करने की कोशिश करते हैं जिस तरीके से अभी वो किसी काम को कर रहे हैं। जैसे अगर एक डॉक्टर्स हमारे बिज़नेस को ज्वाइन करता है तो उसके माइंड में वो डॉक्टर्स के बिज़नेस का जो फार्मूला है वो घूम रहा होता है। उसे लगता है कि हाँ भैया, हमने अगर बिज़नेस को ज्वाइन कर लिया है तो कल से लोगों की लाइन लगा के हमारे पास लाइन लग जानी चाहिए और कल से लोग आए, हम लोगों को पर्चा लिखे, हम पेशेंट को सही करें और उसके बाद हमारा बिज़नेस डेवलप हो जाए, जबकि ऐसा होता नहीं है। वैसे ही अगर कोई जॉब सर्किल वाला इंसान हमारे साथ ज्वाइन होता है तो वो सोचता है कि बस दो घंटा तीन घंटा मुझे किसी तरीके से महीना गुजारना है और महीने के लास्ट में मेरी इनकम आ जानी चाहिए। मेरे दोस्त, आप सबने इस बिज़नेस को ज्वाइन किया है, मुझे नहीं पता आपने क्या सोच के किया है, आपकी क्या सोच रही थी कि सोच को लेके आप इस बिज़नेस के अंदर आए थे। लेकिन जब तक आप इस काम में आने के बाद, जब तक इस काम में इन्वॉल्व होने के बाद इस काम को आप सीखेंगे नहीं, तब तक जो भी आपके सपने हैं या जो भी आप यहाँ से पाना चाहते हैं, वो चीज़ें कभी भी आपको, आपके पास वो हासिल नहीं हो सकता है। इसीलिए हमें ये कोशिश करना चाहिए कि बिज़नेस में आने के बाद हम ज़्यादा से ज़्यादा, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके इस ट्रेनिंग प्रोग्राम को अटेंड करें, क्योंकि हम ट्रेनिंग में आते हैं तो हम इस बिज़नेस के बारे में सीखते हैं। आपने अलग काम सीखा है और जब आप डायरेक्ट सेलिंग में आ रहे हैं, आप अगर Asclepius Wellness के अंदर आ रहे हैं तो इस बिज़नेस को करने के एक अलग तरीका है। इसीलिए आपको भी यहाँ आने के बाद इस काम को सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसीलिए हर किसी को हर वीक में इस ट्रेनिंग प्रोग्राम को अटेंड करना चाहिए। कई लोग बोलते हैं, सर, मैंने एक बार तो कर लिया। मेरे दोस्त, बिज़नेस कोई एक लकीर नहीं होता। जिस लकीर को अगर आपने एक बार याद कर लिया तो फिर अब आगे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। हर वीक के अंदर जब हम ग्राउंड के अंदर जाते हैं तो नए नए चैलेंजेस फेस करते हैं। जब हम मार्केट के अंदर आते हैं तरह तरह के लोग हमें मिलते हैं और वैसे कंडीशन, वैसे सिचुएशन के अंदर जब हम हर सप्ताह इस ट्रेनिंग में आते हैं तो जो हमारी माइंड है वो बिल्कुल शार्प हो जाती है। जस्ट वैसी है कि एक लकड़हारा डेली लकड़ी कटाई करने जाता है, लेकिन सुबह उठने के बाद वो सबसे पहला काम करता है my dear friend, वो करता है अपनी कुल्हाड़ी की शार्पनेस को सही करता है। वो डेली सुबह उठने के बाद सुबह आधे से एक घंटा टाइम अपनी कुल्हाड़ी को शार्पन करने में टाइम देता है। और यही वजह होती है कि जब वो डेली शार्प करके दोबारा जब अपने जंगल में जाता है लकड़ी को काटने के लिए तो बहुत इजी वे में, बहुत आसान तरीके से लकड़ी को काट पाता है। हमारे बिज़नेस के अंदर भी ऐसा है, जब आप बार बार ट्रेनिंग लेंगे तो अभी शुरुआती दौर में आपको ये धंधा नहीं समझ में आ रहा होगा, लेकिन जब बार बार आप ट्रेनिंग अटेंड करेंगे बार बार जब आप मीटिंग अटेंड करेंगे तो ये बिज़नेस धीरे धीरे आप बड़े आसानी से आपको समझ में आने लगेगा। आज डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री को लेकर मार्केट में तरह तरह की बातें होती हैं। जब भी हम बिज़नेस को ज्वाइन करते हैं, ज्वाइन करने के बाद हम जाते हैं, घर परिवार में मिलते हैं, अपने जानने पहचानने वाले लोगों में मिलते हैं, तो लोग आपको तरह तरह की बातें बोलते हैं। कोई बोलता है ये जोड़ने का बिज़नेस है, कोई बोलता है ये फंसने फंसाने का बिज़नेस है। तो कई लोग आपको मार्केट में निगेटिव करते हुए मिलेंगे आपको, क्योंकि हम उन लोगों से मिलने जा रहे हैं जो अभी तक ज्वाइन नहीं है, तो ऑलरेडी वो ज्वाइन नहीं है, इसका मतलब वो निगेटिव है। तो जब हम ऐसे लोगों से मिलते हैं तो हमारे माइंड में भी बहुत सारी निगेटिविटी आती है, बहुत सारे डाउट, बहुत सारे क्वेश्चन आ जाते हैं। बहुत सारे ऐसे तो लोग हैं जो दो चार पाँच लोगों का अगर ना सुन लेते हैं, दो चार पाँच लोगों से मिल लेते हैं और अगर उनकी निगेटिविटी को सुन लेते हैं तो वो तो लास्ट में ये थक हार के छोड़ देते हैं कि भैया अब ये धंधा मेरे से होने वाला नहीं है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं। मैं बताऊं, फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट तो ऐसे लोग हैं जो कुछ समय काम करने के बाद इस बिजनेस को छोड़ के चले जाते हैं। लेकिन कुछ ऐसे लोग होते हैं जो बार बार ट्रेनिंग में आते हैं, बार बार इस काम को सीखते हैं, बार बार जो गलतियाँ वो मार्केट के अंदर कर रहे होते हैं उन गलतियों से सीखते हैं और वैसे लोग आने वाले समय में सक्सेसफुल होते हैं। इसलिए मेरा आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस इंडस्ट्री में बहुत सीरियस हैं, अगर आपने इस काम को शुरू किया है, कोई फर्क नहीं पड़ता कि अभी आपका क्या चेक बन रहा है, जब सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आप लगातार ट्रेनिंग अटेंड कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। और मेरे दोस्त, खास करके ये जो बेसिक ट्रेनिंग है, ये आपके अपने शहर में हर जगह ये बेसिक ट्रेनिंग होती रहती है, आपके अपलाइनों के माध्यम से होती रहती है। तो कोई बात नहीं है कि अगर आपका बिजनेस कैसा चल रहा है। कई लोग ऐसा है, अगर बिजनेस अच्छा चल रहा है तो ट्रेनिंग में आते हैं और खराब चल रहा है तो नहीं आते हैं। कुछ ऐसे हैं इनका अच्छा चल रहा है तो बोले यार अब मुझे सीखने की क्या जरूरत है। हमेशा अपग्रेड करने की जरूरत है। इस दुनिया के अंदर हर इंसान को हमेशा अपडेट करने की ज़रूरत है। एक मोबाइल भी आप लेते हैं तो हर महीने उसमें एक सॉफ्टवेयर की अपडेटेशन आ जाती है। अगर सॉफ्टवेयर हर महीने अगर अपडेट ना हो my dear friend, तो वो मोबाइल भी आपका अच्छे तरीके से काम नहीं करेगा, ये सच्चाई है। तो वैसी जब आप बार बार इस ट्रेनिंग प्रोग्राम के अंदर आएँगे, बार बार आप चीजों को सीखेंगे, देखेंगे, तो धीरे धीरे जो डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री से रिलेटेड जो बातें हैं, जो चीजें हैं, वो आपको ऑटोमेटिकली समझ में आनी शुरू हो जाती है, आपको आप सीखना शुरू कर देते हैं और वैसी आपके रिजल्ट आनी शुरू हो जाती हैं। इसलिए दोस्तों आपको हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि आप हर बार, हर समय जब भी आपको मौका मिले इस ट्रेनिंग के अंदर आए। दोस्तों बोला जाता है कि किसी भी काम को करने से, शुरू करने से पहले ये ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आखिर हमें उस काम को क्यों करना। आज हजारों लोग इस बिजनेस के अंदर आते हैं और अलग अलग थॉट के साथ आते हैं, लेकिन हजारों लोग इस बिजनेस में सक्सेसफुल क्यों नहीं हो पाते? क्योंकि उनको पता ही नहीं ये बिजनेस क्या है। तो सबसे पहले आज के सेशन में हम लोग जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर जिस बिजनेस के बारे में हम बता रहे हैं, जिस अपॉर्चुनिटी के बारे में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, जिस अपॉर्चुनिटी को आपने ज्वाइन किया है, आखिर ये अपॉर्चुनिटी है कि आखिर ये बिजनेस है क्या, ये जा, जानना बहुत ज्यादा जरूरी है कि वाकई ये इंडस्ट्री हमारे काम की है या नहीं है। क्योंकि अगर ये इंडस्ट्री काम की नहीं होगी तो फिर टाइम पास करने से कोई फायदा नहीं है, लेकिन अगर काम की होगी तो फिर हमें इसमें लगना पड़ेगा। तो ये इसलिए बहुत ज्यादा ये जानना जरूरी है कि आखिर ये डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री क्या है। इस इंडस्ट्री के बारे में डीपली आपको समझना जरूरी है। मेरे दोस्त, आज के रेट में इंसान दो ही तरीके से पैसा कमाता है। पहला, या तो वो जॉब करता है या तो वो बिजनेस करता है। यही दो तरीके हैं और यही दो तरीके से आज पूरी दुनिया के अंदर लोग पैसा कमाते हैं, या तो नौकरी करते हैं या तो बिजनेस करते हैं। अब किसी भी इंसान को अगर नौकरी करना हो तो नौकरी के लिए कुछ पैरामीटर्स होते हैं, जैसे उसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन होना चाहिए। आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन जितनी अच्छी रहेगी, जितनी शानदार रहेगी, आपका जो जॉब है उतना बेहतरीन रहेगा। आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के अनुसार आपकी सैलरी डिपेंड करती है। दूसरा, जॉब में टैलेंट की जरूरत होती है, है ना। तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सोचते हैं कि मैं पैसा कमाने के लिए जॉब कर लूँगा। जॉब में टैलेंट की जरूरत होती है, क्योंकि आपसे ज्यादा टैलेंटेड लोग जब भी आप किसी जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो वहां कंपटीशन में खड़े हुए हैं। तीसरा, आज जो सबसे बड़ा चैलेंज जॉब के सेक्टर में है, वो सबसे बड़ा चैलेंज है मेरे दोस्त, the lack of opportunity. या जॉब के सेक्टर में अपॉर्चुनिटी की कमी है। आज प्लेटफॉर्म है ही नहीं जहां से इतना सारा जॉब मिल सके। आज मैं आपको बताऊं, हर साल एक करोड़ से ज्यादा स्टूडेंट मार्केट में ग्रेजुएट होके आते हैं और 27 to 20 to 30 percent employment ratio है, यानी लगभग 20 से 30 लाख लोगों के लिए रोजगार है। तो 70 लाख लोग जो मार्केट में बेरोजगार बैठे हैं वो वो लोग हैं जो ऑलरेडी ग्रेजुएट हैं, यानी जो पढ़े लिखे लोग हैं, फिर भी वो बेरोजगार हैं। क्यों? क्योंकि आज उनके पास अपॉर्चुनिटी की कमी है, उनके पास कोई ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं है। आज मार्केट में आप जाके देखिए, अगर पाँच हज़ार वैकेंसी होती है तो पाँच पाँच लाख फॉर्म भरे जाते हैं, यानी चार लाख पंचानवे हज़ार लोगों को पता है कि इसमें मेरा सिलेक्शन नहीं होने वाला है, फिर भी भीड़ जाती है। और ये ऐसा देखने के लिए मिलता है कि आज जिसकी जितनी औकात होती है, जितनी जिसकी जितनी क्वालिफिकेशन होती है, उससे कम वैल्यू की उसको जॉब मिल रही है। अगर कोई भी इंसान जॉब में जाता है तो उसको एक टाइम देना पड़ेगा और उसकी जो एक इनकम है वो सेट है है ना। थोड़े दिन बाद इंक्रीमेंट होता है, लेकिन उसकी एक लिमिटेशन है। आपको लाइफ टाइम हमेशा आ, किसी ना किसी के अंडर में उसके ऑर्डर्स को फॉलो करना पड़ेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आज जॉब को लेकर लोगों के पास बड़ी समस्या खड़ी हो चुकी है वो है जॉब सिक्योरिटी थ्रेट। आज बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो नौकरी तो कर रहे हैं, लेकिन नौकरी करने के बाद भी कब उनकी नौकरी चली जाए इसकी कोई भरोसा नहीं है। और इस कोविड के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने इस चीज को खुद देखा है, उन्होंने खुद समझा है कि आज क्या समस्या आ रही है। तो आप खुद सोचिए कि अगर आप जॉब कर रहे हैं, अगर आपके पास एक अच्छी जॉब है, तो एक फैक्टर जो जॉब सिक्योरिटी थ्रेट है वो हमेशा लगातार लगी हुई है। ये वजह है कि आज के डेट में हर एक इंसान एक्स्ट्रा सोर्स ऑफ इनकम के बारे में सोच रहा है। हर कोई ये सोच रहा है कि मेरे जॉब के साथ साथ एक एक्स्ट्रा इनकम कहां से आ जाए, पार्ट टाइम एक इनकम कहां से आ जाए। हर कोई ये सोचने में लगा हुआ है। और हजारों लोगों को तो जॉब केवल इसलिए नहीं मिल रहा है क्योंकि उनके पास अपॉर्चुनिटी की कमी है। तो कई लोग ये सोच रहे हैं कि मैं आगे चलने के बाद जॉब ढूंढ लूंगा। तो आप समझिए कि जॉब के पीछे कितने बड़े चैलेंजेस हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बोलते हैं कि सर मैं बिजनेस कर सकता हूं। तो my dear friend, business करने के लिए इन्वेस्टमेंट चाहिए। आप एक बार सोच के देखिए कि क्या हमारे पास इतने पैसे हैं कि हम पांच करोड़ दस करोड़ रुपए खर्च करके इन्वेस्ट कर सके और जिससे हम बिजनेस डेवलप कर सके। ये सोचने वाला विषय है और हमें समझना पड़ेगा कि ये इंडस्ट्री में हमें काम क्यों करना है, हम क्यों इसको सीरियस लें, सीरियस लेके करें या ना करें। क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ज्वाइन तो कर जाते हैं लेकिन बस इसको हल्के में लेते हैं, इसको सीरियस नहीं लेते हैं। मेरे दोस्त, इस पॉइंट पे आपको समझने की जरूरत है। अगर आप इन्वेस्ट कर भी देते हैं बिजनेस के लिए, तो क्या इन्वेस्टमेंट के बाद अगर किसी कारणवश अगर आपका बिजनेस नहीं चला तो क्या हम उस बिजनेस न चलने की रिस्क को उठा सकते हैं? आज मार्केट में हजारों कंपटीशन है, ये समझना पड़ेगा। आज आपको टाइम देना पड़ेगा। अगर आप कोई भी नया बिजनेस खोलते हैं तो करोड़ों रुपए इन्वेस्ट करने के बाद आपको सारा काम छोड़ के उसके पीछे लगना पड़ेगा, तब जाके वो बिजनेस डेवलप होगा। नेक्स्ट, आज टैलेंट की जरूरत है। आज बिजनेस में भयंकर कंपटीशन है। तो मेरे दोस्त, आज ये सोचने का विषय है कि हम किस कैटेगरी में अपने आप को फॉल करते हैं। आज हजारों ऐसे लोग हैं जो जॉब में भी हैं तो जॉब सिक्योरिटी थ्रेट से हमेशा परेशान है और उनके पास इतने पैसे नहीं है कि वो बिजनेस को डेवलप कर सकते हैं। या बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके पास कोई जॉब नहीं है और बिजनेस करने के लिए उनके पास पैसे नहीं है। तो ऐसे लोग क्या जमाने में कुछ बड़ा नहीं कर सकते हैं? ऐसे लोग क्या अपने जिंदगी को अच्छे तरीके से नहीं जी सकते हैं? मेरे दोस्त, ऐसे लोगों के लिए और इस क्वालिटी के लिए या इन चीज़ों से अगर कोई ऊपर उठना चाहता है तो उनके लिए एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री। उनके लिए एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म देता है डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री। बहुत सारे लोग इस इंडस्ट्री को हल्के में लेते हैं। क्यों ये इंडस्ट्री इंपॉर्टेंस है, मैं आपको कुछ फैक्ट्स के माध्यम से बताऊँगा। बोला जाता है कि जितना ज़रूरी किसी काम को करना है, उससे ज़्यादा ज़रूरी है उस काम को सही समय पे करना। हर चीज़ ट्रेंड के अनुसार होता है। एक दौर था 1950 के दशक में प्लास्टिक का जब युग आया था, उस समय प्लास्टिक इंडस्ट्री के अंदर जिसने भी पैसा लगाया वो खूब पैसा कमाया। लेकिन आज प्लास्टिक इंडस्ट्री में पैसा लगा के बड़ा पैसा नहीं कमाया जा सकता है। 1960 के दशक में ऑयल इंडस्ट्री जब मार्केट के अंदर आई थी, ऑयल इंडस्ट्री के अंदर जितने लोगों ने शुरुआत करी वो बहुत अच्छा पैसा कमाए। 1970 में ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री आई थी, वैसे ही 1980 में कंप्यूटर इंडस्ट्री आई थी। उस दौर में कंप्यूटर इंडस्ट्री के साथ जिसने बिज़नेस किया, आज के डेट में उस इंडस्ट्री का हीरो है और इस इंडस्ट्री पर राज कर रहे हैं। 90 के दशक में टेलीकम्युनिकेशन इंडस्ट्री आई थी, आपने देखा होगा कि लोग एक एक स्टीडी पीसीओ लगा के और बहुत अच्छा पैसा कमाया करते थे। लेकिन क्या आज स्टीडी पीसीओ लगा के पैसा कमाया जा सकते हैं? लोग एक एक साइबर कैफ़े खोल दिया करते थे और हर घंटे का दो सौ, डेढ़ सौ, पचास, सौ रुपए चार्ज करके बहुत अच्छे पैसे कमाया करते थे। लेकिन आज वो नहीं हो सकता क्योंकि हर किसी के हाथ में मोबाइल आ चुका है। आज संभव नहीं है। 2000 के दशक में इंश्योरेंस इंडस्ट्री मार्केट में बड़ी बूम के तरीके से आई और आज 2010 के ऑनवर्ड जो डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री है मेरे दोस्त, इस इंडस्ट्री का ट्रेंड मार्केट के अंदर आया है। ये इंडस्ट्री बिल्कुल बूमिंग फ़ेज़ में है। मतलब आज अगर किसी को एक बहुत बड़ा करियर बनाना है तो करंट ट्रेंड को समझना पड़ेगा और हर इंसान इस इंडस्ट्री की तरफ़ देख रहा है, हर इंसान की नज़र इस इंडस्ट्री की तरफ़ है। मैं आपको कुछ डाटा दिखाता हूँ। World Federation of Direct Selling Association की एक छोटी सी रिपोर्ट है। 2017 में इंडस्ट्री पंद्रह लाख पैंतीस हज़ार करोड़ की थी 2019 में अट्ठारह लाख बीस हज़ार करोड़ की हुई और वही 2021 में यह इंडस्ट्री उन्नीस लाख इक्कीस हज़ार करोड़ की बनी। जबकि इंडिया की हालत देखें तो दस हज़ार पाँच सौ इक्यावन करोड़ की 2017 में थी 2019 में सोलह हज़ार करोड़ की इंडस्ट्री बढ़ी और 2021 में लगभग चौबीस हज़ार करोड़ की टर्नओवर को इस इंडस्ट्री ने क्रॉस कर दिया। और फिक्की और केपीएमजी का एक डाटा बताता है कि 2025 तक डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री पैंसठ हज़ार चार सौ पचास करोड़ को क्रॉस करने वाली है। इसका मतलब ये इंडस्ट्री अभी बिल्कुल बूमिंग फ़ेज़ में। और अगर रियल में हमें बहुत बड़ा अगर बिज़नेस करना है और अगर हम चाहते हैं कि अपने जीवन में एक बहुत अच्छी मुकाम को हासिल करे तो ये सही समय है my dear friend इस इंडस्ट्री के लिए। कई लोग इस इंडस्ट्री को बहुत हल्के में लेते हैं, लेकिन मैं आपको एक छोटा सा डाटा दिखाना चाहूँगा कि आज इस इंडस्ट्री को लेकर हिंदुस्तान की क्या हालत है। ये डब्ल्यू एफ़ डी एस ए का एक रिपोर्ट है, जिस रिपोर्ट के अनुसार 2013 में 48 लाख से ज़्यादा लोग डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री से अच्छा पैसा कमा रहे थे। 2017 में संतावन लाख से ज़्यादा लोग। 2017 2018-19 के दशक में लगभग चौहत्तर लाख से ज़्यादा लोग इस इंडस्ट्री में पैसा कमा रहे थे। 2021 में लगभग सत्तासी लाख से ज़्यादा लोग पैसा कमा रहे थे। और जो फिकी की रिपोर्ट आई है 2025 तक लगभग एक करोड़ इक्यासी लाख से ज़्यादा लोगों को यह इंडस्ट्री रोज़गार देने वाला है। और आप समझ सकते हैं, जब एक करोड़ इक्यासी लाख से ज़्यादा लोग हिंदुस्तान के अंदर इस इंडस्ट्री से रोज़गार पाएँगे, इस इंडस्ट्री से लोग पैसा कमाएँगे, उस समय ये इंडस्ट्री कितने बड़े बूमिंग स्टेज पे होगा। जी हाँ दोस्तों, ये बिल्कुल करेंट ट्रेंड है। ये इंडस्ट्री इतनी प्यारा क्यों है, मैं बताना चाहूँगा। सबसे पहला ज़ीरो इन्वेस्टमेंट, यहाँ पे कोई इन्वेस्टमेंट नहीं लगता, कोई इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत नहीं। आप सबने पंद्रह सोलह हज़ार रुपए दिए होंगे और उतने का प्रोडक्ट आपको Asclepius Wellness के तरफ़ से मिल गया होगा। यानी आपका लगा क्या, या तो आप प्रोडक्ट खाओगे, अपने घर में यूज़ कर लोगे, या तो आप किसी और को सेल कर दोगे, तो आपके पैसे बिल्कुल लगे नहीं। यानी इन्वेस्टमेंट क्या हुआ, ज़ीरो। ज़ीरो इन्वेस्टमेंट से ये बिज़नेस आपको मिल जाता है। दूसरा, नो चैलेंजेस फॉर एम्प्लॉयमेंट। आज बिज़नेस वर्ल्ड के अंदर सबसे बड़ी चैलेंज है एम्प्लॉय को अपने साथ रखना, लेकिन यहाँ एम्प्लॉयमेंट की कोई चैलेंजेस नहीं है। यहाँ पे आपको किसी फैक्ट, कोई ऑफ़िस नहीं बनाना, कोई आपको एम्प्लॉय नहीं रखना, आपका बिज़नेस शुरू हो जाता है। यहाँ पे कोई बॉस नहीं है आपका, आप अपने मर्ज़ी के मालिक हैं। आप चाहो बिज़नेस जितना मर्ज़ी करे आप बिज़नेस को कर सकते हैं, आपका कोई बॉस नहीं है, कोई आपको बोलने वाला नहीं है। आपको बिज़नेस ज्वाइन किए दस साल भी हो जाए, अगर आपने एक दिन भी काम नहीं किया तो कभी Asclepius Wellness से आपके घर में नोटिस नहीं आएगा मेरे दोस्त कि हाँ जी हमने बिज़नेस की शुरुआत आपने किया और आपने एक भी सेल क्यों नहीं डाला, नहीं आने वाला है। यहाँ पे कोई रिस्क नहीं है, क्योंकि जब कुछ लगा नहीं तो कोई रिस्क की चांसेस है ही नहीं। यहाँ पे कोई लीगल लायबिलिटी नहीं है। आज बिज़नेस खड़ा करने जाएँ तो हज़ारों लीगल लायबिलिटीज हैं, हज़ारों सर्टिफिकेट बनवाने पड़ते हैं, हज़ारों सर्टिफिकेट बनाने के बाद तब आप उस बिज़नेस को खड़ा करते हैं और एक भी गवर्नमेंट पॉलिसी को अगर आपने हिट नहीं किया तो बिज़नेस खराब हो जाता है, बहुत बड़े चैलेंजेस होते हैं। लेकिन यहाँ पे कुछ भी नहीं है। कंपनी आपके अकाउंट में पांच परसेंट टीडीएस काट के पैसा देती है, यानी हंड्रेड परसेंट आप व्हाइट मनी यहाँ से कमा रहे हैं। वर्क फ्रॉम होम, इस बिज़नेस को आप दुनिया में कहीं से कर सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई ऑफ़िस की जरूरत नहीं है, आप घर से कर सकते हैं। यहाँ पे फ्यूअर फ्लेक्सिबल वर्किंग आवर है, आपका मन जैसा आप उतना टाइम इस बिज़नेस को दे सकते हैं। अगर आप पार्ट टाइम करना चाहते हैं आप पार्ट टाइम कर सकते हैं, अगर आप फुल टाइम करना चाहते हैं चाहते हैं तो आप फुल टाइम इस बिज़नेस को कर सकते हैं। यहाँ पे टाइम कंपाउंडिंग थ्रू डुप्लीकेशन, आप अपने जैसे लोग अपने डाउन में ला सकते हैं और उनको ऐसी ट्रेनिंग अटेंड करा के आप अपने जैसे बना सकते हैं। यहाँ पे टैक्स बेनिफिट तो मिलता ही, क्योंकि टीडीएस कट के आपको टैक्स बेनिफिट मिलता ही। नो क्रेडिट, यहाँ पे कोई क्रेडिट का झमेला नहीं है। आज मार्केट के अंदर ट्रेडिशनल बिजनेस में बहुत सारे बिजनेस बर्बाद हो गए क्रेडिट की वजह से, लेकिन यहाँ पे जब आपका पैसा और आपकी टीम का पैसा कंपनी के अकाउंट में जाते हैं, उसके एवज में आपके सेल्स पॉइंट ऐड होते हैं और आपको पैसा मिलता है, यानी क्रेडिट का कोई झमेला नहीं है, कोई क्वालिफिकेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है। आप सच बताइए, जब आपका अपलाइन आपके घर में आया था, क्या आपके अपलाइन ने आपसे पूछा आप कितने पढ़े लिखे हैं, आपको बोलना आता है नहीं आता है, कुछ पूछा?
आपका एज पूछा, आपका जात पूछा, आपकी क्वालिफिकेशन बिल्कुल कुछ नहीं। यहाँ पे एक ही चीज़ पूछा जाता है कि क्या आपके ड्रीम है? और मेरे दोस्त, अगर कोई इंसान है तो उस इंसान के ड्रीम ज़रूर होते हैं। और ये बिज़नेस बिल्कुल एक नेचुरल है। इस बिज़नेस में ऐसा नहीं कि कुछ स्पेशल सीखने की ज़रूरत है, बिल्कुल नेचुरल है, रिकमेंडेशन का बिज़नेस है, नेचुरल है। और रिकमेंडेशन हम बचपन से लेके बड़े होने तक करते हैं। और जो सबसे बड़ी चीज़ है, एक भयंकर मेंटरशिप यहाँ पे मिलता है, भयंकर मेंटरशिप मिलता है। ये इकलौती ऐसी इंडस्ट्री है मेरे दोस्त जहाँ पे आपका अपलाइन हर समय आपका हाथ पकड़े रहता है, जहाँ पे आपका अपलाइन हर समय आपको ये जानकारी दे रहा होता है कि आ जाओ मिल के काम करते हैं। आज मार्केट में आप जाइए, किसी ऑफ़िस में आप काम कर रहे हैं, अपने बॉस से जाके बोलिए बॉस मुझे आपकी पोजीशन पे पहुँचना है, वो बॉस हर वो तरीका लगा देगा जिस तरीके से आपको वहाँ से निकाल फेंकेगा। लेकिन डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में मेरे दोस्त, हम जैसे अपने अपलाइन के पास जाते हैं और बोलते हैं सर आप डायमंड है, मुझे भी डायमंड बना दो, अपलाइन उठता है और आपको गले से लगा लेता है, बोला शाबाश मैं यही सुनना चाहता था, आ जाओ मिल के काम करेंगे। इतना जो भयंकर सपोर्ट है ना, वो डायरेक्ट सेलिंग में मिल सकता है और कहीं नहीं मिल सकता है, Asclepius Wellness के अंदर मिल सकता है और कहीं नहीं मिल सकता मेरे दोस्त। अब आप सोचिए, जो इंडस्ट्री इतनी बड़ी फ्लेक्सिबिलिटी आपको दे रही है, क्या इस इंडस्ट्री में काम करके हम लोग करियर लगा सकते हैं, नहीं लगा सकते? और मैं बोलता हूँ कि आप इस काम को नहीं करो तो एक बार सोच के देखो कि कौन सा ऐसा प्लेटफॉर्म है जो मेरे भी ज़िंदगी में बदलाव कर सकता है। क्योंकि मेरे दोस्त, आज के समय का ये इंडस्ट्री करंट ट्रेंड है और कोई प्लेटफॉर्म नहीं है। आपको समझने की ज़रूरत है, ये बात सोचने की ज़रूरत है कि आज ऐसा कोई ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं है जिस प्लेटफॉर्म में काम करके लोग अपने जीवन में इतना बड़े लेवल की बदलाव कर सकते हैं, अपने बड़े तरीके से लोग अपने जीवन में आगे बढ़ सकते हैं। ये अगर कहीं हो सकता है तो केवल और केवल इस इंडस्ट्री के अंदर हो सकता है और कहीं भी नहीं हो सकता। ये इंडस्ट्री की ताकत है, ये हमें समझना पड़ेगा, ये इंडस्ट्री की पावर है मेरे दोस्त। तो आज ऐसे कंडीशन, ऐसे सिचुएशन में लाखों लोग इस इंडस्ट्री के अंदर अपनी अपॉर्चुनिटी की तलाश कर रहे हैं, लाखों लोग इस बिज़नेस के अंदर इन्वॉल्व हो रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ा चैलेंज आता है एक अच्छे प्लेटफॉर्म का, क्योंकि आज हज़ारों लोग इस बात से परेशान हैं, कंपनी आती हैं चली जाती हैं। इसलिए एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है कि हम जहाँ जिस प्लेटफॉर्म पे काम कर रहे हैं वो प्लेटफॉर्म दमदार है या नहीं है। क्योंकि बोला जाता है कि इंसान सपने तब पूरा करेगा जब एटलीस्ट वो जिन सपनों को जिस प्लेटफॉर्म पे लेके खड़ा है उस प्लेटफॉर्म में इतनी ताकत होनी चाहिए। और मेरे दोस्त, आप सबको बहुत बहुत बधाई हो कि आप हिंदुस्तान की सबसे पावरफुल प्लेटफॉर्म Asclepius Wellness के पार्ट हैं। आप हिंदुस्तान की सबसे ताकतवर कंपनी Asclepius Wellness के हिस्सा हैं, क्योंकि बोला जाता है कि अगर प्लेटफॉर्म में दम हो तभी इंसान बहुत ज़्यादा मेहनत करके सक्सेसफुल हो सकते हैं। केवल मेहनत से सफलता नहीं आती। इस दुनिया में रिक्शा वाले से ज़्यादा मेहनत कोई नहीं करता, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं हो पाता क्योंकि उसका प्लेटफॉर्म बड़ा छोटा है। ये बात बहुत समझना इंपॉर्टेंट है। केवल डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री से नहीं होता मेरे दोस्त, ये बहुत मायने रखता है कि आप किस कंपनी के साथ काम कर रहे हैं, किस इंडस्ट्री के साथ काम कर रहे हैं।
तो आप सारे लोग बहुत लकी हैं कि आपको Asclepius Wellness जैसे प्लेटफॉर्म में काम करने का मौका मिला है। कोई भी डायरेक्ट सेलिंग कंपनी, उसमें तीन चीज़ें बहुत देखना ज़रूरी है। सबसे पहला होता है प्रोडक्ट। आप जिस कंपनी के साथ काम कर रहे हैं उसके प्रोडक्ट बेहतरीन कैसे हैं। और मेरे दोस्त, हमें बताते हुए गर्व होता है कि आज Asclepius Wellness का प्रोडक्ट एक शानदार प्रोडक्ट है जिसके रिज़ल्ट ने मार्केट में तहलका मचा के रखा हुआ है। वो लोग जो लोग हमारे प्रोडक्ट को यूज़ करते हैं, हमारे साथ जुड़े नहीं है, फिर भी आज इस प्रोडक्ट की तारीफ़ करते हैं। ऐसे ऐसे लोग जिनको बच्चे नहीं हो रहे थे, हमारे प्रोडक्ट ने तीन से चार महीने के अंदर रिज़ल्ट दिए हैं। घुटने के दर्द, जहाँ पे दो दो तीन तीन लाख रुपए लोग खर्च करने के बाद रिज़ल्ट नहीं ले पाए थे, वैसे जगहों पे हमारे प्रोडक्ट के भयंकर रिज़ल्ट हैं। और मेरे दोस्त, इतना ही नहीं, उस प्रोडक्ट की एबिलिटी के लिए आज हमारी संस्था ने जिस तरीके से पाँच पाँच फैक्ट्री का निर्माण कराया है और संस्था ये प्लानिंग करके रखी हुई है कि आने वाले समय में अगर साठ हज़ार करोड़ की टर्नओवर के लिए भी कंपनी को प्रोडक्शन की ज़रूरत पड़े तो प्रोडक्शन यूनिट हमारा जयपुर के अंदर मौजूद है। तो ऐसे महान शख्सियत जिन्होंने इस कंपनी को बनाया, मिस्टर संजीव कुमार सर के लिए, हमारे महागुरु जी के लिए एक जोरदार तालियाँ होनी चाहिए, क्योंकि उन्होंने इतने भयंकर सपनों को देखा है। मेरे दोस्त, आज अगर इंटरनेशनल कंपनियाँ साठ से सत्तर साल तक काम कर सकती है तो मैं गारंटेड बोल सकता हूँ कि Asclepius Wellness भी आने वाले समय में धमाल मचा सकती है और वर्ल्ड की नंबर वन कंपनी बन सकती है, क्योंकि दिखाई दे रहा है मार्केट के अंदर। आज हमारे प्रोडक्ट बिल्कुल दमदार है। आज पे आउट सिस्टम की अगर बात करूँ तो हिंदुस्तान के अंदर सबसे ज़्यादा पे आउट देने वाली संस्था है, सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट का पे आउट देती है और वो भी प्लान में लिख के देती है। और तीसरा, एजुकेशन सिस्टम बहुत ही पावरफुल है। एक प्लेटफॉर्म का सही होने का जो पैमाना है वो यही तीन चीज़ है, अच्छा प्रोडक्ट, अच्छा पे आउट और अच्छा एजुकेशन सिस्टम। अगर ये तीन चीज़ किसी भी प्लेटफॉर्म में सही है तो मेरे दोस्त वो प्लेटफॉर्म फिर सही है, फिर हमें प्लेटफॉर्म के लिए भटकने की ज़रूरत नहीं। मैं नहीं बोलता, आज Asclepius Wellness के अंदर अगर आप काम कर रहे हैं, इसका मतलब आप एक प्लेटफॉर्म, सही प्लेटफॉर्म के अंदर हैं। आज हज़ारों लोग मार्केट के अंदर मिलेंगे आपको जो आपको गुमराह करने की कोशिश करेंगे, इस कंपनी में आ जाओ, यहाँ पे ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, हज़ारों लोग मिलते हैं मेरे दोस्त, लेकिन वो लोग आपको आगे नहीं बढ़ा सकते हैं, क्योंकि सबसे पहले अगर प्लेटफॉर्म कमज़ोर होगा तो आपको कोई आगे नहीं बढ़ा सकता है। इसलिए चेक करना ज़रूरी है प्लेटफॉर्म की ताकत। तो मेरे दोस्त, अगर ये तीनों चीजों आप चेक करो, अपने माइंड से पूछो, अपने अपलाइन से पूछो, और अगर ये तीनों पावरफुल आपको लग रहा है तो दिमाग को लॉक करो और सिंगल माइंड अप्रोच के साथ इस बिज़नेस की शुरुआत करो। मैं थोड़ा सा इस इंडस्ट्री की ताकत बताना चाहूँगा, थोड़ा सा बताना चाहूँगा। Asclepius Wellness की स्थापना नौ नवंबर 2014 में हुई थी। आज द्वारका सेक्टर 17 में इसकी हेड ऑफ़िस है और वहीं से पूरे इंडिया के अंदर बिज़नेस करती है। The personality, the man behind this game, mister Sanjeev Kumar sir, हमारे ग्रेट अपलाइन, हमारे ग्रेट महागुरु। आर्मी में जॉब करने के बाद वहाँ से सक्सेसफुली आर्मी से रिटायर होने के बाद डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में लगभग पंद्रह से सोलह साल इन्होंने काम किया और देखा कि आज हिंदुस्तान में बहुत कम ऐसी कंपनियाँ हैं जो रियल डायरेक्ट सेलर को एक अच्छा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रही हैं। आज काम करने वाले तो लाखों लोग हैं, लेकिन लोगों का करियर केवल इसलिए खराब हो जा रहा है क्योंकि उनके पास एक अच्छा प्लेटफॉर्म नहीं है। इसलिए मेरे दोस्त 9 नवंबर 2014 को संजीव कुमार सर ने Asclepius Wellness की स्थापना करी और इनकी एक विजन थी हिंदुस्तान के अंदर एक top class direct selling platform देना। और ये वजह रही मेरे दोस्त कि उन्होंने वो तीन फार्मूले को सही किया, प्रोडक्ट, पे आउट और एजुकेशन सिस्टम, तीनों को बेहतरीन बनाया। ये वजह है कि पिछले आठ साल के अंदर आज अगर कंपनी की टर्नओवर की बात किया जाए तो लगभग अठारह सौ करोड़ की टर्नओवर को क्रॉस कर चुकी है। आज कंपनी के पास पांच पांच मैन्युफैक्चरिंग प्लांट हैं। आज अगर बात किया जाए तो सात एकड़ की कंपनी की केवल फैक्ट्री की स्पेसेस है, जहां पे कंपनी ने प्लानिंग करके रखा है कि आने वाले समय में अगर पचास साठ हजार करोड़ के भी टर्नओवर की हमें जरूरत पड़े तो वहां से भी हम अपने बिजनेस को डेवलप कर सकते हैं, वहां से भी हम अपने धंधे को बहुत बड़े लेवल पे ले आ सकते हैं। ये बहुत और इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट, इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये होता है कि आज कंपनी के पास नौ वेयर हाउसेस होते हैं, क्योंकि प्रोडक्ट बनाना इंपॉर्टेंट है, लेकिन उन प्रोडक्ट को लोगों तक पहुंचाना भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि हम उन प्रोडक्ट को लोगों तक पहुंचा कैसे सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आज इस संस्था के पास 600 से ज्यादा फ्रेंचाइजी है ताकि प्रोडक्ट लोगों तक पहुंच सके। और ये वजह है जिस फैसिलिटी के साथ Asclepius Wellness काम कर रही है, आज 225 से ज्यादा डायमंड क्लब इस संस्था में बन चुके हैं, 110 से ज्यादा करोड़पति क्लब हो चुके हैं, आज 100 से ज्यादा लग्जरियस गाड़ी के ऑनर्स यहाँ पे हो चुके हैं। आज 1000 से ज्यादा ऐसे लोग हैं जो कार ले चुके हैं। आज मिलीनियर्स क्लब की बात किया जाए तो 2000 से ज्यादा लोग मिलीनियर्स क्लब में आ चुके हैं और मेरे दोस्त 8 से दस हजार लोग आज लखपति क्लब में आ चुके हैं। ये इस संस्था की सबसे बड़ी ताकत है और यही वजह है मेरे दोस्त, यही वजह है कि आज इस संस्था को बहुत सारे इंटरनेशनल और नेशनल संस्थाओं के द्वारा आज बहुत सारे अवार्ड एंड रिवार्ड भी दिए गए हैं। अगर बात किया जाए तो चैंपियन ऑफ चेंज के अवार्ड आप देख सकते हैं, Indian icon business award, millennium brilliance award, Bharat Saurasri award, international excellence award, Sankalp Siddhi award, Asia one India greatest brand award और हमारे कंपनी के managing director mister Sanjeev Kumar sir का इंडियन फोर्ब्स मैगजीन में उनकी थॉट प्रोसेस और उनकी जो सोच है इस इंडस्ट्री को लेके, उसको लेके एक बहुत छोटा सा लेख भी आया हुआ था। शायद आठ साल के अंदर इस इंडस्ट्री की एक सबसे बड़ी उपलब्धि है। तो मेरे दोस्त, हम जिस प्लेटफॉर्म के साथ खड़े हैं, क्या आपको नहीं लगता कि आप एक मजबूत प्लेटफॉर्म के साथ काम कर रहे हैं? आप कमेंट में जरूर यस या नो लिख के जरूर बताएं कि अगर आज हम जिस संस्था के साथ काम कर रहे हैं, हम गर्व से किसी के सामने बोल सकते हैं कि हाँ, इस इंडस्ट्री में आने वाले समय में हमारी बहुत बड़ी करियर बन सकती है। मैं आपको एक सक्सेस फॉर्मूला बताता हूं, बहुत ध्यान से समझना।
कोई भी इंसान अगर आज आपने इस काम को आज शुरू किया और मान के चलिए कि आपने एक साल का पूरा टाइम लिया और एक साल में लगभग सौ लोगों का टीम बनाया तो हमारे प्लान के अनुसार आपकी एक साल की लगभग जो इनकम आती है वो एक लाख रुपए की आती है। अब दूसरे साल ये जो सौ लोगों की टीम आपकी बनी थी, उस सौ में से पंचानवे लोग आपके यूज़र बन गए और केवल पाँच परसेंट लोग आपके प्रमोटर बने और ये पाँच परसेंट लोगों ने अगर सौ सौ का भी नेटवर्क बनाया तो लगभग पाँच लाख का नेटवर्क बन जाता है। लगभग आपका पाँच सौ का नेटवर्क बन जाता है और जो आपकी इनकम आती है वो पाँच लाख की आती है। तीसरे साल में ये पाँच सौ लोग आपके साथ बिज़नेस शुरू किए, जिसमें चार सौ पचास लोग मैं मान के चलता हूँ यूज़र बन गए। तो पचास लोगों ने काम किया और ये पचास लोग जस्ट आपके जैसा काम किए तो लगभग पाँच हज़ार का नेटवर्क बनेगा। एक सौ एसपी के एवरेज पे अगर मैं बात करता हूँ तो लगभग यहाँ पे पचास लाख की आपकी इनकम आएगी। और चौथे साल में my dear friend पैंतालीस सौ लोग, ये जो पाँच हज़ार लोग थे उसमें से यूज़र बन गए। अगर पाँच सौ लोग प्रमोटर बने मतलब लगभग पाँच परसेंट सक्सेस रेशियो को भी अगर डिस्ट्रीब्यूटर सक्सेस रेशियो को मैं बात बता रहा हूँ तो लगभग चौथे साल में आपकी पाँच करोड़ की इनकम निकल के आती है। और पाँचवें साल सोचिए, इन पचास हज़ार में से पैंतालीस हज़ार लोग आपके यूज़र बन गए, जो प्रोडक्ट खाए, पिए, खुश। और केवल पाँच हज़ार लोगों ने भी काम किया तो पाँच हज़ार इंटू हंड्रेड यानी लगभग पाँच लाख की आपकी टीम बन जाएगी और पाँचवें साल की जो आपकी इनकम निकल के आती है, वो आती है पचास करोड़। यानी मेरे दोस्त, आपको अट्ठारह रैंक पे सत्तर करोड़ का प्लान बताया जाता है। यानी अगर आप पाँच से छह साल का भी टाइम दे सकते हैं तो पाँच से छह साल के अंदर एक इज़्ज़त, मान सम्मान और पैसे की आज़ादी के साथ आप स्वतंत्र जीवन जो जी सकते हैं। तो क्या आपको लगता है इस बिज़नेस को सीरियस करना चाहिए? एक बार आप कमेंट में ज़रूर लिखें। क्या आपको लगता है कि इस बिज़नेस के अंदर हम सारे लोगों को अपनी कैरियर लगानी चाहिए? क्या आपको लगता है इस बिज़नेस के अंदर हमें झोंक के काम करना चाहिए? क्योंकि जो प्लेटफॉर्म इतनी ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी दे रही हो, जो प्लेटफॉर्म इतना ज़्यादा स्ट्रांग हो मेरे दोस्त, अगर उस प्लेटफॉर्म के अंदर आप आ तो गए हैं, लेकिन उस प्लेटफॉर्म के अंदर दिल से अगर सीख के आपने काम कर लिया तो इस बात की मैं गारंटी देता हूँ कि आने से दो से तीन साल के अंदर आपकी लाइफ में भी ये इंडस्ट्री बहुत बड़ा बदलाव लाने वाला है। तो प्लेटफॉर्म बहुत पावरफुल है, लेकिन अगली एक और चीज़ आती है कि आखिर इस काम को करना कैसे? शायद आपको समझ में आ गया होगा कि हमें क्यों करना है, लेकिन अगला क्वेश्चन आता है कि आखिर इस काम को कैसे करना है? तो मेरे दोस्त, एक सीधा सा जवाब है, सिस्टम के अनुसार इस काम को करना है। इस दुनिया के अंदर कोई भी इंसान किसी भी काम को करता है तो अगर उस सिस्टम के अनुसार करता है तो वो काम बहुत आसान होता है। सिस्टम क्या है? जैसे आप गीता देखते होंगे, जैसे आप बाइबल नाम सुने होंगे, आपने कुरान देखा, ये हज़ारों साल पहले से बनी हुई और ये जैसे बनी है आज भी वैसी चल रही है। इसके अंदर किसी ने कोई बदलाव नहीं किया, किसी ने कोई फेरबदल नहीं किया। हज़ारों साल पहले गीता को लिख दिया गया था, बाइबल को भी जब से ये क्रिश्चियनिटी शुरू हुई तब ये बाइबल आई। कुरान के बारे में बोला जाता है कि सारी आयतें ऊपर से आई हुई है और ये जैसे है आज भी वैसी है। और बोला जाता है कि जो लोग यहाँ पे लिखे हुए तरीके से अपनी ज़िंदगी को जीते हैं वो लोग धर्म के अनुसार अच्छी ज़िंदगी जीते हैं और जो लोग उसको फॉलो नहीं करते हैं वो गलत तरीके से ज़िंदगी जीते हैं। हमारा इंसान का एक शरीर भी बहुत ही गजब का एक सिस्टम है। हमारे शरीर को ज़िंदा रहने के लिए हमेशा सांस लेना पड़ेगा। लेकिन कोई अगर बोलता है कि नहीं जी, मैं सांस नहीं लूँगा, मैं आगे बढ़ सकता हूँ, नहीं बढ़ सकता है। आप सोचिए, अगर आपको किसी भी काम में सक्सेसफुल होना है तो उस काम के सिस्टम को फॉलो करना पड़ेगा। जैसे मैं एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, अगर किसी को डॉक्टर बनना है तो डॉक्टर बनने के लिए इलेवेंथ ट्वेल्थ क्लास में फिजिक्स केमिस्ट्री बायो लेना है बहुत ज़रूरी। लेकिन कोई बोलता है जी मैं फिजिक्स केमिस्ट्री बायो नहीं लूँगा और डॉक्टर बन जाऊँगा, आप सोच के बताइए क्या यह संभव है क्या? कमेंट में बताइए, संभव है? अगर वो देश के प्रधानमंत्री का भी बेटा हुआ तो क्या वो डॉक्टर बन सकता है? बिल्कुल नहीं बन सकता, बिल्कुल नहीं बन सकता, क्योंकि सिस्टम बोलता है, सिस्टम बोलता है डॉक्टर्स बनने के लिए ये ये करना ज़रूरी है। मेरे दोस्त, वैसी डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री का एक सिस्टम बना हुआ है। जो लोग भी इस इंडस्ट्री को सीख के, इस इंडस्ट्री के सिस्टम के अनुसार काम करते हैं, वो लोग बहुत ही आगे बढ़ जाते हैं। इस इंडस्ट्री में दो कैटेगरी के लोग होते हैं, एक होते हैं सिस्टमेटिक, एक होते हैं अनसिस्टमेटिक। बार बार आपका अपलाइन ये दो वर्ड यूज़ करता होगा, सिस्टमेटिक और अनसिस्टमेटिक। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूं, आपके अपने शहर में एक रामू चाय वाला होगा जिसकी तीन पीढ़ियाँ लगातार एक शहर में एक चौराहे पे चाय लगा रही है, चाय का ठेला लगा रही है। पहले उसका दादा लगाता था, फिर उसका बापू लगाता था, अभी वो रामू चाय वाला चाय लगाता है और उसका बेटा भी लगातार ट्रेंड हो रहा है। तीन पीढ़ियों ने चाय का बिज़नेस किया, लेकिन आज भी उसकी पीढ़ियों को चाय का बिज़नेस केवल परिवार की रोजी रोटी चलाने का काम करती, जबकि वही एक बंदा था जिसने चाय लगाया, एमबीए चाय वाला, उसने एक सिस्टम डेवलप किया और चाय बेचने से लेके आज के डेट में वो करोड़ों के कंपनी का मालिक बन चुका है। ये फर्क पड़ता है विद सिस्टम और विदाउट सिस्टम काम करने का। रामू मेहनत ज़रूर कर रहा है, लेकिन वो सिस्टम फॉलो नहीं किया, उसने चाय के बिज़नेस में सिस्टम नहीं लाया, तो वो अनसिस्टमेटिक डेली कमा रहा है, खा रहा है। और एमबीए चाय वाले ने चाय के बिज़नेस में सिस्टम ऐड कर दिया और ये वजह है कि उसके चाय का बिज़नेस ही करोड़ों में पहुँच गया। मेरे दोस्त, आपने देखा होगा कि आपके चौराहे पे एक बर्गर बनाने वाला होता है जो बहुत ही टेस्टी और शानदार बर्गर आपको खिलाता है, लेकिन पिछले पांच साल से, छह साल से, दस साल से वो बर्गर का ठेला लगा रहा है, बीस हजार, पचास हजार पैसा कमाता है और डेली परिवार का गुजारा चलाता है। लेकिन आपने एक और बर्गर वाले देखा होगा, मैकडी, आपने एक और बर्गर वाला देखा होगा बर्गर किंग, ये भी बर्गर बनाते हैं, लेकिन उन्होंने एक सिस्टम डेवलप किया और आज के डेट में करोड़ों अरबों की कंपनी खड़ा कर दिया। डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री के अंदर भी दो तरह के लोग होते हैं, एक वो लोग होते हैं जो सिस्टम के अनुसार बिजनेस करते हैं और एक वो लोग होते हैं जो अपने अनुसार बिजनेस करते हैं। मेरे दोस्त, मैं ये नहीं बोलूँगा कि अपने अनुसार काम करने से आप पैसे नहीं कमाओगे, आप पैसे कमाओगे, लेकिन अगर सिस्टम के अनुसार आपने काम किया तो बहुत भयंकर पैसे कमाओगे और बहुत तेज रफ्तार में आपका काम होगा।
भाई नियम है ग्रेविटेशन का, कोई भी चीज़ ऊपर से गिरेगा तो नीचे जाएगा, लेकिन वही उस चीज़ को आप एरोप्लेन में बैठा दो, ऊपर नीचे से ऊपर जाएगा। एरोप्लेन क्या है? एरोप्लेन is the system. कोई भी इंसान कितनी भी तेज दौड़े तो उसकी एक लिमिटेशन, इतनी रफ्तार दौड़ सकता है, पचास किलोमीटर, साठ किलोमीटर, सत्तर किलोमीटर, ये रफ्तार उसकी लिमिटेड है। लेकिन उसी इंसान के एरोप्लेन में बैठा दो तो दो घंटे के अंदर दिल्ली से वाराणसी जा सकता है, दिल्ली से कोलकाता जा सकता है। एरोप्लेन is the system. वैसी जब भी आप सिस्टम के अनुसार इस काम को करना शुरू कर देते हैं, सिस्टम के अनुसार इस काम को करना आप जब शुरू कर देंगे मेरे दोस्त, तो आपकी जो रफ्तार है, जो आपकी स्पीड है, वो कई गुना बढ़ जाती है। और सिस्टम बोलता है कि अगर आपको डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में काम करना है तो आपको कुछ चीजों को अपने माइंड में रख के काम करना पड़ेगा। सबसे पहली चीज यहाँ पे दिया हुआ है सक्सेस पाथ, इसमें पहला आता है P for patience. P for patience, यहाँ पे आपको धैर्य के साथ बिजनेस करना है, ये बिजनेस तैयार होगा। सॉरी, यहाँ पे मुझे लगता है कि स्लाइड बनाते समय इन्होंने सही नहीं किया। पी फॉर होता है पेशेंस, आपको धैर्यपूर्वक इस बिजनेस को शुरू करना है। दुनिया में कोई भी धंधा पहले बनता है और उसके बाद उस धंधे से पैसे आते हैं। कभी ऐसा नहीं होगा कि आपने आज बिजनेस शुरू किया और कल से करोड़ रुपए आ जाए, ऐसा कभी नहीं हो सकता है। तो यहाँ पे धैर्य रखने की जरूरत है आपको, धैर्य फुली आपको बिजनेस को पहले ट्रैक करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा। ये बहुत ही जरूरी है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसलिए पहला होता है पेशेंस। आप ये सोच के मत आइए कि मैंने ज्वाइन किया और कल ही हमारे पास लाखों रुपए की इनकम आ जाए, नहीं, पहले बिजनेस बनेगा तब इस बिजनेस से पैसे आएँगे, और तब तक आपको पेशेंसफुली बिजनेस को डेवलप करना है। दूसरी चीज ए, ए फॉर एटीट्यूड, आपको पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ बिजनेस करना है। और पॉजिटिव एटीट्यूड मतलब आपको प्रोडक्ट से रिलेटेड, पे आउट से रिलेटेड, बिजनेस से रिलेटेड अगर आपके माइंड में कोई भी कंसर्न है मेरे दोस्त, सबसे पहले आपको वो सारे कंसर्न अपने अपलाइन के साथ बैठ के डिस्कस करना चाहिए और उसको क्लोज करना चाहिए, उसको खत्म करना चाहिए। लेकिन धंधे में शुरुआत करो तो हंड्रेड परसेंट पॉजिटिविटी के साथ, हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ बिजनेस करो। अगर आप हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ बिजनेस करेंगे तो आपका बिजनेस इस दुनिया की कोई ताकत आने वाले समय में रोक नहीं सकता है। ऐसा नहीं है, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बिजनेस करते तो हैं, लेकिन 50% पॉजिटिव, 50% निगेटिव होते हैं। तो पॉजिटिविटी और निगेटिविटी का ऐसा है मेरे दोस्त कि अगर आप 99% भी पॉजिटिव हैं, 1% भी निगेटिविटी आपके माइंड में आई ना, तो आपका पूरा बिजनेस खत्म। 100% पॉजिटिव रहो। और अगर सोच लिए, मैं बोलता हूं या तो शुरू मत करो, लेकिन अगर आप शुरू कर लिए तो फिर निगेटिव पॉजिटिव मत हो। 100% मार्केट में जाओ तो पॉजिटिविटी के साथ जाओ। दो दृष्टिकोण होते हैं, पॉजिटिव दृष्टिकोण और निगेटिव दृष्टिकोण। किसी इंसान को ये बोतल आधा खाली नजर आ सकता है और किसी इंसान को ये बोतल आधा भरा नजर आ सकता है। दोनों का मतलब एक ही है मेरे दोस्त, लेकिन ये बात दोनों इंसान की मानसिकता को दर्शाता है कि कोई भी इंसान किसी बात को किस तरीके से लेता है। तो यहाँ पे सक्सेसफुल होने के लिए आपका एटीट्यूड हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए। अगर आपने शुरुआत किया है तो आपको प्रोडक्ट, अपलाइन।
सिस्टम, एजुकेशन, किसी भी चीज को लेकर निगेटिव नहीं, हंड्रेड परसेंट पॉजिटिविटी के साथ काम करना है। मार्केट में कोई भी आपको कुछ भी बोले, लेकिन अगर आप पॉजिटिव रहेंगे तो दुनिया की कोई ताकत आपको सक्सेसफुल होने से नहीं रोक सकता है। तीसरी चीज है टीचेबिलिटी, हमेशा सीखते रहने की कोशिश करना है। जब भी कभी मौका मिले तो ट्रेनिंग मीटिंग जब भी आपको अटेंड करने का मौका मिले उससे पीछे मत हटो। ये बिजनेस ही है, सीखो सिखाओ पैसे कमाओ, सीखो सिखाओ पैसे कमाओ। आपको बिजनेस में सीखना है, लगातार सीखना है, कोई अंत नहीं है। कई लोग बोलते हैं सर अब तो मैं डायमंड बन गया, डायमंड बनने से भी कुछ नहीं होता, डायमंड बनने के बाद भी सीखने की जरूरत है। अथा है दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूंगा, मुझे इस बिजनेस में काम करते हुए लगभग छह साल हुए हैं Asclepius Wellness के साथ, और छह साल में लगभग बारह करोड़ की मेरी इनकम है, लेकिन आज भी मैं इस बिजनेस को सीख रहा हूं, क्योंकि सीखते रहना बहुत जरूरी है। कोई भी इंसान इस बिजनेस को सीखे और सिखाने का काम हमारे ये फाइटर सक्सेस सिस्टम करते हैं। और लास्ट, ऑनेस्टी, ईमानदारी के साथ बिजनेस करो। आप इसलिए काम मत करो कि आपका अपलाइन आपको बोल रहा है, आप इसलिए काम मत करो, इसलिए काम करो क्योंकि आपके सपने यहां पे। आप इसलिए काम करो कि आपने अपने परिवार के सपने यहां पे लगाए हुए हैं। ऑनेस्टी, ईमानदारी बहुत जरूरी है मेरे दोस्त, बिजनेस में बहुत जरूरी है, क्योंकि ये बिजनेस ईमानदार लोगों का बिजनेस है, ये इमेज का बिजनेस है। अगर एक बार अगर आपने किसी के साथ, किसी ने अगर आपको डीडी के पैसे दिए, आप वो पैसा गटक जाते हैं, तो चलो एक बार तो आपको कुछ समय के लिए अच्छा लगता है, लेकिन आने वाले समय में जिस दिन उस इंसान को पता चला कि ये किट का पैसा ले लिया, डीडी का पैसा खा गया, थोड़ी सी ईमानदारी नहीं रखा, तो मेरे दोस्त आपकी इमेज परमानेंट खराब हो जाती है, आपकी कैरेक्टर खराब हो जाती है। इसलिए ईमानदार लोग ही डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री के अंदर सक्सेसफुल होते हैं। लोग बोलते हैं सर किसी को पता नहीं चलेगा, पता चल जाता है मेरे दोस्त, पता चल जाता है, लेकिन आपको, आप कितनी ईमानदारी के साथ इस काम को कर रहे हैं ये बहुत मायने रखता है। इसलिए आपको हमेशा ऑनेस्टी के साथ इस बिजनेस को करना है। ये बिजनेस डुप्लीकेशन का है, यहाँ पे कुछ भी अपने बुद्धि नहीं लगाना, कुछ भी अलग से नहीं करना। ये सिंपल सा बिजनेस है। अपलाइन से पूछो ऐसे कैसे, डाउनलाइन को बताओ ऐसे, और बीच में कमाओ पैसे। मैं एक चीज और ऐड करता हूं, अपलाइन से पूछो कैसे, करके देखो वैसे, डाउनलाइन को बताओ ऐसे, और बीच में कमाओ पैसे। यहाँ कोई भी बुद्धि लगाने की जरूरत नहीं है मेरे दोस्त। आपसे पहले जो भी अपलाइंस हैं, हमारे great upline mister Mahipal sir, great upline mister Shiv Kumar sir, हमारे महागुरु मिस्टर संजीव कुमार सर, हम सबने मिलके इस बिजनेस की एक कॉन्क्रीट सिस्टम डबल डेवलप किया है। और आज जितने भी आपको लगातार डायमंड्स, डबल डायमंड फास्टेस्ट तरीके से बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, ये वही लोग हैं जिन लोगों ने केवल कुछ भी दिमाग नहीं लगाया, इस सिस्टम में केवल चीजों को फॉलो किया जो बातें ने आपके अपलाइनों ने बताया। इसलिए इस बिजनेस में सक्सेसफुल कौन होता है? जो मंकीज फार्मूला को फॉलो करता है। मंकीज फार्मूला मतलब मंकी सी मंकी do. आपको कुछ भी बुद्धि नहीं लगाना, कुछ भी दिमाग नहीं लगाना, आपको केवल और केवल डुप्लीकेट करना है मेरे दोस्त, केवल और केवल डुप्लीकेट करना है। अगर मैं हंड्रेड परसेंट सक्सेस की बात करूं तो यहाँ पे सक्सेस को मैं तीन पार्ट में बांट के आपको बता सकता हूं। नाइन्टी परसेंट बिजनेस जो यहाँ पे आता है वो आता है एक्साइटमेंट से। आपने अगर इस काम की शुरुआत करी है तो आपको बिल्कुल एक्साइटेड रहना है।
नाइन्टी परसेंट बिज़नेस आपका एक्साइटमेंट से होगा। बिज़नेस होता है एक्साइटमेंट से। एकदम अगर आपने इस धंधे को ज्वाइन किया तो एक्साइटेड रहो। मैं देखता हूँ कि लोग बीस हज़ार की नौकरी लग जाती है, खूब एक्साइटेड होते हैं। बीस, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार की नौकरी लग जाती है, खूब एक्साइटेड होते हैं, मिठाइयाँ बांटते हैं। लेकिन जहाँ पे सत्तर करोड़ की बिज़नेस अपॉर्चुनिटी आपको मिल चुकी है, जहाँ पे सत्तर करोड़ कमाने का मौका आपको मिल चुका है मेरे दोस्त, एक बार सोच के देखिए कितना एक्साइटमेंट होना चाहिए। मार्केट में अगर आप मरे मरे जाएँगे तो कोई भी आपको ज्वाइन नहीं करेगा, मैं क्लियर बता रहा हूँ। आप मार्केट में आज के बाद जाओ तो बदलाव के रूप में लेके जाओ। आपने एक बहुत बड़ी बिज़नेस अपॉर्चुनिटी को ज्वाइन किया है। एक डॉक्टर्स जब एमबीबीएस के लिए फ़र्स्ट ईयर में एडमिशन लेता है ना, तो व्हाइट कोट एप्रॉन लगाना शुरू कर देता है और अपने नाम के आगे डॉक्टर लगा देता है। आप मुझे बताओ, क्या वो डॉक्टर बन गया, क्या डिग्री मिल गई? लेकिन नाम के आगे डॉक्टर लगाना शुरू कर देता है फ़र्स्ट ईयर में एडमिशन लेते ही। क्यों? क्योंकि उसको विश्वास है, उसको बिलीव है कि अगर मैंने एडमिशन लिया है तो हंड्रेड परसेंट मुझे डिग्री भी मिलेगा, इसलिए नाम का आगे डॉक्टर लगा देता है। और उसी दिन से वो एक्साइटेड होके अपनी एजुकेशन को लेना शुरू कर देता है। वैसे मेरे दोस्त, आज आपने बिज़नेस ज्वाइन किया, मुझे नहीं पता कि आप सिल्वर हैं, गोल्ड हैं, ब्रोंज हैं, लेकिन अगर मार्केट में आप काम करना चाहते हो ना तो एक्साइटेड होके जाओ। लोगों, ये लोगों का बिज़नेस है, हमें लोगों से मिलना होता है। और अगर आप लोगों से मरे मरे मिलोगे, उदास होके मिलोगे, आप सच बताओ, कमेंट करके बताओ, क्या आप अगर उदास होके लोगों से मिलते हैं, कमेंट करके आप बताइए चैट बॉक्स में, क्या कोई भी इंसान मरियल लोगों के साथ ज्वाइन करना चाहता है? आप किसको चूज़ करेंगे, एक एक्साइटेड पर्सन को या एक ऐसे इंसान को जो उदास, उदासीन होता है? आप खुद सोचिए, आप खुद, आप लोग खुद कमेंट करके बताइए कि आप किनको चूज़ करेंगे, कैसे लोगों के साथ आप काम करना पसंद करेंगे। मेरे दोस्त, जब आप एक्साइटेड लोगों को, जब आप एक्साइटेड लोगों को पसंद करना चाहते हैं तो आप मुझे बताइए कि जब मार्केट में जब आप लोगों से मिलते हैं तो लोग आपको किस रूप में देखना चाहते हैं? मेरे दोस्त, ये जीवन बदलने का प्लेटफॉर्म है। यहाँ पे लोगों की जिंदगियाँ बदल जाती हैं। यहाँ पे गरीब इंसान का बच्चा, एक गरीब परिवार का बच्चा आता है और तीन से चार साल काम करके ऑडी, बीएमडब्ल्यू, मर्सिडीज जैसे गाड़ियों के अंदर आ जाता है। वो एक्साइटमेंट आपके अंदर आना चाहिए। चलो ठीक है यार, अभी आपकी चेक नहीं आई है, लेकिन आएगी, ये विश्वास है ना। विश्वास नहीं, अगर अभी भी डाउट है तो मैं बोलता हूँ पहले जाके डाउट क्लियर करो। लेकिन अगर बिलीव हो गया हंड्रेड परसेंट और अगर आप आ गए हो मार्केट में जाओ तो पूरा एक्साइटमेंट, फुल एक्साइटमेंट के साथ मार्केट में जाओ। लोगों से मिलो तो फुल जोश और फुल एनर्जी के साथ मिलो। जब आप फुल एनर्जी और फुल जोश के साथ लोगों से मिलेंगे ना मेरे दोस्त, तो कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं एक बात बहुत आपको समझा रहा हूँ, लोग आज मार्केट में ना आपके प्लान को देख के आते हैं, नो आपके पे आउट को देख के आते हैं, ना किसी कंपनी को देख के आते हैं। लोग आपको देख के आते हैं और आपके साथ जुड़ते हैं। और लोग आपके साथ तब आएँगे, लोग आपके साथ तब कनेक्ट होंगे, लोग आपके प्रोडक्ट को तब खरीदेंगे मेरे दोस्त, जब आपके अंदर दम होगा।
आपके अंदर से एक्साइटमेंट दिखाई देगा। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो लोगों के बीच में जाते हैं, बोलते हैं हाँ यार ठीक है, मैंने तो ज्वाइन कर लिया, अब तू देख ले, तेरा कुछ होगा तो ठीक है भाई, मुझे मत बोलना। जब आपका बिलीव लेवल खुद ही हिला हुआ है तो आप लोगों को क्या ही ज्वाइन करा सकते हैं, लोग आपके साथ क्या आएँगे? और ऐसी लोगों के साथ मेहनत करने के बाद भी टीम नहीं बनती, और वो लोग अपने अपलाइन के पास जाते हैं, अपने अपलाइन से मिलते हैं और अपने अपलाइन से मिलके बोलते हैं सर मैंने बहुत मेहनत किया, कोई नहीं आया। बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे दोस्त, मैं बताता हूं आपको प्लान देना नहीं आता, कोई फर्क नहीं पड़ता। आज बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल हैं Asclepius Wellness के अंदर जहां पे चौथी क्लास पास लोग जिनको प्लान देना अच्छे से नहीं आता, केवल एक क्वालिटी अपने अंदर ने डेवलप किया, 90% एक्साइटमेंट, और वो आज बिजनेस में करोड़पति बन चुके हैं, blue diamond black diamond level तक पहुंच चुके हैं, केवल इस ये क्वालिटी। तो अगर आपको सक्सेसफुल होना है तो 90% एक्साइटमेंट को ना अपना बिल्कुल गहना बना लो, ठान लो कुछ भी करना है, एक्साइटेड होके मार्केट के अंदर जाना है। अगला 8% टेक्निक, कुछ टेक्निक होती है जिस टेक्निक को आपको ध्यान में रखना है, और 2% होता है फाइन ट्यूनिंग। ये देखने में 2% जरूर लग रहा है मेरे दोस्त, लेकिन ये जस्ट वैसी है कि आपके पास करोड़ों की गाड़ी और उसके अंदर 10 रुपए की हवा ना हो तो क्या है, वो गाड़ी आप चला नहीं सकते। अगर चलाया अभी तो आपका गाड़ी कुछ दिन के बाद खराब होगा, आपका टायर बर्बाद होने वाला है। ये वैसी है। तो अपलाइन और डाउनलाइन के बीच में जो फाइन ट्यूनिंग है ना, उसका सही होना बहुत जरूरी है। और फाइन ट्यूनिंग करने का कुछ फॉर्मूला मैं बता रहा हूं, बहुत ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले अपने आप को अपने अपलाइन के प्रति समर्पित करो। जिस भी इंसान को आपने इस बिजनेस के लिए चूज किया है, जिस भी इंसान के साथ आपने काम करने के लिए चुनाव किया है, सबसे पहली चीज उस इंसान के साथ ट्रस्ट करो, उस इंसान के ऊपर फेथ करना सीखो। ये ट्रस्ट इसलिए नहीं है मेरे दोस्त क्योंकि हो सकता है अभी उस इंसान के साथ आपका नया समय हो, आप अभी समझ नहीं पाए हो, लेकिन जब तक काम कर रहे हैं तब तक आपको उस इंसान पे ट्रस्ट करना पड़ेगा, उस इंसान के साथ बिलीव आपको करना पड़ेगा। समर्पित करो अपने अपलाइन के सामने। बिजनेस डिवोशन का है। जब आप अपने अपलाइन के प्रति समर्पित कर रहे हैं मेरे दोस्त, आपका अपलाइन उम्र में आपसे छोटा हो सकता है, आपका अपलाइन आपसे कम पढ़ा लिखा हो सकता है, लेकिन किसी अपलाइन के प्रति समर्पित करने का मतलब यह नहीं है कि आप किसी इंसान के सामने झुक रहे हैं। इसका मतलब यह है कि आप अपनी सक्सेस को समर्पित कर रहे हैं, आप अपने सपनों के लिए किसी के सामने समर्पण कर रहे हैं। यह समर्पण आपकी ताकत है, न कि किसी के सामने झुकाव है। आज कई लोग हमसे पूछते हैं कि सर आपके बिजनेस में लोग अपने अपलाइन को गुरुजी क्यों बोलते हैं? मेरे दोस्त, वो गुरुजी बोलना एक समर्पण है, और हम सिर्फ गुरुजी नहीं बोलते, बल्कि हमारा अपने अपलाइन के सामने और अपने अपलाइन के पास वो समर्पण होता है कि हमारा अपलाइन बोलता है लेफ्ट तो हम लेफ्ट जाते हैं, बोलता है राइट तो राइट जाते हैं। मेरे दोस्त, मेरे सक्सेस का कोई भी राज नहीं है, एक ही राज है कि हमने अपने ग्रेट अपलाइन में हम महागुरु शिव कुमार सर के साथ एक जबरदस्त फाइन ट्यूनिंग बनाई, और सर ने जैसे बोला हमने आंख बंद करके भरोसा किया और उस काम को वैसे ही किया जैसे हमारे गुरुदेव ने बताया था, जैसे हमारे ग्रेट अपलाइन ने हमें समझाया था, हमने वैसे ही किया। ये वजह है कि आज इतनी बड़ी सक्सेस आज हमारे हाथ में आई, और कोई दूसरा रीजन नहीं है। इतनी बड़ी सक्सेस का एक ही रीजन है कि हमने अपने अपलाइन के प्रति समर्पित किया। इस, इससे आपकी ट्यूनिंग बनेगी।
इससे आपकी फाइन ट्यूनिंग ज़बरदस्त रहेगी जब आप अपने अपलाइन के सामने समर्पित रहेंगे, ज़बरदस्त रहेगी। और एक और कुछ अच्छी तरीके मैं बता रहा हूँ, डेली एक कॉल अपने अपलाइन को ज़रूर करो। डेली कुछ भी करना हो, उस काम को करने से पहले डेली सुबह उठने के बाद एक रूटीन बनाओ कि मुझे डेली एक कॉल अपने अपलाइन को कर देना है। आदत बनाइए डेली एक कॉल अपने अपलाइन को करने की। जब आप डेली का एक कॉल अपने अपलाइन को करना शुरू कर देंगे, आपका बिज़नेस ज़बरदस्त तरीके से डेवलप करेगा। क्योंकि कई लोग क्या करते हैं, वो बिज़नेस तो कर रहे हैं, वो काम तो कर रहे हैं, लेकिन अपने अपलाइन के पास कॉलिंग नहीं करते हैं। अपने अपलाइन के सामने अपलाइन का फ़ोन आता है तो ठीक है, अपलाइन का फ़ोन नहीं आया तो फिर वो भी नीरस रहते हैं, वो भी ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं, चलो यार कोई बात नहीं, अपलाइन ही फ़ोन नहीं कर रहा है तो हम क्यों फ़ोन करने जाएँ। ऐसी दृष्टिकोण बना के बैठे हुए हैं। तो मेरे दोस्त, इस दृष्टिकोण से कभी भी बिज़नेस बड़ा होने वाला नहीं है। आदत बनाइए, डेली सुबह उठने के बाद अपने ग्रेट अपलाइन को एक कॉल ज़रूर करें, हमेशा एक कॉल ज़रूर करने की आदत बनाइए। दूसरा, अपने अपलाइन को डेली रिपोर्टिंग कीजिए, इससे आपकी फाइन ट्यूनिंग और ज़बरदस्त बनेगी, बढ़िया और बेहतरीन तरीके से आपकी फाइन ट्यूनिंग रहेगी। अगर आप अपने अपलाइन को डेली कॉल, डेली रिपोर्टिंग करेंगे तो हमेशा जब भी अपने अपलाइन से बात कीजिए तो एक रिस्पेक्ट के साथ बात कीजिए, बात ज़रूर करो, ऑलवेज बात करो, कोई भी प्रॉब्लम आ रही है। लेकिन कई लोग गलती क्या करते हैं, कोई दिक्कत आती है अपलाइन को फोन करते हैं तो अपलाइन को है ऊपर धौंस जमाने लगते हैं, अपलाइन को ही मतलब खरी खोटी सुनाना शुरू कर देते हैं, उसको बड़ा बुरा बोलना शुरू कर देते हैं, उसे झगड़ा करने लगते हैं। मेरे दोस्त, जैसे आप हैं वैसे आपका अपलाइन भी, वो भी एक इंसान है, समझो। ठीक है, आपके काम करने से अपलाइन की चेक आती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उस इंसान के सामने हम कुछ भी बोल दें। अपलाइन का मतलब क्या है? अपलाइन एक सिस्टम का पार्ट है। अगर आप अपलाइन की तौहीन कर रहे हैं, अपलाइन की डिसरिस्पेक्ट कर रहे हैं, तो आप सिस्टम की डिसरिस्पेक्ट बोल रहे हैं, ये सिस्टम बोलता है। और अक्सर ऐसे लोगों का बिज़नेस खराब हो जाता है जो सिस्टम को तोड़ते हैं, जो सिस्टम के रूल रेगुलेशन को फॉलो नहीं करते। इसलिए बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है जिस इंसान को आप अपना अपलाइन मान रहे हैं, अपलाइन का मतलब ये नहीं जिसने हमें ज्वाइन करा दी, अपलाइन का मतलब है जिस इंसान के द्वारा आपको बिज़नेस में काम करने की गाइडेंस मिल रही है, वो है आपका रियल अपलाइन। तो उस अपलाइन के प्रति समर्पित रहिए, उस अपलाइन के रिस्पेक्ट कीजिए और आदत बनाइए कि अगर मुझे सक्सेसफुल होना है तो डेली अपलाइन को एक कॉल सोने से पहले ज़रूर करें। आप में से कितने ऐसे लोग हैं जो आज के बाद अपने अपलाइन को डेली रात को सोने से पहले एक कॉल करके अगर आपने काम नहीं किया तो सॉरी बोलेंगे, काम किया तो उस काम की रिपोर्टिंग देंगे। आप इस कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बताइए कि सर आज से मेरे अपलाइन ये हैं, मैं इनको रिपोर्टिंग ज़रूर करूँगा। मैं चाहता हूँ कि फटाफट जितने भी लोग हैं वो सारे लोग इस कमेंट बॉक्स के अंदर अपने अपलाइन का नाम ज़रूर लिखें और उस अपलाइन को आज से आप रिपोर्ट करेंगे, उस अपलाइन के साथ आपकी ट्यूनिंग ज़बरदस्त रहेगी, इस बात के ऊपर बात करेंगे। कितने ऐसे लोग हैं, मैं चाहता हूँ कि सारे लोग नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बताएँ कि कौन कौन आपका अपलाइन है, उस अपलाइन का नाम ज़रूर होना चाहिए और उस अपलाइन की रिस्पेक्ट रिगार्ड को आप आगे बनाएँगे। मेरे दोस्त, जब इन चीज़ों को आप करना शुरू कर देंगे तो आपका जो अपलाइन के साथ जो रिलेशनशिप है, जो आपकी रिलेशनशिप है वो अच्छी चली जाएगी और जब अपलाइन के साथ फाइन ट्यूनिंग रहेगी इस दुनिया का कोई भी बिज़नेस आपको कोई रोक नहीं सकता, याद रखना। मैं बोलता हूँ कि मेरी पूरी टीम ज़ीरो हो जाए, लेकिन सिर्फ़ हमारा अपलाइन, हमारे महागुरु मिस्टर शिव कुमार सर, हमारे गुरुदेव मिस्टर महिपाल सर का साथ अगर मेरे साथ रहा तो मैं 12 लाख की नेटवर्क दोबारा खड़ा कर सकता हूँ दो से तीन साल के अंदर। मैं दोबारा खड़ा कर सकता हूँ, क्योंकि अपलाइन ही हमारा लाइफ लाइन है मेरे दोस्त। कुछ भी हो जाए, अपनी बात रखो, लेकिन रखने का तरीका होता है। आप एक तरीके से रखो। अगर आपको कुछ बातें अपलाइनों की चुभ रही है, आपको लगता है कि ये गलत है, तो आप सही तरीके से रखो, एक रिस्पेक्ट और रिगार्ड के तरीके से रखो। आप झगड़ा मत करो अपलाइन के साथ। अपलाइन, कई लोग तो ऐसे हैं जो एक बार अपलाइन को पैसा क्या दिए, ऐसा समझते हैं जैसे वो मतलब उनका नौकर हो। वो जहाँ फ़ोन करेंगे, हाँ जी सर यहाँ जाइए, फिर वो फ़ोन करेंगे, सर यहाँ और नहीं आया तो सर क्यों नहीं आया, जाओ मैं रूठ गया, मैं इसीलिए सर काम नहीं। आप अपनी करियर बनाने के लिए आए हो या किसी और की करियर बनाने के लिए आए हो, या आपको सोचना पड़ेगा या आपको समझना पड़ेगा। अगर आप अपनी करियर बनाने के लिए आए हैं तो मेरे दोस्त अपलाइन के साथ ट्यूनिंग बनाइए, अपलाइन को यूज़ मत कीजिए। मैं फिर बता रहा हूँ, अपलाइन से सीखो, अपलाइन को यूज़ मत करो, क्योंकि अगर आप अपलाइन से सीखेंगे ना, जीवन भर आपका अपलाइन आपके सामने लाइफ लाइन बन के रहेगा। एक दिन का टाइम भी अपलाइन का ना मिले तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता। लोग सोचते हैं कि अपलाइन का टाइम मिलने से बिज़नेस बड़ा हो जाएगा। मेरे दोस्त, अपलाइन का टाइम मिलने से बिज़नेस बड़ा नहीं होता, अपलाइन का गाइडलाइन मिलने से बिज़नेस बड़ा होता है, याद रखना। टाइम से नहीं, गाइडलाइन के ऊपर फोकस करो तो आपका बिज़नेस बड़ा होगा। तो मेरे दोस्त, ये तीन चीजें अगर आप दिमाग में रखेंगे तो कुछ भी नहीं करना, आपको द बेसिक एट स्टेप्स है, इस स्टेप्स को फॉलो करना है। अभी देखिए, मुझे ऐसा लग रहा था कि आज हम लोग लाइव ट्रेनिंग कर रहे हैं तो करीब एक घंटे से दो घंटे के अंदर बहुत सारे लोग आउट हो जाएँगे, लेकिन मैं देख रहा हूँ कि लगातार लगभग चौवन सौ से ज्यादा ऐसे लोग हैं जो अभी भी हमारे साथ कनेक्टेड हैं, लोग जाने का नाम नहीं ले रहे हैं। मुझे आपके सीनियर्स ने बताया थे कि सर ये ट्रेनिंग को दो सेशन में करना, और हम लोग कोशिश करेंगे, लेकिन अभी भी मैं देख रहा हूँ कि लगभग साढ़े पांच हजार से ज्यादा लोग अभी भी हमारे साथ कनेक्टेड हैं। तो दोस्तों, अब मैं, अब हम लोग बात करेंगे आगे हमारे बेसिक जो एट स्टेप्स ट्रेनिंग है, जिसको, जिसको मैं अभी बता रहा था आपको, जो ये एट परसेंट टेक्निक है वो सक्सेस के लिए जो इंपॉर्टेंट है वो एट परसेंट टेक्निक। अब देखो इस एट स्टेप का रोल कितना है, आठ परसेंट है। मेन काम किससे हो रहा है, नाइन्टी परसेंट एक्साइटमेंट और दो परसेंट फाइन ट्यूनिंग। अगर एक्साइटमेंट और फाइन ट्यूनिंग आपकी हो गई ना तो आठ परसेंट तो भाई ना भी आए तो सौ में से बानवे ज्वाइनिंग तो आएगा। नाइन्टी टू परसेंट लोगों को तो आप अपने साथ ले ही आएँगे। ये बहुत समझना जरूरी है, बहुत जानना जरूरी है। और तो दोस्तों ये एट परसेंट जो टेक्निक है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री के लिए आप ये समझ लो कि जैसे किसी की शादी होती है तो शादी में सात वचन लिए जाते हैं ना, वैसे आप इसको याद कर लो।
ये वैसे आपके आठ वचन हैं। और इन आठ वचनों को जिसने फॉलो कर दिया, ये एट स्टेप्स को जिसने नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री के अंदर फॉलो कर दिया और अपनी टीम को कंटिन्यूअसली फॉलो करा दिया, कंटिन्यूअसली जिनको फॉलो करा दिया, उसकी सक्सेस इस दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती। और ये याद होना चाहिए, ये बाई हार्ट आपको याद होना चाहिए। अगर आप डायरेक्ट सेलिंग कर रहे हैं तो ये बेसिक याद होना चाहिए, क्योंकि अगर आपको याद होगा तभी आप अपनी टीम को बता सकते। तो ये स्टेप क्या है? सबसे पहला है ड्रीम, दूसरा लिस्ट, तीसरा इनविटेशन, चौथा प्लान, पांचवा फॉलोअप, छठा हंड्रेड परसेंट यूजर्स, सातवां be a team player and आठवां टेप बुक फ़ंक्शन यानी सेल्फ डेवलपमेंट। ये एट स्टेप जस्ट वैसी होना चाहिए जैसे ही लिखा हुआ है। कई लोग प्लान करने लगते हैं, ड्रीम बाद में बनाते हैं। कई लोग इनविटेशन पहले करते हैं, प्लान प्लान पहले करते हैं, इनविटेशन बाद में करते हैं। ये जिस सीक्वेंस में लिखा हुआ है ना, इसी सीक्वेंस में आपको बिज़नेस करना पड़ेगा, इसी सीक्वेंस के अनुसार आपको काम करना पड़ेगा। तो ये एट स्टेप आपको याद होना चाहिए। मैं चाहता हूँ कि मैं आपके सामने अभी इन एट स्टेप का नाम ले रहा हूँ, आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ, इससे आपकी रिवीजन हो जाएगी। सबसे पहला एट स्टेप है ड्रीम, ड्रीम, दूसरा लिस्ट। सबसे पहले क्या करने का, पहले ड्रीम बनाना है, इसको ऐसे याद करने की कोशिश कीजिए। दूसरा, जब हमारे ड्रीम बन जाएँगे तब हमें काम शुरू करना है। अब काम शुरू करने के लिए क्या करना पड़ेगा, लिस्ट बनाना पड़ेगा, आपको लिस्ट बनाना पड़ेगा। तीसरा, उसके बाद आपको इन्विटेशन करना है। चौथा, फिर इन्विटेशन जब आप करेंगे तो लोग आपको बुलाएँगे, लोगों के पास जाना है, तो फिर उसके बाद क्या करना है, प्लान करना है। Then पांचवा, फॉलोअप करना है। जब आप फॉलोअप करेंगे आपकी टीम बनेगी, तो फिर आपको हंड्रेड परसेंट यूजर बनना पड़ेगा, आपको सीखना पड़ेगा इस काम को। Then जो टीम बनेगी उस टीम को कैसे हैंडल करना है, इसलिए be a team player. And आठवां, फिर self development, tape book function. तो इसको बिल्कुल आप लोग याद रखिए। सबसे पहला ड्रीम, दूसरा लिस्ट, तीसरा इन्विटेशन, चौथा प्लान, पांचवा फॉलोअप, छठा हंड्रेड परसेंट यूजर, सातवां be a team player and आठवां टेप बुक फ़ंक्शन। ये बिल्कुल आपको याद कर लेना है। ये याद हो गया तो समझ लो डायरेक्ट सेलिंग में आपका काम हो गया। जितने भी फ्रेशर्स हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके साथ कौन लोग हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता आपकी लिस्ट कितनी बड़ी, कोई फर्क नहीं पड़ता। ये बेसिक एट स्टेप्स अगर मेरे दोस्त, बेसिक एट स्टेप्स को अगर आपने याद कर लिया तो आपका बिजनेस बहुत बड़े लेवल पर डेवलप हो जाएगा। ये याद करना आप सारे लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है, नितांत जरूरी है। तो हम लोग चलिए एक एक स्टेप को बात करेंगे। आज मैं कोशिश करूँगा शुरुआत के दो स्टेप पे बात करने की, फिर अगले सेशन में हम बाकी के जो छह स्टेप्स हैं उसको अगले सेशन में बात करेंगे। दोस्तों, सबसे पहला स्टेप्स है गोल, ड्रीम। ड्रीम के लिए सबसे बड़ी चीज क्या होती है? The most important thing about goal is having one. आपका एक गोल होना चाहिए। आज इस दुनिया के अंदर कोई भी इंसान कोई भी काम करता है ना, तो उसकी एक वजह होती है।
आज क्यों ऐसा हो रहा है कि आप इस बिज़नेस के अंदर आ गए और आपकी चेक नहीं बन रही है? क्यों ऐसा हो रहा है कि आप बिज़नेस में जुड़ तो गए लेकिन आपका रैंक अभी तक क्वालिफाई नहीं हो रहा, आपके रैंक टूटने में दो वीक तीन वीक के समय लग जाते हैं। क्यों ऐसा होता है? ये इसलिए ऐसा हो रहा है मेरे दोस्त क्योंकि आपके पास एक कोई सटीक गोल नहीं है। दुनिया में कोई भी इंसान किसी भी चीज़ को ना मार्केट में रियलिटी में तब लाता है जब उसके माइंड में चल रहा होता है। इसलिए बोला जाता है everything in this world created twice, first in the mind then in reality. तो सबसे पहले आपको यह सोचना है कि हमें इस काम को करने की सटीक वजह क्या है, आपके क्या सपने हैं। मेरे दोस्त, इस धरती पे जो जो बनाना वो किसी का सपना है। ये मर्सिडीज कार बनी, किसी का सपना होगा कि मुझे एक शानदार सी गाड़ी बनानी है तो मर्सिडीज बना। किसी का सपना राइट बंधुओं का था कि मुझे गाड़ी को ऊपर उड़ाना है तो एरोप्लेन बना। किसी का सपना था मुझे कंप्यूटर बनाना है। किसी का सपना होता है कि मुझे होटल तैयार करना है। ये Asclepius Wellness भी किसी का सपना है। ये हमारा एक गोल था कि मुझे 27 तारीख को एट स्टेप ट्रेनिंग करनी है। पहले ये गोल सेट हुआ, फिर हमने प्रमोशन किया, फिर आज लगभग चौवन सौ लोगों के बीच में इस ट्रेनिंग को हम लोग कर रहे हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इस बिज़नेस को क्यों कर रहे हैं, क्या चाहिए आपको, क्यों कर रहे हैं। जब तक आपके पास इस काम को करने का कोई सटीक गोल नहीं होगा मेरे दोस्त, तब तक आप कभी भी इस काम में आगे नहीं बढ़ सकते। आज बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ज्वाइन तो कर जाते हैं, मन करता है तो काम करते हैं, मन करता है काम नहीं करते। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि उनके पास कोई लिखित गोल नहीं, टारगेट नहीं है। और जीवन में सफल होने के लिए आपको गोल बनाना पड़ेगा। मेरे दोस्त, इंसान काम किसी न किसी सपनों के लिए करता है, या तो वो सपने आपके हों या तो कोई और इंसान अपने सपनों को पूरा कराने के लिए आपको यूज कर लेगा। कई लोग जॉब करते हैं, बोले सर हमारे कोई सपने नहीं, हम तो सुबह उठ के जाते हैं जॉब में, आराम से दिन भर काम करके आ जाते हैं। मेरे दोस्त, आपके सपने नहीं हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन फिर भी आप जॉब जा रहे हैं तो किसी के सपने को पूरा करने के लिए काम कर रहे हैं। किसी का सपना है कि मुझे एक बड़ा विशाल अपना बंगला तैयार करना, अपना घर बनाना है, तो वो अपने सपनों को पूरा करने के लिए रोड पे जाता है, वहाँ से मजदूरों को सौ रुपए दो सौ की दहाड़ी से उठा के लाता है और अपने सपनों को पूरा करने के लिए काम करता है। अगर आप किसी कंपनी के लिए काम कर रहे हैं, किसी कंपनी के अंदर काम कर रहे हैं, तो आपको टारगेट मिलते हैं, आपके ऊपर प्रेशर दिया जाता है, इसलिए क्योंकि आप किसी संस्था के सपनों को पूरा करने के लिए, उस संस्था के ऑनर के सपने हैं, उस संस्था के ऑनर के टारगेट हैं कि भाई अगर कोई एचडीएफसी का एम्प्लॉय हो तो एचडीएफसी ने टारगेट दे रखा है कि मुझे इतने साल में इतना टर्नओवर, उसके गोल सेट है, वो अपने टारगेट को पूरा करने के लिए आपको इस्तेमाल करता है। तो या तो खुद का टारगेट बनाओ, नहीं तो जीवन भर आप किसी और के टारगेट को पूरा करने के लिए इस्तेमाल होते चले जाएँगे। इसलिए मेरा एक क्वेश्चन है मेरे दोस्त कि आपके क्या सपने, सोचिए एक बार, हम क्यों कर रहे हैं इस काम को, मुझे क्या चाहिए। एक सर्वे से पता चला है कि 87% ऐसे लोग होते हैं जिनके पास अपना कोई गोल ही नहीं होता, और बहुत सारे ऐसे तो लोग होते हैं जिनके पास गोल तो होता है लेकिन गोल को पूरा करने के लिए काम नहीं करते। तो सबसे बड़ी चीज, आज इस ट्रेनिंग के बाद आपको एक डायरी निकालना है और उस डायरी के अंदर आप अपने सपनों को लिखिए, क्या चाहिए आपको। और मैं बोलता हूँ सबसे पहले चीज मेरे दोस्त फ़िज़िकल गोल होना चाहिए, क्योंकि फ़िज़िकल गोल आँखों से दिखाई देता है, सामने दिखाई देता है और अपने को क्या है वो फ़िज़िकल गोल समझ में आता है। अपने को वो गोल देखने के बाद ऐसा लगता है, अपने अंदर ऐसी तड़प आती है कि हाँ मुझे ये गोल अचीव करना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो भी गोल आप तैयार करते हैं, जो भी टारगेट आप तैयार करते हैं, उस टारगेट को आप क्वालिफाई करने के लिए आप कितनी ताकत लगा रहे हैं, कितनी पावर लगा रहे हैं, बहुत मायने रखता है my dear friend, ये बहुत मायने रखता है। इसीलिए आज यहाँ से निकलने के बाद एक डायरी खरीदिए और उस डायरी में अपना गोल बनाओ, क्या चाहिए आपको। जिस दिन आपके डायरी में अपना गोल मिल गया ना मेरे दोस्त, फिर आपके पास अपलाइन को फोन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। फिर अपने आप आपका कॉल अपलाइनों के पास जाना शुरू हो जाएगा। अपने आप आप अपलाइन को परेशान कर दोगे कि सर मेरे सपने कैसे पूरे होंगे, इसकी जानकारी मुझे दीजिए। और जितने भी सीनियर हैं, मेरा उन लोगों से भी रिक्वेस्ट है कि आप सारे लोग अपनी अपनी टीम के गोल, अपने अपने टीम के जो टारगेट हैं उसको नोट डाउन करवाइए, आदत बनवाइए। मैं चाहता हूं, मैं चाहता हूं कि Asclepius Wellness के अंदर ऐसा जलवा रहे कि यहाँ पे हर इंसान जब मार्केट में उतरे तो उसकी डायरी में उसके लिखित गोल हों, क्योंकि जब सपने देखेंगे तभी सपनों को पूरे करने की ताकत आएगी। गोल बनाइए। गोल बनाने के बाद अब क्या करना है, it's time for the action. अब उस काम को एक्शन, और गोल बनाने से नहीं होता है, उस गोल को लेके काम भी करना पड़ेगा। अब गोल बनाने के कुछ तरीके हैं, वो मैं आपको बताऊँगा। जब आप डायरी में गोल बना रहे होंगे तो ये चीजें आपको बहुत काम आएगी। Goal should be smart. Goal कैसा होना चाहिए? स्मार्ट होना चाहिए। स्मार्ट का मतलब S M A R T, specific. क्या चाहिए लिखो उस डायरी के अंदर, लिखो लिखो क्या चाहिए आपको। मुझे गाड़ी चाहिए, मुझे बाइक चाहिए, मुझे एक पेन चाहिए, क्या चाहिए लिखो। मुझे डायमंड बनना है, कब बनना है लिखो। दूसरा मेजरेबल गोल ऐसा बनाना चाहिए जिसको मापा जा सके, हवा में नहीं। कई लोग बोलते हैं सर मुझे इतना पैसा चाहिए, इतना पैसा कुछ नहीं होता। मुझे इतना ढेर सारा पैसा चाहिए, इतना ढेर सारा, इतना, ये सब कोई हवा की बात है। मुझे खूब पैसा कमाना है सर, मुझे बहुत अमीर बनना है। ऐसा गोल बनाओ जो मेजरेबल, सर मुझे इतने समय तक एक करोड़ रुपए चाहिए, मुझे इतने समय तक सर बाइक लेनी, मेजरेबल गोल होना चाहिए। दूसरा अचीवेबल, ऐसा गोल बनाओ जिसको आप अचीव कर सके, है ना। कोई बोले सर मुझे Asclepius में से एक साल के अंदर चांद, चाँद पे जाना है, नहीं हो सकता रे भाई। ऐसा गोल बनाओ जो अचीव किया जा सकते हैं, मतलब बेस पे खड़े होके बनाइए। अगला रियलिस्टिक, सच्चाई वाली गोल बनानी पड़ेगी आपको, सच्ची गोल बनानी पड़ेगी, रियलिस्टिक जो दिखाई दे। जैसे बाइक, किसी का टारगेट हो सकता है कि सर मेरे घर में कोई बाइक नहीं, मैं काम करके तीन महीने के अंदर बाइक लेना चाहता हूं। ये गोल बनाओ, ये रियलिस्टिक होना चाहिए। ऐसे हवा वाली नहीं सर मैं तो बस छह महीने के अंदर हेलीकॉप्टर लेने वाला हूं, ये रियलिस्टिक नहीं है।
रियलिस्टिक गोल बनाना पड़ेगा। अगला टाइमली, टाइम के साथ बाउंडेड। बोला जाता है कि जब आपके ड्रीम को टाइम के साथ बाउंड कर दिया जाता है, that is called goal. कब चाहिए? बाइक चाहिए, कब चाहिए? बैग चाहिए, कब चाहिए? किसी का घर हो सकता है टूटा फूटा हो, वो उसकी मरम्मत कराना चाहता है, तो लिखो एक गोल, मुझे इतने डेट तक अपने घर की मरम्मत करानी है, टोटल कॉस्टिंग पांच लाख रुपए है, तो मैं यहाँ से टोपाज बनूंगा, पांच लाख रुपए कमाऊंगा और घर की मरम्मत कराऊंगा। टाइम के साथ बाउंडेड होना चाहिए। गोल बनाइए। मेरा क्वेश्चन है आप लोगों से, कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताइए, आप में से कितने ऐसे लोग हैं, कितने ऐसे लोग हैं जो लोग अपना अपना गोल अपनी डायरी में लिख चुके हैं? सच बताना, कितने ऐसे लोग हैं जो अपना डायरी लिख चुके हैं? केवल यस या नो लिख दो, बस समझ में आ जाएगा। मेरे दोस्त, मैं बता सकता हूं, गारंटीड बता सकता हूं, तिरपन सौ लोग अभी हमारे साथ कनेक्टेड हैं, नाइन्टी परसेंट लोगों के पास नहीं है। तो बनाओ, तभी बड़ी अचीवमेंट आएगी। देखो कुछ चीजें, goal should be on written on paper. Goal हमेशा पेपर में लिखा होना चाहिए। कुछ लोग बोलते हैं सर माइंड के अंदर, अरे भाई माइंड कभी भी खराब हो सकता है, इसलिए गोल हमेशा कहां होना चाहिए? गोल होना चाहिए आपके पेपर के ऊपर, पेपर पे लिखित होना चाहिए। लिखो अपने गोल को, क्या पाना चाहते हो लिखो। किसी इंसान की शादी होती है तो सबसे पहले कार्ड छपता है, पेपर पे होता है, तब होती है शादी। कोई भी इंसान हेलीकॉप्टर बनाना चाहता होगा तो मेरे दोस्त हेलीकॉप्टर बनाने से पहले उस पेपर के ऊपर फॉर्मूला लिखा होगा। कोई भी चीज थ्योरी में प्रूफ होती है, उसके बाद ही वो चीज प्रैक्टिकली आती है। तो आपको भी ये ध्यान देना है, कैसा होना चाहिए, रिटर्न ऑन पेपर। अगला, goal should be in front of you. जो टारगेट आपके हैं, जो भी आप बाइक लेना चाहते हैं, गाड़ी लेना चाहते हैं, जो भी आपके छोटे मोटे टारगेट हैं, और मैं बोलता हूं सबसे पहले ना नीडफुल गोल बनाओ। याद करो, जाओ अपने घर में, अपने घर परिवार के लोगों से पूछो कि आपको किस चीज की जरूरत है। तो जो नीडफुल गोल है ना, वो गोल बनाइए और उस गोल को लिख के उसकी फोटो निकाल के अपने चिपकाना है अगल बगल। आप अपने घर के दीवार पे लगा सकते हैं, मेरा क्या टारगेट है, मेरा क्या गोल है, आप लगा सकते हैं। आप लगा सकते हैं अपने बाथरूम के अंदर, आप जहां खाना खाते हो वहां चिपका सकते हैं, क्योंकि जब गोल बार बार आप, आप अपने फोल्डर में लगा सकते हैं। जब गोल आपके पास बार बार होगा मेरे दोस्त, तो आपको रिमाइंड कराता जाएगा और वही रिमाइंडिंग आपको घर से निकलने के लिए बाध्य करेगी। देखो Network Marketing इंडस्ट्री में मैंने बताया कोई बॉस नहीं होता, यहाँ कोई लॉस नहीं होता है, तो घर से निकलने के लिए प्रेरणा देगा कौन? वो देता है आपका गोल। ये गोल कब देगा? जब गोल आपके पेपर पे लिखित होना चाहिए। लिखो, पेपर पे लिखो। आपको बाइक चाहिए तो बाइक की फोटो निकालो। मेरे दोस्त, मेरा जब मैंने 2016 में Asclepius Wellness की शुरुआत किया था, मैं एक छोटा सा बताता हूं, तो आ, मेरा टारगेट बना कि 2017 में मेरा टारगेट बना कि मुझे होंडा सिटी गाड़ी लेनी है। तो मैं सबसे पहले शोरूम में गया। मेरी इनकम उस समय 10 लाख की भी नहीं थी और मैं शोरूम में गया। मैंने शोरूम में जाके होंडा सिटी गाड़ी के साथ अपनी फोटो खिंचवाई और वो फोटो निकाला, अपने घर के सामने प्रिंट किया और मैंने लगा दिया मेरा बर्थडे है 27 अगस्त को, 27 अगस्त से पहले मैं होंडा सिटी गाड़ी लूंगा। और प्रॉपर 29 अगस्त, एक दिन डिले हुआ था, 29 अगस्त को 2017 में मैंने होंडा सिटी कार ली थी।
क्योंकि वो मेरे सामने बार बार दिखाई देता था तो मुझे बार बार रिमाइंड दिलाता था। फिर मुझे जब प्लान नहीं होता था तो मुझे बेचैनी होती थी। इसलिए गोल अपने पास हमेशा रखें। और एक और बहुत important goal should be share to everyone. जो भी आपके टारगेट हैं, जो भी आपके गोल हैं, वो जितने भी आपके दोस्त यार हैं सबके सामने बताओ। लोग बोल रहे हैं सर क्यों बताएँ? मेरे दोस्त बताओ, जब आप अपने गोल अपने टारगेट को दूसरे के सामने बताएँगे तो लोग आपको ताने मारेंगे, लोग आपको टोंट मारेंगे और बोला जाता है निंदक नियरे राखिए जामे को टीम समाए। हमेशा निंदक को अपने नजदीक रहना चाहिए, क्योंकि ये जो निंदक होते हैं, ये जो टोंट मारने वाले लोग होते हैं, ये ताने मारने वाले लोग होते हैं, यही लोग आपको सोने नहीं देंगे। इसलिए बता के रखना। हमने जब बिजनेस शुरू किया तो हमने अपने दोस्तों को बताया कि मैं जगुआर लूंगा, तो हमारे दोस्त ताना मारते थे, भाई तेरी जगुआर कहाँ है? वो लोग ताना मारते थे, तुम्हारे बीएमडब्ल्यू। लोग बोलते थे भाई ये देख बन गया करोड़पति। मैं बोलता हूँ दोस्तों मैं करोड़पति नहीं बना, लोगों के तानों ने हमें सोने नहीं दिया। और डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में कई ऐसे समय आए जब हमें मन किया छोड़ देते हैं, लेकिन लोगों के ताने जब बार बार आने लगते थे ना, तो तानों की वजह से हम करोड़पति बन गए। इसलिए गोल सबको बताना है, अपने दोस्त यार घर परिवार सबको बताओ। गोल को तीन पार्ट में डिवाइड कीजिए, short term goal, middle term goal और लॉन्ग टर्म गोल। तीन पार्ट में बनाओ। तीन से एक से तीन महीने के अंदर आपने बिजनेस अभी जैसे शुरू किया तो एक से तीन महीने के अंदर आपको क्या चाहिए, छोटा टारगेट बनाओ। आप एक अच्छा मोबाइल ले सकते हैं, है ना, आपके घर में पांच छह हजार का कोई काम है वो बना सकते हैं, आपके घर में एसी नहीं है एसी लगा सकते हैं, आपके घर में फ्रिज नहीं है अच्छी फ्रिज का टारगेट बना सकते हैं। ऐसे छोटे छोटे गोल बनाओ दो तीन चार महीने। मिडिल टर्म गोल छह महीने से एक साल के अंदर आपको क्या चाहिए उसको डालो आप मिडिल टर्म गोल में। और लॉन्ग टर्म गोल कि आप तीन साल के बाद आप इस बिजनेस से क्या करना चाहते हैं। कोई बड़ा घर खरीदना चाहता है वो खरीद सकता है, है ना, कोई लग्जरियस गाड़ी खरीदना चाहता है वो उसमें डाल सकता है, है ना, किसी का सपना बहुत बड़ी जमीन खरीदने का वो उस टारगेट में डाल सकता है। तो ये और चलना चाहिए लॉन्ग टर्म गोल। तो ये सारे गोल होने चाहिए। ऐसा नहीं सर मुझे तो घर घर खरीदना है, ठीक है आपके लॉन्ग टर्म गोल है, लेकिन बोला जाता है छोटी छोटी बातों से पूर्णता आती है और पूर्णता कोई छोटी बात नहीं है। इसीलिए टारगेट बनाओ लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म और मिडिल टर्म, तीनों तरीके का गोल मेरे दोस्त आपका होना चाहिए। जब आपका तीनों गोल सेट हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली अपने आप आपके बिजनेस में एक ताकत हो जाएगी और तब आपको मन करेगा कि मुझे काम करना है, एक्शन करना है। तो अब क्या करना है एक्शन के लिए मेरे दोस्त, उसी डायरी में जिस डायरी में आपने गोल बनाए आपको अगला प्रोसेस शुरू करना है, that is called list. अब आपको लिस्ट बनाना पड़ेगा क्योंकि अब काम करना है, तो काम करने के लिए हमें लोगों से मिलना है। अब लोगों से कैसे मिलेंगे जब हमारे पास लोगों की होगी लिस्ट। इसलिए हमें जितने भी हमारे जानने पहचानने वाले लोग हैं उनकी बनानी है एक लिस्ट। लोगों की बनाओ एक प्रॉपर लिस्ट, लिस्ट बनाओ। मत सोचो कौन आपको ज्वाइन करेगा नहीं ज्वाइन करेगा। डायरी पेन उठाओ और लिस्ट बनाओ। कई लोग लिस्ट जो है मोबाइल में रखते हैं, मेरे दोस्त मोबाइल में नहीं रखने का लिस्ट, मोबाइल में नहीं रखना, उसको डायरी पेन के अंदर लिखो, लिस्ट बनाओ जितने भी जाने पहचानने वाले लोग हैं।
लिस्ट बनाओ। लिस्ट मेकिंग क्या है? सबसे पहले प्राइमरी लिस्ट, हॉट लिस्ट जिसको बोलते हैं। आपके जितने भी ब्लड रिलेशन के लोग हैं, पहले उनका लिस्ट बनाओ। लोग कंफ्यूज हो जाते हैं लिस्टिंग में, सर किसका लिस्ट बनाए, किसका ना बनाए। ये सोचना आपका काम नहीं है, आपका काम है सबका नाम फ़ोन में डाल देना। इसके लिए मैं एक फ्रेंड फार्मूला आपको बताता हूँ, F R I E N D. सबसे पहले फ्रेंड, फ्रेंड में जितने दोस्त सर्किल के लोग हैं सबका नाम याद करो, डाल दो। रिलेटिव्स, जितने भी आपके रिलेटिव्स लोग हैं सबका नाम नंबर याद करो, लिस्ट में डालो। इंस्टीट्यूशनल, अगर आप किसी के इंस्टीट्यूट में पढ़ाई करते हैं तो आपके जितने भी फ्रेंड सर्किल के लोग हैं उनको आप डाल दो। एम्प्लॉय, अगर आप कहीं की जॉब करते हैं तो आपके साथ जो एम्प्लॉय हैं काम करने वाले, या जिस इंस्टीट्यूट में आप पढ़ाई करते हैं वहाँ की जो बहुत सारे एम्प्लॉय होते हैं आप उनका नाम डाल सकते हैं। जो आपके नेबर है जहाँ पर रहते हैं वहाँ पे अगल बगल के बहुत सारे लोग हैं, सबका नाम उस लिस्ट के अंदर होना चाहिए। ड्रीमर्स, ऐसे बहुत सारे लोग आपको जाने अनजाने मिलते हैं जिनसे मिलने के बाद आपको लगता है कि ये कुछ अच्छा कर सकता है, तो ऐसे लोगों का आप नाम वहाँ डाल सकते हैं। और ऐसे लोग आपको सोशल मीडिया पे भी बहुत सारे मिलेंगे, उनकी कोटेशन, उनकी पोस्ट से आपको समझ में आ जाएगा कि ये इंसान किस कैटेगरी का है। अगला स्ट्रेंजर, जितने भी अनजान लोग हैं उन अनजान लोगों को भी आपको उस लिस्ट के अंदर शामिल करना है। तो ऐसा फ्रेंड्स लिस्ट बनाओ, जितने भी आपके जानने पहचानने वाले लोग हैं, ऐसे फ्रेंड्स फार्मूला को आप यूज कर सकते हैं, है ना। अब लोग बोलते हैं सर किसको बनाए किसको ना बताएँ। मैं एक सीधा सा ऑप्शन बोलता हूं, आपके हाथ में एक अमृत का लोटा है, आप सबसे पहले उस अमृत के लोटे से अमृत किसको पिलाना चाहेंगे, एक बार याद कीजिए, कमेंट करके बताइए किसको पिलाना चाहेंगे। सबसे पहले किसको पिलाते हैं? अपने घर वालों को, भाई को, चाचा को, मामा को, मौसी को, अपने घर वाले को, है ना। फिर किसको पिलाएंगे? उससे बच गया तो अपने फ्रेंड को, उससे बच गया तो अपने नेबर को। आपके घर में पार्टी होता है, आप किसको बुलाते हैं? सबसे पहले अपने रिलेटिव्स को, उसके बाद किसको बुलाते हैं? अपने फ्रेंड को, उसके बाद अपने नेबर को। ऐसे बुलाते नहीं बुलाते। तो वैसे ही अगर आपने बिजनेस ज्वाइन किया है, आपके घर में आपके बच्चे का बर्थडे पार्टी है तो आप किनको बुलाते हैं? वैसे ही अगर आपने बिजनेस ज्वाइन किया है तो दिमाग मत लगाओ, सिस्टम बोलता है, सिस्टम बोलता है हॉट लिस्ट बनाओ, जितने भी आपके रिलेटिव हैं सबका नाम लिखो। कई लोग गलती क्या करते हैं, प्री जज करते हैं। मेरे दोस्त यहाँ लिखा हुआ है देखिए लास्ट में, don't pre guess. कभी भी प्री गेस मत करो कौन हमारे साथ काम करेगा और कौन हमारे साथ काम नहीं करेगा। आपका काम नहीं है प्री गेस करना। किसी के माथे पे नहीं लिखा है कौन आपके साथ कितना बड़ा काम करने वाला है। कभी भी सूज का व्यापारी सूज के दुकान में आने वाले लोगों का पैर चेक नहीं करता। अगर एक लंगड़ा भी बिना पैर का इंसान भी सूज के शोरूम में गया तो वो उसको भी अपना सूज जरूर दिखाता है, क्योंकि हो सकता है किसी और के लिए खरीदने के लिए आया हो, हो सकता है। प्री गेस मत करो, पहले जज मत करो। इसलिए वो डायरी में जितने भी लोग आपके हैं, सबसे पहले बनाओ हॉट लोगों का, जितने भी आपके ब्लड रिलेशन के लोग हैं, अपने घर परिवार से शुरू करो, फिर अपने मम्मी के पार्ट में जाओ, मामा का लिस्ट बनाओ, मौसा का, मौसी का, मामा के लड़के, मामा के बच्चे, ऐसे आपके लिस्ट होगी। फिर अपने पापा के यहाँ आओ, वहां पे बुआ, बुआ के बच्चे, है ना? चाचा चाचा के बच्चे, चाचा, चाची, ऐसे लिस्ट आपका पहले कोल्ड लिस्ट बनना चाहिए प्रॉपर। फिर आपके जीजा जी हो सकते हैं, जीजा जी के रिलेटिव हो सकते हैं तो ऐसे आपके कोल्ड लिस्ट ऐसे निकल के आ जाएँगे सारे आपके ब्लड रिलेशन के लोग। दूसरा होता है सेकेंडरी, फिर आपके जो फ्रेंड सर्किल के लोग हैं, उनको आप सेकेंडरी लिस्ट के अंदर शामिल कर सकते हैं। जब आप प्राइमरी सेकेंडरी लिस्ट बनाते हैं तो फिर उस लिस्ट की शॉर्ट लिस्टिंग करना होता है। शॉर्ट लिस्टिंग कर लीजिए कि हमने लिस्ट बनाया, अब पहले लिस्ट बनाओ, क्योंकि बोला जाता है जिसके पास जितना बड़ा लिस्ट उसके पास उतना बड़ा business. List is the raw material of our business, list हमारे बिज़नेस का raw material my dear friend. इसलिए लिस्ट एटलीस्ट ज़्यादा से ज़्यादा बनाइए, ज़्यादा से ज़्यादा बनाइए। मेमोरी जॉगर का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। जैसे कई ऐसे लोग होते हैं स्ट्रेंजर जिनसे चलते फिरते आप मिलते तो हैं लेकिन उनके बारे में आपको नहीं पता, तो आप लिख दो वो इंसान जो हमें ठेले पे हमेशा मिलता है, ऐसे लिख देने का। Without list no big business, बिना लिस्ट का बड़ा बिज़नेस नहीं हो सकता है। List should be on paper, ये सिस्टम बोलता है कि पेपर पे लिस्ट होना चाहिए। एक बात का आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ, कितने ऐसे लोग हैं जिनके पास 200 लोगों का लिस्ट ऑन the paper है। कसम है आपको आपके चाहने वालों की, अगर आप डायरेक्ट सेलिंग बिज़नेस कर रहे हैं तो झूठ मत बोलना, सच सच बताना, कितने ऐसे लोग हैं जिनके पास ऑन the paper 200 लोगों का लिस्ट है। अगर है तो आप कमेंट में बताइए, यस सर हमारे पास है 200 लोगों का लिस्ट। मेरे दोस्त आप देख सकते हैं बहुत ही कम लोग, बहुत ही कम लोगों के कमेंट आ रहे हैं। ये वजह है, ये वजह है कि आपके बिज़नेस नहीं होते, क्योंकि आप बिज़नेस को कर ही नहीं रहे प्रॉपर। लिस्ट रॉ मटेरियल, जब तक रॉ मटेरियल नहीं होगा तब तक फाइनल मटेरियल कहाँ से आएगा, लोग कहाँ से आएँगे। इसलिए लिस्ट बनाने का एक लिस्ट होता है स्ट्रेंजर लिस्ट, जो भी आपके अनजान लोग होते हैं उन अनजान लोगों का लिस्ट आपको बनाना होता है। उसके लिए अपने को एक फॉर्मूला याद रखना है, लेट्स इनवाइट समवन टुडे, इसको बोलते हैं लिस्ट, अनजान लोगों का लिस्ट। और ये लिस्ट हमेशा स्केलिंग मतलब बढ़ते क्रम में होना चाहिए, हमेशा अपग्रेडिंग फॉर्म में होना चाहिए। आज अगर आपके पास 200 लोगों का लिस्ट है तो कल आपके पास 500 लोगों का नहीं तो कम से कम 210 लोगों का लिस्ट होना चाहिए, 205 लोगों का लिस्ट होना चाहिए। हमेशा कोशिश कीजिए। मेरे दोस्त, जब मैं वाराणसी के अंदर आया था, जब मैंने बिज़नेस की शुरुआत की थी, तो मेरा कोई जानने वाला नहीं था, मेरा कोई वहाँ पे प्राइमरी लिस्ट नहीं था, क्योंकि मैं रहने वाला झारखंड का। तो मैंने स्ट्रेंजर के माध्यम से, अनजान लोगों के माध्यम से, और इस फॉर्मूले को इनवाइट किया, लेट्स इनवाइट समवन टुडे. मैंने स्ट्रेंजर लोगों के माध्यम से वहाँ पे बहुत बड़ा बिज़नेस डेवलप किया। और आज वजह है कि जहाँ मैं वाराणसी शहर में कोई जानता नहीं था किसी को, आज पैंतीस से ज्यादा डायमंड है, लगभग आठ से दस लाख लोग, आठ लाख के करीब नेटवर्क मेरा वाराणसी के अंदर है, क्योंकि मैंने इस काम को किया है। आज भी आप हमारे पास देखेंगे, हमारे डायरी में लिस्ट है। तो अगर आप बड़ा बिजनेस करना चाहते हैं तो आप सबको लिस्ट जरूर बनाना चाहिए। मेरे दोस्त, आज हम सबने दो बातें की है। सबसे पहला गोल, मैं चाहूँगा कि जितने भी लोग हमारे साथ अभी फेसबुक के माध्यम, जितने भी लोग यूट्यूब के माध्यम से जुड़े हुए हैं, वो लोग अपने अपने अपलाइन से मिले, या जितने भी अपलाइंस हैं वो सारे अपलाइंस अपनी टीम से मिले और उन सबका गोल जरूर चेक करें। उन सबके गोल को आप जरूर चेक करें कि उनके पास गोल लिखे हुए हैं या नहीं है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये बिल्कुल बेसिक है। अगर आप इसको नहीं करेंगे फिर आप सोचेंगे कि मेरा बिजनेस बड़ा हो जाए, मैं बताना चाहूंगा बिजनेस बड़ा नहीं हो सकता, ये करना ही पड़ेगा। It's a very important, करना पड़ेगा आपको। चेक कीजिए गोल, और नहीं है तो गोल बनवाइए, क्योंकि जब गोल नहीं होगा ना लोगों का तो लोग बड़ा काम नहीं कर सकते। चेक करो गोल और उनके गोल बनवाइए। दूसरा चीज, लिस्टिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, रॉ मटेरियल हमारे बिजनेस का। तो आप अपने डाउनलाइन के पास जाइए और उनकी लिस्ट प्रॉपर बनी है या नहीं बनी है, आप उनके लिस्ट को भी जरूर ध्यान में रखें और लिस्ट के ऊपर भी जरूर चेक करें कि उनकी लिस्ट है या नहीं। अगर किसी की लिस्ट की कमी है तो मेरे दोस्त उसका तरीका होता है इनविटेशन। इनविटेशन कैसे करना है, इनविटेशन नए लोगों का कैसे करके अपनी लिस्ट को आगे कैसे बढ़ाना है, ये ट्रेनिंग हम लोग सेकेंड पार्ट में देंगे। कि आप लिस्ट के साथ एक डायलॉग हमेशा रखना है कि चलिए आज कुछ लोगों को हम अपने बिजनेस के लिए इनवाइट करते हैं। मेरे दोस्त, direct selling industry, network marketing industry, Asclepius wellness का जो बिजनेस है ये लोगों का बिजनेस है, हमें लोगों तक जाना है। और not only direct selling industry, इस दुनिया का कोई भी सेल्स का बिजनेस है, कोई भी बिजनेस है, उस बिजनेस में जो एंड यूजर होता है, हर बिजनेसमैन ये टारगेट करता है कि मुझे एंड यूजर तक कैसे पहुंचना है। तो हमारे जो एंड यूजर है, हमारे बिजनेस के जो एंड यूजर है वो हैं लोग। यहां दो चीजें हम लोगों को देते हैं, एक अच्छा आयुर्वेदिक प्रोडक्ट जो लोगों की जरूरत है, जो लोगों के काम की चीज है, और सेकंड हम लोगों को देते हैं एक अच्छी बिजनेस अपॉर्चुनिटी। और आज की डेट में इन दोनों चीजों को, इन दोनों चीजों की जरूरत मार्केट में सबको है। लेकिन ये चीजें लोगों तक जब तक आप बताएंगे नहीं तो कोई किसी को सपना नहीं आने वाला। अब ये बताने का जो पहला स्टेज है my dear friend, वो है आपको एक प्रॉपर लिस्ट बनाना चाहिए। इस दुनिया के हर धंधे में लिस्टिंग होता है मेरे दोस्त, हर धंधे में लोग अपने कस्टमर का लिस्ट बनाते हैं। तो आप एक बिजनेस कर रहे हैं तो आपको भी इस बिजनेस में आने के बाद the first thing, जो पहला चीज आपको स्टार्ट करने के लिए जो करना है वो है लिस्ट बनाना। जितने भी लोग आज यहाँ पे फ्रेशर हैं और पहली बार आज इस सेशन को अटेंड कर रहे हैं, तो मेरा आप लोगों से एक ही चीज कहना है कि आप लोग लिस्ट पे काम कीजिए। List is the raw material. आज बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके पास लिस्ट ही नहीं है, तो वो फिर बड़ा बिजनेस कर ही नहीं पाते। फिर वो क्या है, अपना फोन निकालते हैं और कभी मन करता है तो काम करते हैं। जो चीजें इस एट स्टेप ट्रेनिंग के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं मेरे दोस्त, ये पूरी जो चीजें हैं, ये ही चीजें हमारे बिजनेस में आगे बढ़ाने वाले हैं। And it is the professional way.
ये इस बिज़नेस को करने का एक प्रोफेशनल तरीका है। तो जितने भी लोग को आप जानते हैं, उन सारे लोगों का आपने क्या करना है? लिस्ट बनाना है। जब हमारी लिस्ट तैयार हो जाती है, लिस्ट हमारी बन जाती है और लिस्ट को हमेशा क्या करना है? अपडेट करते रहना है। कई ऐसे लोग हैं जो बोलते हैं कि सर, हमारे पास तो लिस्ट ही नहीं है। तो मेरे दोस्त, ऐसा हो नहीं सकता। ज़रूरी नहीं है कि जो लिस्ट आपके पास है वो लोग आपके एरिया में ही रहें। पहले आप लिस्ट बनाओ, रॉ मटेरियल की लिस्ट बनाओ, जिसके पास जितना बड़ा लिस्ट उसका उतना बड़ा बिज़नेस। जब आप लिस्ट बना लेते हैं, उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद जो सेकेंड स्टेप्स है आपको करना है इनविटेशन। प्रॉपर तरीके से आपको एक इनविटेशन करना सीखना है, अपने लोगों को इनवाइट करना है। किसके लिए? To show the plan. Plan show करने के लिए आपको इनविटेशन करना है। अब हमारे यहाँ प्लान दो तरीके से होता है, एक होता है वन बाय वन प्लान और दूसरा होता है सेंटर प्लान, जिसको हम वेन्यू प्लान बोलते हैं। कि एक हर संडे के दिन हमारे यहाँ पे संडे का सेमिनार होता है, हेल्थ अवेयरनेस प्रोग्राम होता है, जहाँ पे आप अपने लोगों को बुलाते हैं और वहाँ बुला के आप लोगों को इनवाइट करके बुलाते हैं और वहाँ पे प्लान दिखाते हैं। दूसरा हमारा तरीका होता है कि हम वन बाई वन प्लान करते हैं। ये दोनों कैटेगरी की इनविटेशन मैं आपको जरूर बताना चाहूँगा। इनविटेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, है ना। आपको क्या करना है, अगर आपका संडे के दिन सेमिनार है, पहले मैं बात करता हूँ इनविटेशन की जरूरत क्यों है। मेरे दोस्त, इनविटेशन की जरूरत इसलिए है क्योंकि जो लिस्ट आपने बनाया है उस लिस्ट को जब आपको आप प्लान दिखाना है तो जो फर्स्ट क्लिक है उनसे टाइमिंग लेना, इसके लिए बहुत जरूरी है आपको अपने लोगों को इनवाइट करना। चाहे आप वन बाय वन प्लान के लिए इनवाइट करें, चाहे आप बिजनेस प्लान, आप उनको सेमिनार प्लान के लिए इनवाइट करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ये बहुत मायने रखता है कि आप अपने लोगों को प्रॉपर तरीके से इनविटेशन देते हैं कि नहीं देते हैं, बहुत मायने रखता है। अगर आप सेमिनार के लिए इनविटेशन कर रहे हैं तो एक दिन दो दिन पहले आप लोगों को इनवाइट करें और इनविटेशन हमेशा कोशिश करें सेमिनार की इनविटेशन आप करें तो इनविटेशन कार्ड का इस्तेमाल करें, है ना। ज्यादा से ज्यादा लोगों को इनवाइट कीजिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों को इनवाइट कीजिए। फॉर्मूला बोलता है थ्री फीट रूल, आपके तीन फीट के दायरे में अगर कोई भी मिलता है आप उनको इनवाइट कीजिए बिजनेस के लिए। कई लोग ऐसा अपना बुद्धि लगाने लगते हैं, अंदर से सोचने लगते हैं कि अगर मैं किसी को प्लान दिखाने के लिए बताऊँगा, प्लान दिखाने के लिए अगर मैं किसी को बताऊँगा तो पता नहीं वो मेरे, मेरी बात सुनेगा या नहीं सुनेगा। मेरे दोस्त, ये सोचना आपका काम नहीं है कि कौन आपकी बात सुनेगा और कौन आपकी बात नहीं सुनने वाला है। आपका काम है बताना, आपका काम है बताना। आपने बड़े-बड़े एडवर्टाइजमेंट देखे हैं, बड़े-बड़े होर्डिंग लगे देखे हैं, आपको क्या लगता है कभी भी होर्डिंग वाला एडवर्टाइजमेंट वाला ये सोच के एडवर्टाइजमेंट चलाता है क्या कि कई सारे ऐसे लोग होंगे जो एडवर्टाइजमेंट आते ही स्किप करते होंगे?
ये सोच के चलाता है क्या कि कई सारे ऐसे लोग होंगे जो इसकी तरफ़ नज़र देखते होंगे और मुँह फेर लेते होंगे? वो ये नहीं सोचता। वो बस एडवर्टाइजमेंट देता है, वो इनविटेशन करता है, प्लीज़ बाय our product. वो केवल इनविटेशन करता है। इसलिए आपको भी ये सोचने का काम नहीं है कि कौन मेरे साथ आएगा, कौन मेरे इनविटेशन को एक्सेप्ट करेगा और कौन मेरे इनविटेशन को रिजेक्ट करेगा। आपका काम है बस इनवाइट कर देना, बस लोगों को इनवाइट कर देना। किसके लिए? प्लान को दिखाने के लिए। तो मेरे दोस्त, अगर आपके यहाँ सेंटर नहीं चलता है तो आपको फिर डेली इनविटेशन की आदत बन डालनी पड़ी। एक नेटवर्कर क्या करता है, एक डायरेक्ट सेलिंग लीडर्स क्या करता है, मैं आपको बताना चाहूँ बताना चाहूँगा। एक डायरेक्ट सेलिंग लीडर सुबह उठने के बाद वो ब्रश करता है और नित्य क्रम से निर्मित होने के बाद जो उसके पास लिस्ट की डायरी है, वो लिस्ट की डायरी निकालता है और उस लिस्ट की डायरी से फिर एक एक लोगों को टिक मारता है और वो फ़ोन लगाना शुरू करता है। वो अपने दोस्तों को फ़ोन करता है, वो अपने फ्रेंड को फ़ोन करता है या किसी अनजान इंसान से अगर वो मिला है तो उसको फ़ोन करता है। हम लोग ऐसी बिज़नेस करते थे, हम लोगों से मिलते थे उनको फ़ोन लगाते थे, फ़ोन लगाते थे और उनसे बात करते थे, हेलो सर, आए सर, कहाँ हैं, कैसे हैं। फिर उनसे हम पहले एक टाइमिंग लिया करते थे कि भाई आप जैसे हमें कल अगर किसी को प्लान दिखाना और मैंने आज कॉल किया, हेलो सोनू कैसा है, उसने बोला यार बहुत बढ़िया। तो हम उससे पूछते थे यार कल के डेट में क्या कर रहे हो। हम पहला क्वेश्चन हमारा यही होता था कि कल क्या कर रहे हो। अगर उसने बोला कि मैं मुंबई में हूं तो फिर उसको आगे कुछ बताने की जरूरत है नहीं, टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। आपने फोन मारा, उससे पूछना है सबसे पहले कि सर कल के डेट में क्या कर रहे हो, या भाई कल के डेट में क्या कर रहे हो, भाई साहब कल के डेट में क्या कर रहे हैं। उसने बोला कल फ्री है, तो कल क्या नौ से दस बजे का एक घंटे का टाइम आपका मिल सकता है क्या? उसने बोला यस मिल सकता है। तब आपको बात करना है कि एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है जिसकी जानकारी देने के लिए मैं सोच रहा था कि एक बार मिल कर बात करते हैं, तो क्या नौ से दस बजे आप फ्री रहेंगे? उसने बोला यस, तो ठीक है आज या कल जो जो भी टाइम आप देना चाहते हैं, इस समय हम नौ से दस बजे तक आपसे मिलेंगे और मिलते हैं। एक बहुत बढ़िया चीज है, है ना। वो जिज्ञासा बस आपसे कुछ पूछने की कोशिश करेगा। कई लोग ऐसे हैं जो मोबाइल पे ही आधा चीज बताने लगते हैं, आपको ये सब नहीं करना है ना। इनविटेशन में यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ, डोंट ऑन इनविटेशन, आपको क्या नहीं करना, कंपनी का नाम नहीं बताना, नेचर ऑफ वर्क नहीं बताना, मनी इन्वेस्टमेंट जैसा कुछ वर्ड नहीं बताना, कोई लालच देने लगता है भाई तू कल ही करोड़पति बन जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं बताना। जल्दीबाजी में किसी को नहीं बताना है। कोई पहुँचे हो, कोई बाहर निकल रहा है, हम फटाफट उसके यहाँ पहुँच के उसको इन्विटेशन देने लगता है, बस दो मिनट सुन लो यार, सुन लो, जल्दीबाजी में नहीं। रिक्वेस्ट नहीं करना है किसी से, प्लीज यार एक बार सुन ही लो, प्लीज भाई एक बार सुन ले यार, ऐसे रिक्वेस्ट आपको नहीं करना है। और अगर किसी ने आपके इनविटेशन में अगर किसी ने सुनने से मना कर दिया कि यार मुझे नहीं, इस इन चीजों में कोई इंटरेस्ट नहीं है, तो आपको वहाँ पे होपलेस भी नहीं होना है, आपको रॉयल एग्जिट करना है। याद समझो, अगर हमने किसी को कॉल किया, हमने किसी को इन्विटेशन किया और उस बंदे ने मेरी इन्विटेशन को एक्सेप्ट नहीं किया, उसने प्लान सुनने से अगर मना कर दिया, तो आप सोच के देखो आपका क्या गया।
आपका कुछ जाता है? आपका कुछ भी नहीं जाता है मेरे दोस्त, आपका कुछ भी नहीं जाता है। लॉस उसका है, क्योंकि जो इंसान हमारी बात सुनता है, जो इंसान हमारे साथ आता है, उस इंसान के एक जीवन में बदलाव आता है, उस इंसान को एक अपॉर्चुनिटी मिलता है, आपका कोई लॉस नहीं होता। इसलिए आपको ये पहले से ही नहीं सोचना है, प्री जज करके अपने माइंड में नहीं रखना है। तो यहाँ पे दो कैटेगरी की इन्विटेशन आपको करनी है। पहला तो डेली। अब डेली इन्विटेशन में जो लिस्ट आपने बनाया डेली निकालिए और कम से कम 20 से 25 कॉलिंग डेली करो। 20 से 25 कॉलिंग लोगों को डेली कीजिए। इससे फायदा क्या होगा कि जब आप डेली सुबह या अगले दिन शाम को मिला के 20 से 25 कॉलिंग करेंगे तो अगले दिन 5 से 10 लोग आपको अपॉइंटमेंट जरूर दे देंगे मिलने के लिए, जिससे मिलके आप प्लान कर सकते हैं, जिससे आपका मीटिंग फिक्स हो सकता है। लोग गलती क्या करते हैं, लोग लिस्ट बनाते नहीं हैं, और जब लिस्ट नहीं बनाते तो उनके पास कॉलिंग के लिए कहीं कोई प्रॉपर चीज होता ही नहीं है लिखा हुआ। लोग मोबाइल निकाले, दो चार याद आया फोन किए, हुआ तो हुआ, नहीं हुआ तो कोई बात नहीं। This is the unprofessional way. अगर आपको सही तरीके से बिजनेस करना है तो उस डायरी को डेली निकालना होता है और उस डायरी में से डेली निकाल के टिक लगा के आपको चार पांच छह सात, मैं बोलता हूं डेली लगभग 20 से 25 कॉलिंग करना होता है। जब 20 से 25 कॉलिंग हम डेली करेंगे, डेली 20 से 25 इन्विटेशन करेंगे, तो फिर सामने वाले में से 5 से 10 लोग हमारे को डेली का अपॉइंटमेंट दे देते हैं बिजनेस प्लान करने के लिए। जैसे आपका टाइमिंग फिक्स हुआ, फिर आप तैयार होके लोगों को प्लान दिखाने के लिए घर से बाहर निकल सकते हैं। कभी भी इन्विटेशन करते समय बिल्कुल जल्दीबाजी ना करें, जल्दी जल्दी में ना बताएं, और keep it short and simple, बहुत सिंपल रखें, इसको पूरा घुमाना नहीं है। ऐसा नहीं बताना जैसे वो सामने वाला बंदा ही कंफ्यूज हो जाए कि यार पता नहीं ये क्या बताने वाला है, क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है। कंफ्यूजन किसी को नहीं होना चाहिए। शॉर्ट एंड सिंपल जितना हो सके, डेली आदत बनाओ। और ये बात सिर्फ फ्रेशर के लिए नहीं है, मैं बोलता हूं ये आदत उन सारे लीडर्स के लिए है। ये बेसिक चीज है my dear friend. इस बेसिक चीज को अगर आप अपने डायरेक्ट सेलिंग के करियर में करेंगे, दुनिया की कोई ताकत आपके चेक को नहीं रोक सकता। लोग बेसिक करते नहीं, और ये बिल्कुल नंबर का गेम है। जितना नंबर ऑफ लिस्ट आपके पास होगा उतना नंबर ऑफ इनविटेशन होगा, और जितना नंबर ऑफ इनविटेशन होगा उतना नंबर ऑफ प्लान होगा, और जितना नंबर ऑफ प्लान होगा उतनी नंबर ऑफ फॉलोअप होगी, और जितना नंबर ऑफ फॉलोअप होगा उतनी अच्छी ज्वाइनिंग आएगी। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है डेली रेगुलर इनविटेशन करना। अब इनविटेशन में कुछ चीजें हैं जो आपको समझने की जरूरत है। यहां लिखा हुआ इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप क्या कह रहे हैं, फर्क इससे पड़ता है कि आप कैसे कह रहे हैं। मेरे दोस्त, आप क्या बोल के लोगों को इनवाइट करते हैं इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जब भी लोगों को आप कॉलिंग कीजिए तो कॉलिंग करते समय आपको एक कॉन्फिडेंस के साथ बात करना है।
आपका कॉन्फिडेंस मार्केट के अंदर दिखाई देना चाहिए कि आप किस कॉन्फिडेंस के साथ लोगों से डिस्कस कर रहे हैं, लोगों से आप बात कर रहे हैं, क्या बोल रहे हैं कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जो भी बोलना है आपको फुली कॉन्फिडेंस में बात करना है, फुली कॉन्फिडेंस के साथ आपको लोगों से डिस्कस करना है, कॉन्फिडेंस के साथ। दूसरा, बुलाते रहिए, डायमंड मिल जाएँगे। आपको ये नहीं सोचना है कि कौन आएगा कौन नहीं आएगा, आपका काम है लोगों को प्लान देना। अब आप सोचो, सिंपल सा चीज सोचो, अगर बिना पैर का इंसान किसी शूज के शोरूम में जाता है तो क्या शोरूम वाला उसको शूज दिखाएगा, नहीं दिखाएगा? बिजनेसमैन का काम ये सोचना नहीं है कि कौन मेरा यूजर बनेगा, कौन हमारे साथ आएगा, कौन मेरा प्रोडक्ट खरीदेगा नहीं खरीदेगा। एक बिजनेसमैन का काम है लोगों को अपने प्लान तक, अपने शॉप तक बुलाते रहना, इनविटेशन करते रहना। जितने ज्यादा से ज्यादा नंबर ऑफ इनविटेशन वो करेगा, उतने ज्यादा से ज्यादा नंबर ऑफ गेस्ट उसके साथ आएँगे और उसका बिजनेस उतना अच्छा आएगा। इनविटेशन कार्ड अगर आपके सेमिनार में होता है तो आप कोशिश कीजिए कि आप अपने लोगों को, अपने गेस्ट को इनविटेशन कार्ड के साथ आप इनवाइट करके उनको बुलाएँ। इनविटेशन कार्ड देके बिल्कुल इज्जत के साथ उनको बुलाए। सेमिनार संडे के दिन अगर आपका सेमिनार होता है तो फ्राइडे की ट्रेनिंग के बाद सैटरडे के दिन आपको पूरी दिन समय देना चाहिए कि आप एक एक करके आप एक लिस्ट बनाइए कि आज कल के डेट में मैं कितने लोगों को बुलाना चाहता हूं। फिर सपोज आपने पचास लोगों का लिस्ट बनाया, फिर सबसे बात करके, और बात न कर पाए तो आप कोशिश कीजिए कि सबके घर जाके इनविटेशन कार्ड यूज करके आप उनको संडे के सेमिनार के लिए लोगों को बुलाइए। ऐसे आपके ज्यादा से ज्यादा लोग उस प्लान को देखने के लिए आएँगे और जितना ज्यादा आप इनविटेशन, जितना ज्यादा आप कॉलिंग करेंगे मेरे दोस्त, उतना ज्यादा से ज्यादा लोग आपके नेक्स्ट डे प्लान के लिए एग्री होंगे। लोग कॉलिंग कम करते हैं इसलिए नेक्स्ट डे का प्लान नहीं होता। फिर जब नंबर ऑफ प्लान नहीं होते, प्लान का कोई टाइमिंग नहीं होता, तो लोग आराम से उठते ग्यारह बारह बजे हैं और ग्यारह बारह बजे उठते हैं, ग्राउंड में निकलते हैं, दो घंटा के अंदर फिर वापस आ जाते हैं क्योंकि प्लान ही नहीं होता। तो प्लान होगा कहाँ से? फिर अपलाइन पूछता है क्या किया सर, आज एक भी प्लान नहीं हुआ। बोला क्यों नहीं हुआ? तो सर मैंने एक बंदे को फोन किया था, उसने मना कर दिया। तेरे मेरे भाई दस को क्यों नहीं फोन किया, तूने बीस को क्यों नहीं फोन किया? क्योंकि आपके पास काम करने का ना कोई प्रोफेशनल वे नहीं है, प्रोफेशनल तरीका नहीं। प्रोफेशनल तरीका ये है जो अभी मैं आपको बता रहा हूं, डेली रेगुलर आदत बनाइए दस से बीस कॉलिंग करने का। दस से बीस आप कॉलिंग करेंगे तो ऑटोमेटिकली कस्टमर आपके पास आ जाएँगे। एक बहुत आम प्रॉब्लम लोगों की होती है, लोगों के अंदर एक डर होता है कि जब मैं लोगों को फोन करूँगा लोग मना ना कर दे। तो जो रिजेक्शन है, ये जो रिजेक्शन का जो डर है लोगों के अंदर, the fear of rejection, ये बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको फोन ही नहीं करने देता। मुझे आप बताओ, इस दुनिया के किस धंधे में रिजेक्शन नहीं होता? हर धंधे में होता है मेरे दोस्त, हर धंधे के अंदर, हर बिजनेस में रिजेक्शन होता है। कई बार आप किसी मोबाइल को लेने के लिए जाते हैं और लास्ट टाइम को उसके फीचर्स देखने के बाद आपको मोबाइल पसंद नहीं आता, आप उसको रिजेक्ट कर देते हैं। कई बार ऐसा होता है कि आप किसी कपड़े के शोरूम में जाते हैं और आपको कपड़ा देखने के बाद भी पसंद आता है, लेकिन लास्ट में प्राइस को लेके जब आप लोगों के बीच में अच्छे से उसका वैल्यूएबल प्राइस आपको नहीं समझ में आता है तो आप उस चीज को रिजेक्ट करते हैं। तो जब आप जब आप किसी भी सेल्स को करने से पहले रिजेक्शन कर सकते हैं तो मेरे दोस्त ये सोचिए कि हम भी सेल्स इंडस्ट्री के अंदर हैं तो सेल्स के अंदर, बिज़नेस के अंदर आपको भी रिजेक्शन ज़रूर मिलेगा। आप कोई फोर व्हीलर गाड़ी खरीदने जाता है, दो बार तीन बार जाता है और उसको अच्छा लगता है, पसंद होता है, लेकिन लास्ट टाइम ऐसा आता है कि उसको कोई और दूसरी कंपनी का गाड़ी पसंद आ जाता है तो उसको छोड़ के दूसरे जगह चला जाता है। हर प्रोफेशन के अंदर रिजेक्शन है। इसीलिए आपको ये नहीं सोचना है कि जब मैं किसी को कॉल करूँगा, जब मैं किसी को फ़ोन से बात करूँगा तो फ़ोन से बात करने के बाद मुझे सामने वाला क्या रिस्पॉन्स करेगा। यहाँ बोला जाता है सबसे बड़ा है रोग कि क्या कहेंगे लोग। कोई कुछ नहीं बोलता, लेकिन हम में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो फ़ोन उठाने से पहले ये डर लगा लगा के बैठे हुए हैं कि अगर मैं किसी को फ़ोन करूँगा तो सामने वाला फ़ोन पे क्या रिप्लाई देगा। इस बात से आप डर रहे हैं। अरे भाई फ़ोन से बाहर तो कोई नहीं निकल जाएगा, या ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपको क्या बोल सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपको ना बोल सकते हैं। तो अगर किसी ने बोला नहीं यार मुझे नहीं समझना, ओके कोई बात नहीं सर, कोई बात नहीं, कभी और बातचीत करेंगे, आराम से रॉयल एग्जिट देते हो आप फोन रख दो, फिर नेक्स्ट कॉल लगाओ। तो ये जो डेली इनविटेशन का जो सिस्टम है मेरे दोस्त, ये डेली इनविटेशन का सिस्टम आपको अप्लाई करना पड़ेगा डेली रेगुलर। आप अगले दिन जितना प्लान करना चाहते हैं उसके टेन टाइम्स लोगों को इन्वाइट कीजिए ऑटोमेटिकली, बार बार इनवाइट कीजिए। एक बार इनविटेशन के बाद उसने एक्सेप्ट नहीं किया तो उससे पूछ लो कि फिर कब मिला जा सकता है, कब रहेंगे आप, उसने ये टाइमिंग बताया, फिर उस दिन प्रॉपर आप कॉल करो। हाँ हरी भाई नमस्कार, कैसे हैं? बोला बहुत बढ़िया। तो यार हमने बात किया था पिछले बार और आपने बोला था कि नहीं संडे को जरूर मिलेंगे, तो यार इस संडे को आप ये बताइए क्या नौ बजे आप फ्री हैं क्या? बोला नहीं यार नौ बजे तो नहीं, मैं दस बजे फ्री हूँ। ठीक है दोस्त ओके, दस बजे एग्जैक्ट आप टाइम रखना, हम लोग मिलेंगे दस बजे, मैं मिलूँगा आपसे और मिलकर हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है मैं दस बजे का आपका टाइमिंग बुक करता हूँ, मैं टाइमिंग आपका सेट करता हूँ, दस बजे हम लोग आते हैं। इस तरीके से ज्यादा से ज्यादा कॉलिंग करके हम ज्यादा से ज्यादा लोगों का जो नेक्स्ट अपॉइंटमेंट है बिजनेस को लेके, इसको हम लोग सेट कर सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। जब हम इन्विटेशन करेंगे लोग हमसे मिलने के लिए एग्री हो जाते हैं। अब ज्यादा से ज्यादा इन्विटेशन करेंगे तो हर दिन का प्लान आपका सेट होगा। आज तो मैक्सिमम डायरेक्ट सेलर ऐसे हैं जिनका डेली का प्लान ही सेट नहीं हो रहा है। अब प्लान सेट नहीं है तो घर से बाहर नहीं निकलते। बहुत सारे ऐसे सीनियर लीडर हैं, बहुत सारे ऐसे सीनियर लीडर हैं जो घर से बाहर नहीं निकलते। मैं चाहता हूं कि जितने भी लोग यहाँ पे मुझे देख रहे हैं वो कमेंट करके बताएँ आप में से कितने ऐसे लोग हैं जो डेली का चार से पांच प्लान कर देते हैं रेगुलर डेली। कितने ऐसे लोग हैं जो डेली का चार से पांच प्लान कर देते हैं? आप लोग कमेंट करके बताइए। नहीं कर पाते हैं तो बोलिए सर नहीं कर पाता, या पांच से कम करते हैं तो वो भी लिख दीजिए आप कमेंट बॉक्स में, और तीन चार करते हैं तो वो भी लिखिए, और पांच से ज्यादा जितने लोग करते हैं वो लोग भी कमेंट करके बताइए। मैं बोल सकता हूं आपके कमेंट को देखते हुए बहुत कम ऐसे लोग हैं, बहुत कम ऐसे लोग हैं, बहुत कम ऐसे लोग हैं, है ना। अब इनविटेशन का ना एक टेक्निक होता है, जैसे अभी किसी ने पूछा है कि सर अस्पताल में काम करते हुए अनजान लोगों को कैसे बुलाएं। सबसे आसान है अनजान लोगों को इनवाइट करने का सबसे आसान तरीका है बस जुबान खोलना, बोलना। अरे भाई आप इंसान हो और सामने वाला शख्स भी इंसान है, इंसान हो के अगर इंसान से बात नहीं कर सकता तो फिर क्या कर सकता है, सोचिए। दोस्तों जब आ, मैं वाराणसी के अंदर आया था तो वहां मेरा जानने वाला कोई भी नहीं था, मैं किसी को नहीं जानता था।
तो हमने टोटल लोगों को ग्राउंड में बातचीत करके, फेसबुक से, सोशल मीडिया से बातचीत करके हमने पूरा नेटवर्क खड़ा किया। हम लोग घूमने भी निकलते थे और हमारे तीन फीट के दायरे में कोई भी इंसान मिलता था तो हम उससे दोस्ती करते थे, उस, उसको एकदम प्रोस्पेक्टिंग ज़रूर किया करते थे, हम उससे बातचीत करते थे। हाय सर, हेलो सर, कोई एक पॉइंट खोजते जिस पॉइंट पे हम लोग बातचीत किया करते थे और बातचीत करने के बाद फिर हम अपने बारे में बता देते थे। कोई भी बंदा बगल में सौ जैसे किसी ने बताया सर अस्पताल में, तो आप अस्पताल में बैठे हैं तो अगल बगल में भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आते रहते हैं, आप उनसे बात कीजिए। हेलो सर, हाय सर, आ, क्या दिखाने के लिए आए हैं? उसने बोला यार फलाना डॉक्टर के पास दिखाने हो, तो क्या प्रॉब्लम है? अच्छा अच्छा अच्छा, तो क्या शुभ नाम हुआ आपका? मेरा नाम अमित दुबे हुआ, आपका शुभ नाम? उसने अपना नाम बताया। क्या करते हैं आप? उसने बताया ये काम करते हैं। चलिए बहुत बढ़िया। आ, मेरा भी एक बहुत अच्छा काम है, हम लोग हेल्थ से रिलेटेड एक बहुत अच्छा काम करते हैं और जहाँ पे इस काम के साथ साथ पार्ट टाइम में बहुत अच्छी अर्निंग भी की जा सकती है। तो आप क्या करते हैं? उसने बताइए। तो भाई साहब अगर इस काम को करते हुए पार्ट टाइम में कुछ और एक्स्ट्रा पैसा कमाने का मौका मिल जाए तो कैसा रहेगा? उसने बोला कि बहुत बढ़िया रहेगा। तो आप एक काम कीजिए, आप मेरा नंबर ले लीजिए, अभी तो हम थोड़ा बिजी हैं और जब भी अपने पास टाइम मिलेगा नेक्स्ट टाइम में हम लोग आपसे मिल लेंगे और एक बार मिल के देखते हैं, अगर आपको समझ में आता है तो बहुत अच्छा चीज, नहीं समझ में आता है तो कोई बात नहीं, है ना। आपने उसका नंबर लेना है, उसको अपना नंबर दे देना है, एक टाइम सेट कर लेना है, हो गया काम। ऐसे होता है इन्विटेशन। ज्यादा से ज्यादा लोगों को करो। हम क्या करते हैं, हम अनजान लोगों से डेली मिलते तो हैं, लेकिन हम इस डर से किसी को नहीं बुलाते हैं, हम इस डर से किसी से बातचीत नहीं करते हैं कि सामने वाला मुझे मना ना कर दे। The fear of rejection मेरे दोस्त सबसे बड़ा है रोग कि क्या कहेंगे लोग। कोई अगर आपको रिजेक्ट कर देता है तो क्या हो जाएगा। आज लोगों ने हमें भी रिजेक्ट किया, हम भी बहुत सारे लोगों से बातचीत करते थे तो कई लोग बोल देते अच्छा वो एमएलएम है क्या, नेटवर्किंग है क्या, यार मुझे नहीं करना। सपोज उसने ऐसा कह के हमें रिजेक्ट कर दिया तो आप मुझे बताओ हमारा क्या लॉस हुआ? एक परसेंट का कोई लॉस हुआ क्या? कोई लॉस नहीं है मेरे दोस्त। उसने मना किया, अगर उसने मना किया तो हम नेक्स्ट किसी इंसान को इनवाइट करेंगे। ये तो नंबर का बिजनेस है, नंबर का बिजनेस है। जितना ज्यादा से ज्यादा इनविटेशन आप करेंगे उतना ज्यादा से ज्यादा लोग आपको एक्सेप्ट करेंगे। आज बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ऐसे शहर में बिजनेस कर रहे होंगे जिस शहर में आपको जानने वाला कोई नहीं है। आप कमेंट करके बताइए कितने ऐसे लोग हैं जो यहाँ पे मुझे देख रहे हैं जो एक ऐसे शहर से बिलोंग करते हैं जिस शहर में आपका जाने पहचानने वाला कोई नहीं है। मैं आज आपको बताऊंगा कि उस शहर में भी आप बहुत अच्छा बिजनेस कर सकते हैं। कुछ नहीं करना, जब भी आप घर से बाहर निकलते हैं, आप किसी चौराहे पे या किसी तिराहे पे, आप किसी ऐसे जगह पे आप खड़े हो जाएंगे जहां पे लोग आते जाते हैं, तो जो भी लोग आते जाते हैं आपके तीन फीट के दायरे के अंदर, आपको उनसे बातचीत करना है, बातचीत करना है। आज के डेट में हाय हेलो करने से मेरे दोस्त ऐसा नहीं कि कोई आपको पीछा करेगा या कोई आपको गलत नजर से देखा। आपको कोशिश करनी है लोगों से बातचीत करने की। जब आप बातचीत करेंगे ना, ये मेन जुबान खोलने का है। एक बार अगर जुबान खुला एक बार अगर आपकी ज़ुबान खुल जाती है तो फिर बाद में ऑटोमेटिकली आपके लिए जो काम है ना, वो धीरे धीरे आसान होने लगता है। ये बस शुरुआत की जो झिझक है, ये शुरुआत की झिझक को निकालने का है बस, और कुछ भी नहीं है। तो कोशिश करना है कि अगल बगल में जितने सारे लोग हैं, आप उन सारे लोगों से बातचीत करना शुरू कर दीजिए। हाय सर, हेलो सर। ज़रूरी नहीं है कि हम शुरू में बिज़नेस प्लान के लिए, प्रपोजल के लिए लोगों को इनवाइट करें। सबसे पहले आप फ्रेंडशिप कर सकते हैं, आप कहीं रेलवे से ट्रेवल कर सकते हैं। रेलवे से जब आप ट्रेवल कर रहे हैं, आपके अगल बगल में बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं, आप उनसे हाय हेलो, कहाँ जाएँगे, क्या नाम हुआ, मेरा नाम हुआ, अपने बारे में बताइए, उसके बारे में जानिए, है ना, और उसके बारे में जान के फिर एक थोड़ी सी फ्रेंडशिप कीजिए और उसके बाद उसका नंबर ले लीजिए। नंबर करके एक दो दिन आपको ऐसे ही फोन करना है कि हेलो भाई साहब कैसे हैं, बोला बहुत बढ़िया, और क्या चल रहा है, बहुत बढ़िया, जॉब चल रहा है, अच्छा भाई साहब क्या करते हैं आप, उस दिन ज्यादा बातचीत हो नहीं पाई थी तो बस ऐसे ही मैं पूछ रहा था, बोला ये काम करते हैं, अच्छा अच्छा बहुत बढ़िया, तो भाई साहब इस काम को करते हुए अगर पार्ट टाइम में कुछ और करने का मौका मिले तो कैसा रहेगा, बोला बहुत बढ़िया जी क्या बात है। तो बोला भाई साहब एक बहुत अच्छा बिजनेस है हमारे पास, जहाँ पे आप जिस काम को कर रहे हैं उस काम को करते हुए भी पार्ट टाइम में बहुत अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। क्या काम है? तो जी हमारा हेल्थ से रिलेटेड है, हम लोग हेल्थ अवेयरनेस प्रोग्राम करते हैं। एक बार आप समय निकालिए, तो समय निकाल के हम लोग डिस्कस करते हैं, अगर आपको अच्छा लगा तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं लगा तो कोई बात नहीं, आप एक बार देखिए। आपको करने के लिए किसी को इन्विटेशन नहीं देना होता है, आपको देखने के लिए इन्विटेशन देना होता है। आप सोचिए जब आप किसी दुकानदार के पास जाते हैं दुकान में, वो नहीं बोलता ये खरीद लो, बोला सर ये देखो, ये देखो, पसंद आए तो बताना, ये देखो सर, ये प्रोडक्ट देखो सर, ये देखो सर, ये प्रोडक्ट देखो, पसंद आए तो बताना। वैसे हमारा भी जो बिजनेस प्लान होता है, जो इन्विटेशन आप करते हैं, इसलिए नहीं वो बताना कि वो बंदा ज्वाइन करेगा, आपको इसलिए बताना है कि वो कम से कम एटलीस्ट देखेगा, है ना, देखने के लिए इन्विटेशन करना है। तो ज्यादा number of, maximum number of invitation आपकी ग्राउंड के अंदर होनी चाहिए। जब मैक्सिमम नंबर ऑफ इन्विटेशन आपकी ग्राउंड में होगी my dear friend, तो आप देखना फिर मैक्सिमम लोग आपको फिर आगे प्लान के लिए एग्री करेंगे। फिर डेली आज जो आप घर में बैठे रहते हैं वो डेली का आपका शेड्यूल बनना शुरू हो जाएगा। जैसे अभी आपके साथ नया टारगेट आया हुआ है मेरे दोस्त, अब नए टारगेट को अगर आपको अचीव करना है तो नए टारगेट को अचीव करने के लिए बहुत आसान रास्ता है। चौदह सौ एसपी पे अभी हमारे साथ मनाली का ट्रिप आया हुआ है, तो बहुत आसान है। चौदह सौ एसपी मतलब चौदह दुनिया अट्ठाईस लोगों को हंड्रेड एसपी से अपने साथ लाना है, तो कुछ नहीं करना, 280 लोगों का लिस्ट बनाइए और उन सारे लोगों को लिस्ट बना के तीन महीने के अंदर 280 लोगों का अगर आप इनवाइट कर देते हैं तो उसमें से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आपके प्लान को देखने के लिए एग्री होंगे और 100% आपकी ज्वाइनिंग आ जाएगी। अब बताओ लिस्ट बनाया जा सकता है, नहीं बनाया जा सकता है, है ना। 280 लोग जिनकी आप लिस्ट बनाते हैं उन लोगों को कॉल किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता है। घर जाके इनविटेशन किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता है। ये नहीं सोचना कौन प्लान देखेगा नहीं देखेगा, केवल इनविटेशन करना। एक डाटा बताता है कि जब आप सौ लोगों को इस बिज़नेस को दिखाने के लिए बुलाते हैं तो उसमें से नब्बे लोग ज़्यादा से ज़्यादा, मैं एकदम मैक्सिमम एक्सट्रीम रेशियो में बता रहा हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा नब्बे लोग आपको मना कर सकते हैं। लेकिन फिर भी एक नॉर्मल सेल्स रेशियो के अनुसार भी दस लोग आपके कॉन्सेप्ट को ज़रूर देखेंगे और अगर दस लोग आपके कॉन्सेप्ट को देखते हैं, उसमें से एक इंसान आपके साथ ज्वाइन ज़रूर होता है। और एक लोग अगर आपके साथ ज्वाइन होते हैं, एक लोग अगर आपके प्रोडक्ट खरीदते हैं हंड्रेड एसपी से तो लगभग आपकी इनकम एक हज़ार रुपए की आती है। यानी सौ लोगों की लिस्ट बना के फ़ोन करने से एक हज़ार रुपए आए तो आप मुझे बताओ एक लोगों का लिस्ट बना के फ़ोन करने से कितना रुपए है? दस रुपए की इनकम लगभग आ रही है, नहीं आ रही? यानी अगर किसी का नाम लिख के उसको फ़ोन केवल कर देते हैं, सामने वाला यस बोले या ना बोले, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो यस बोले या ना बोले, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आपने उसको केवल कॉल कर दिया तो एक एवरेज दस रुपए की इनकम आती है। अब लोग बोलते हैं, सर, कि ना बोल दिया तो फिर कैसे इनकम आएगी? क्योंकि जब तक वो नाइन्टी लोग आपको ना नहीं बोलते तो जो दस लोग आपके प्रोडक्ट को लेने वाले हैं या आपको ज्वाइन करने वाले हैं, उन दस लोगों तक आप पहुँच नहीं सकते। तो दस लोगों तक पहुँचे, इसलिए नब्बे लोगों का ना बुलवाना बहुत ज़रूरी है। इसलिए बहुत ज़रूरी है, लेकिन वो नब्बे ना बोल, नहीं बोलते तो दस हंड्रेड, दस लोग हाँ तक आप नहीं पहुँच सकते हैं। दिक्कत क्या है कि हमें नहीं पता कि कौन हाँ बोलेगा और कौन ना बोलेगा, ये किसी को नहीं पता। It's the probability, यहाँ किसी को नहीं पता। हो सकता है किसी को शुरुआत के दस लोग ही हाँ बोल दे, या हो सकता है किसी को दस लोग ना बोले, उसके बाद आगे के दस लोग हाँ बोले। ऐसा हो सकता है किसी को पचास लोग रिजेक्ट कर दिए, उस, उसके बाद एक एक लोग एक्सेप्ट करें, या किसी का ऐसा हो सकता है दस में से एक, फिर दस में से एक, फिर दस में से एक हाँ बोले। लेकिन पूरा डाटा अगर हम देखेंगे तो जब हम सौ लोगों का लिस्ट बना के फ़ोन से इनविटेशन करके उनको प्लान के लिए बुलाते हैं तो दस लोग प्लान के लिए एग्री हो जाते हैं और एक बंदा ज्वाइन होता है, आपकी इनकम आती है। यानी पर इनविटेशन से आपको दस रुपए की इनकम आई। तो आप सच बताओ, अगर आपका टारगेट है कि मुझे डेली हज़ार रुपए कमाना है तो डेली सौ कॉल करना चाहिए। कर सकते हैं? कितने लोग कर सकते हैं? आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कितने लोग कर सकते हैं। कि डेली का अगर एक हज़ार रुपए की अगर आपको इनकम लेना है तो मेरे दोस्त आपको कुछ भी नहीं करना, डेली के एक हज़ार लोग की इनकम लेने के लिए आपको कुछ नहीं करना, डेली सौ लोगों को कॉल करना है, डेली हंड्रेड कॉलिंग आपको करना है। कितने लोग कर सकते हैं आप मुझे कमेंट करके बताइए। बहुत ही सिंपल है। कोई टारगेट बनाता है सर मुझे दस हज़ार रुपए पर वीक की इनकम लेनी है, तो आप उतना नंबर ऑफ़ अपने और अपनी टीम के साथ उतना नंबर ऑफ़ लगभग कॉलिंग की प्लानिंग करें। लोग बोलते हैं सर इतने लोग कहाँ से हैं, इतने लोग मार्केट में पड़े हुए हैं, सोशल मीडिया के ऊपर पड़े हुए हैं। आप इन्विटेशन तो करो, लोग करते नहीं और लिख के करोगे, डायरी को थोड़ा सा कलरफुल बनाओगे पेन स्याही से तो ज़्यादा अच्छा होगा। लोग एक मोबाइल लेके बैठ जाते हैं, बोलते हैं बस यार बस इसी मोबाइल से हमारा बिज़नेस हो जाना चाहिए। कभी नहीं हो सकता मेरे दोस्त, केवल एक मोबाइल लेके बैठ जाने से आपका बिज़नेस बहुत बड़ा कभी नहीं हो सकता। इसके लिए आपको मार्केट में निकलना पड़ेगा, लोगों से मिलना पड़ेगा और अपनी ज़ुबान खोलनी पड़ेगी।
इस तरीके से आपको इन्विटेशन करना है। जब आप इन्विटेशन करेंगे, फिर अगला काम आपको जो करना होता है, वो करना होता है सो द प्लान. ये बहुत ज़रूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। जब हमने इन्विटेशन किया, सामने वाला बंदा हमारा प्लान देखने के लिए एग्री हो गया तो अगला स्टेप क्या है? सो द प्लान लोगों को प्लान दिखाइए। लोगों को प्लान दिखाना है। प्लान दिखाने में दो तरह का प्लान हमारे यहाँ होता है, एक होता है वेन्यू प्लान और एक होता है one by one plan. Venue plan में कुछ भी नहीं है, जब आप इनविटेशन करते हैं तो आप अपने वेन्यू का एड्रेस बताते हैं कि किस जगह पे कितने बजे आना है है ना? आपको कुछ नहीं करना, उस दिन तैयार होके एक बार सुबह सुबह जितने लोग आपके वेन्यू में आने के लिए एग्री हुए हैं, उन सारे लोगों को सुबह सुबह एक बार कॉलिंग ज़रूर करके अपनी कंफर्मेशन ले लेना, clear at the night confirmation ज़रूर ले लेना कि सर आप कल के सेमिनार में आने वाले हैं ना। तो कई बार ऐसा होगा कि आपके साथ बीस लोगों ने एग्री किया था कि कल के सेमिनार में आएँगे तो दो चार लोग इधर उधर हो सकते हैं। तो ये आपको पता होगा कि हाँ पंद्रह लोग मेरे कंफर्म हैं। आज लोग सेमिनार के अंदर पहुँच तो जाते हैं अपने अपने सेंटर पे, लेकिन ये कंफर्मेशन किसी के पास नहीं होता। लोग टारगेट बना के ऐसे काम ही नहीं करते। लोगों के पास ये नहीं पता होता कि मेरे दस लोग आएँगे तो आएँगे, जितने आए लोग उसी को एक्सेप्ट कर लेते हैं। ये प्रोफेशनल वे नहीं होता मेरे दोस्त। आप कॉर्पोरेट सेक्टर जैसा अगर इस बिज़नेस को करना चाहते हैं तो आपके पास एक क्लियर कट आपके पूरे वीक के प्लान की जो है ना वो कैलकुलेशन होना चाहिए। तो सेमिनार प्लान के अंदर सुबह सुबह आपको कॉल करके कंफर्मेशन करना है। कुछ बातों को बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। सबसे पहला ड्रेस कोड। जब भी आप प्लान दिखाने के लिए जाइए तो आपका ड्रेस कोड बहुत अच्छा होना ज़रूरी है। ड्रेस कोड मतलब एक डायरेक्ट सेलर के लिए एक formal shirt, formal pant, formal tie, formal shoes. You should look like a businessman. दोस्तों मैं ये नहीं बोलता कि मतलब आपको दिखावा करने की ज़रूरत है, बट ड्रेस कोड का बहुत बड़ा फ़र्क होता है, बहुत फ़र्क पड़ता है ड्रेस कोड से। आप एक सत्तर करोड़ की बिज़नेस अपॉर्चुनिटी किसी को दिखाने वाले हैं, आप किसी को ये प्रपोजल देते हैं कि अगर आप हमारे साथ आते हैं तो आपकी ज़िंदगी में बहुत बड़ा बदलाव आएगा, तो आप ये समझिए लोग इस प्रपोजल देने वाले इंसान को सबसे पहले देखते हैं। याद रखना, जब भी आप किसी को कॉन्सेप्ट बताते हैं, आप किसी को प्लान देते हैं, कोई भी इंसान ना Asclepius Wellness को देखता है, ना आपकी कंपनी को देखता है, ना प्रोडक्ट देखता है, ना पे आउट देता है। सबसे पहला चीज़ जो वो देखता है, वो देखता है आपको। वो इंसान अगर पेमेंट दे रहा है, पैसा दे रहा है, प्रोडक्ट देखो, प्रोडक्ट की रिज़ल्ट कब पता चलेगा उसको? जब वो खाएगा, यानी एक महीना डेढ़ महीना बाद। प्लान की ताकत उसको कब पता चलेगा? जब उसके चेक आएँगे, जब उसकी इनकम आएगी। लेकिन फिर भी वो बिलीव के ऊपर करता है, तो पहला चीज़ वो बिलीव करता है आपके ऊपर। तो मेरे दोस्त, उस बिलीव को करवाने के लिए सबसे पहले आपका ड्रेस कोड बहुत अच्छा होना बहुत ज़रूरी है। इसलिए ड्रेस कोड बनवाइए। कई ऐसे लोग हैं के मार्केट में चले जाते हैं, बिना ड्रेस कोड के अगर आप मार्केट में जा रहे हैं तो I am sorry to say कि आप अपने प्रोस्पेक्ट का मर्डर कर रहे हैं, आप उनके विश्वासों का दमन कर रहे हैं। आज जो आप सोशल मीडिया के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर ये जो बहुत सारे मीम्स आप देखते हैं, बहुत सारे ऐसे लड़के हैं जो मज़ाक उड़ाते हैं नेटवर्करों का, वो मेरे दोस्त इसलिए उड़ाते हैं क्योंकि यहाँ पे प्रोफेशनल लोगों की कमी है। लोग अनप्रोफेशनल तरीके से डायरेक्ट सेलिंग कर रहे होते हैं, इसलिए ये मज़ाक उड़ाया जाता है। सही डायरेक्ट सेलर, सही नेटवर्कर।
जो अच्छे तरीके से इस बिज़नेस को करता है, वो कभी भी जैसे तैसे करेगा ही नहीं। एक perfect dress code dress code का मतलब नहीं है कि आप लाखों रुपए का कपड़ा पहने, ड्रेस कोड का ये मतलब है कि आपका कपड़ा साफ़ सुथरा होना चाहिए और फॉर्मल होना चाहिए, formal shirt, formal pant, formal shoes, tie लगी होनी चाहिए, आपके बाल बिल्कुल झड़े होने चाहिए, दाढ़ी वगैरह अगर आप रखे हैं तो बिल्कुल अच्छे से सेट होने चाहिए। मतलब जब आप किसी के सामने जाओ तो आपको देखने के बाद जो पहला इंप्रेशन सामने वाले का होना चाहिए ना, वो इंप्रेशन ऐसा होना चाहिए कि yes he is the right person to join, ऐसा महसूस होना चाहिए। आप कभी भी ग्राउंड में किसी को प्लान दिखाने के लिए निकले या आप सेमिनार में किसी को प्लान बताने के लिए जा रहे हैं, किसी को प्लान दिखाने के लिए इनवाइट किए हैं, तो जाने से पहले एक बार आईने में अपने आप को ऊपर से नीचे तक देख के ज़रूर जाएँ और एक क्वेश्चन पूछे कि क्या आज मैं एक ऐसा पर्सनालिटी दिख रहा हूँ एटलीस्ट, क्योंकि पहला नजर आपको देखेगा और आपके अंदर क्या क्वालिटी है, आपके जुबान से कितना अच्छा प्लान देना जानते हैं, क्या माहौल बने, तो बात की बात है, लेकिन सबसे पहले जो आपका प्रोस्पेक्ट है, जो आपका गेस्ट है, वो सबसे पहले आपको देखता है। इसलिए पहले अपने आप को आईने में देख के एक सवाल अपने आप से पूछो कि क्या आज मैं ऐसा लग रहा हूं कि कोई इंसान बिलीव करके मेरे साथ अपनी करियर लगा सकता है। मेरे दोस्त, जिस दिन आपकी जवाब यस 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 आने लगेगी, उस दिन आप मार्केट में जाना शुरू करना। मैं गारंटी बता रहा हूं, जो भी इंसान आपके साथ आएगा ना, वो इंसान धमाकेदार तरीके से काम करेगा। लोग ड्रेस कोड बनाते नहीं, डायलॉग के दम पे लोगों को ले आते हैं और ऐसे लोगों का मर्डर कर देते हैं। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है ड्रेस कोड। दूसरा चीज, टाइम पंक्चुअलिटी बहुत जरूरी है। आप जिस भी इंसान को, चाहे सेमिनार में, चाहे आप वन बाई वन प्लान में, आप जो टाइमिंग देते हैं उस टाइमिंग से पहले आप लोगों के पास जरूर पहुंचिए। सेमिनार के अंदर अगर आप सेमिनार कर रहे हैं, अगर आपने 11 बजे का टाइम दिया है तो आपको 11 बजे से 15 मिनट पहले हॉल में मौजूद होना चाहिए। आज मैं कई ऐसे लोगों को देखता हूं, उनके गेस्ट लाके वेट कर रहे हैं और वो आराम से ठाट से तैयार होके आ रहे हैं। This is the non professional work, ये अनप्रोफेशनल लोगों की निशानी है। अगर आपको अच्छे से प्रोफेशनल बिजनेस करना है my dear friend, तो आपको टाइम का, समय का बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। अगला चीज, डिसिप्लिन बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आप सेमिनार के अंदर आ जाते हैं तो प्रॉपर डिसिप्लिन को मेंटेन करें। अगर आपके पास चेयर है तो प्रॉपर बैठे, सेमिनार के माहौल को आप बनाएं, सेमिनार जैसा चल रहा है उसके माहौल के साथ आप बने रहें, बीच में उठ के ना जाएं, बीच में फालतू का शोरगुल ना करें, अपने आप को शाबाशी देने के लिए कुछ ऐसी हरकत ना करें जो अनडिसिप्लिनरी होना चाहिए, क्योंकि ये बिजनेस ग्रुप का है और एक किसी भी ग्रुप के साथ कोई भी इंसान अपनी करियर तब लगाएगा जब वो ग्रुप की पहली क्वालिटी डिसिप्लिन उसके अंदर दिखाई देती है। बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला, आप अपनी टेस्टिमनी जरूर बताइए कि आपने कितने दिन पहले इस बिजनेस को शुरू किया और उस बिजनेस से आपके पास अभी तक क्या अचीवमेंट आई हुई है। आप ये टेस्टिमनी लोगों को जरूर बताइए। इस तरीके से प्लान की प्रिपरेशन होती है। प्लान दिखाना भी एक टेक्निक है।
जिसमें तीन पार्ट में मैं बोलता हूँ प्लान चलता है। सबसे पहला होता है प्री प्लान, प्लान दिखाने से पहले, दूसरा प्लान दिखाते समय और तीसरा प्लान दिखाने के बाद। ये तीन पार्ट के अंदर कोई इंसान डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री के अंदर जो प्लान है ना, उससे ज्यादा के गुजरता है। प्री प्लान का मतलब होता है इनविटेशन। आप प्लान देखने से पहले लोगों का टाइमिंग फिक्स करें, जो माहौल है उसको फिक्स करें, वेन्यू फिक्स करें। प्लान के समय आप माहौल को सही करें, या जो आप प्लान शुरू करने से पहले थोड़ी देर पहले जो आप बात करते हैं उस बात को आपको कैसे कंट्रोल करना है, इस बात पे भी बहुत ज्यादा ध्यान दें। और दोस्तों प्लान कैसे दिखाना है ये मैं आज नहीं बताऊंगा, क्योंकि प्लान कैसे दिखाना है इसके लिए आपकी दस कदम ट्रेनिंग आपके सीनियर के द्वारा होती रहती है, उस ट्रेनिंग को आप लोग जरूर अटेंड करें। प्लान बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लान ज्यादा से ज्यादा दिखाना जरूरी है। इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि आप प्लान कैसे दिखाते हैं, यहाँ इंपॉर्टेंट ये है कि कितना ज्यादा नंबर ऑफ प्लान दिखाते हैं। कई ऐसे लोग हैं जो किसी को प्लान दिखाने बैठते हैं तो एक एक चीज बहुत गहराई से बताते हैं, लगभग डेढ़ से दो घंटा ढाई घंटा प्लान में निकाल देते हैं, उनके रिजल्ट कम आती है क्योंकि उनके नंबर ऑफ प्लान कम है। वहीं पे दूसरा इंसान ऐसा है जो ज्यादा प्लान करता है, भले वो गहराई से ना बता पाए, मोटा मोटी बताता है, लेकिन वो ज्यादा नंबर ऑफ प्लान दिखाता है। तो फॉर्मूला है सेल्स का, when you advertise to more and more people you will get the more and more result. जब आप ज्यादा से ज्यादा लोगों के बीच में अपने प्रोडक्ट और अपने सर्विस के एडवर्टाइजमेंट करेंगे तो ज्यादा से ज्यादा लोग आपके सर्विस और आपके प्रोडक्ट को खरीदेंगे। ये फॉर्मूला है मेरे दोस्त, इसलिए आपको प्लान दिखाना है ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा कोशिश करो, ज्यादा नंबर ऑफ प्लान हम शो करें, चाहे वो वेन्यू हो चाहे plan one by one plan हो। वेन्यू का इंपॉर्टेंस क्या है? आपके यहाँ जो सेंटर चलता है जहां संडे के दिन आपका सेमिनार होता है, उसका इंपॉर्टेंस क्या है? मेरे दोस्त सेमिनार का एक ही इंपॉर्टेंस है कि आप कम समय में दो से तीन घंटे के अंदर सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ लोगों को दो घंटे के अंदर प्लान दिखा देते हैं। यहाँ पूरा गेम है ज्यादा से ज्यादा प्लान दिखाने का। कई ऐसे लोग हैं जहां दस लोग लीडर आए और गेस्ट भी आते हैं दस, तो ऐसा सेंटर चलाना फालतू है, कोई मतलब नहीं है। अरे दो लोग हैं तो दस लोग गेस्ट होने चाहिए, तीन लोग हैं तो दस, ग्यारह, बारह लोग गेस्ट होने चाहिए। मतलब जो टाइम आप संडे के सेमिनार में इन्वेस्ट कर रहे हैं ना, उस टाइम से आपको आउटपुट कितना रहा है ये बहुत मायने रखता है। तो सेमिनार जब भी आप चलाएं, अपने अपने सेंटर जब भी चलाएं, तो वहां पे इस आउटपुट का जरूर ध्यान रखें कि अगर आप बीस लोग हैं तो एटलीस्ट यार वहां दो सौ गेस्ट आने चाहिए। अगर दो सौ गेस्ट आपके सेमिनार में आ रहे हैं तब तो उन बीस लोग का दो से तीन घंटा वहां टाइम देना सार्थक है, वैल्यूएबल है। नहीं तो सेमिनार करने की जरूरत नहीं, आप वन बाई वन प्लान करें। ये आपको दिमाग में रखना है कि हमें किस तरीके से किस क्राइटेरिया को चूज करना है, वेन्यू प्लान या वन बाई वन प्लान। देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, कैसे दिखाते हैं मैंने ये नहीं रखता, मैंने रखता है कि आप प्लान कितना ज्यादा दिखाते हैं।
ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ऑफ़ प्लान शो करो। आपको प्लान दिखाने नहीं आता है, कोई बात नहीं, मोटा मोटी जो भी आता है, लोगों के बीच में बैठो, लोगों के बीच में बैठो और अपने ज़्यादा से ज़्यादा प्लान को शो करो। जितना ज़्यादा से ज़्यादा प्लान आप शो करेंगे, आपका बिज़नेस उतना बड़ा होगा। सेमिनार में जा रहे हो तो कम कोशिश करो कि मेरे ज़्यादा से ज़्यादा गेस्ट बैठे, दस, बीस, पच्चीस गेस्ट हमारे बैठे। नंबर का पूरा का पूरा जो गेम है मेरे दोस्त, सेल्स पूरा को पूरा जो बिज़नेस है वो नंबर का है, जितना ज़्यादा आप प्लान करेंगे। और report your daily plan to your upline, daily दिन भर जो आप प्लान करते हैं उसकी रिपोर्टिंग करें। कई ऐसे लोग हैं जो बोलते हैं सर मेरा बिज़नेस नहीं चल रहा है, एक काम आप ज़रूर करना, आप डेली कितना प्लान दिखाते हो इसका रिपोर्टिंग कर देना। जिस भी इंसान के सौ प्लान पूरे सप्ताह में होंगे, गारंटी है उसका दस हज़ार का चेक एक एक वीक के अंदर बनेगा। आप खुद चेक कर लो, खुद एनालाइज कर दो, you are the real factor to accumulate your success. ये आपको ध्यान देने की ज़रूरत है, ये आपको समझने की ज़रूरत है कि मेरा क्या एफर्ट हो रहा है। केवल पॉजिटिव निगेटिव होने से नहीं हो सकता। आप रिपोर्टिंग की आदत बनाइए। देखिए यहाँ क्या नेक्स्ट लिखा हुआ है, प्लान दिखाना आपका काम है, रिज़ल्ट देना ऊपर वाले के हाथ में। ये आपको नहीं सोचना कि कौन मेरे साथ आएगा कौन मेरे साथ नहीं आएगा, आपका काम है केवल प्लान दिखा देना, रिज़ल्ट ऊपर वाले के हाथ में है। लोग क्या है, एक प्लान दिखाते नहीं, बंदे ने ना बोला परेशान हो जाते हैं। ये परेशान आपको नहीं होना है, आपको बिल्कुल परेशान नहीं होना है। प्लान दिखाने के बाद टोटल का टोटल जो फैक्ट है my dear friend, वो चलता है ऊपर वाले के हाथ में। कोई आपको रिजेक्ट कर सकता है, कोई आपको एक्सेप्ट भी कर सकता है। कौन रिजेक्ट कर रहा है कौन एक्सेप्ट कर रहा है, इस बात पे आपको ध्यान नहीं देना। जब आप प्लान ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे, अब क्या करना है, जब आपने प्लान दिया तो जनरली प्लान दिखाने के बाद 10 से 5 परसेंट रिज़ल्ट होते हैं जो आते हैं फ़र्स्ट कॉन्टेक्ट में। और ज़्यादा रिज़ल्ट लाने के लिए आपको नेक्स्ट स्टेप अपनाना है, that is called follow up. आपको फॉलोअप करना है। Most of your business prospective customer will not buy product from you instantly. कभी ऐसा नहीं होता कि आपने किसी को प्लान दिखाया और सामने वाला आपके साथ जुड़ जाए। कई लोग क्या करते हैं, प्लान दिखाया, रिज़ल्ट अगर ना में आया तो सोच लेते हैं अब मेरे साथ कुछ नहीं होने वाला। मेरे दोस्त होगा, उसके लिए करना पड़ेगा आपको फॉलोअप। अगला स्टेप आपको मानना पड़ेगा। 80 percent result comes from follow up. अस्सी परसेंट जो रिज़ल्ट हैं वो फॉलोअप की वजह से आते हैं, फॉलोअप करने से आते हैं। एक डाटा बोलता है two percent sales are made on first contact. जब आप पहली बार मिलते हैं तो दो परसेंट सेल्स क्लोज होता है, दूसरी बार मुलाकात करते हैं तो फाइव परसेंट सेल्स क्लोज होता है, तीसरी बार मुलाकात करते हैं तो टेन परसेंट सेल्स क्लोज होता है, और चार बार मुलाकात करते हैं तो लगभग ट्वेंटी परसेंट सेल्स क्लोज होता है। पांच से बारह बार कॉन्टेक्ट करने से अस्सी परसेंट सेल्स क्लोज होता है। आज आप सोच के देखिए, आज के डेट में हेल्थ की जरूरत किसको नहीं है। जो कॉन्सेप्ट, जो प्रोडक्ट हम दे रहे हैं उसकी जरूरत हर किसी को है। दूसरा, हम लोगों को देते हैं एक बिज़नेस अपॉर्चुनिटी। आज एक्स्ट्रा सोर्स ऑफ़ इनकम कमाने की जरूरत किसको नहीं है, हर किसी को है। फिर भी लोग प्लान बताने के बाद अगर आपके साथ नहीं ज्वाइन होते हैं मेरे दोस्त, इसका एक ही सीधा सा रीजन है। रीजन सिर्फ इतना है कि उसको आपकी बात अभी तक समझ में नहीं आई है। और यार बैठे बैठे सत्तर करोड़ की बिज़नेस अपॉर्चुनिटी दो घंटे के अंदर भला किसी को कैसे समझ में आ सकता है? नहीं आ सकता है। इसीलिए आपको कोशिश करना है, जिसको आपने प्लान दिखाया सबका लिस्ट बनाइए, इतने लोगों को प्लान दिखा चुके हैं। अब आप उसमें यह भी टिक कीजिए कि आप उसमें से कितने लोगों से दोबारा मिल चुके हैं, क्योंकि जब हम जब हम लोगों से मिलते हैं, अपने कॉन्सेप्ट के बारे में बताते हैं तो कुछ डाउट होते हैं लोगों के माइंड में। कुछ ऐसे लोग होते हैं जो वो डाउट, वो जो प्रश्न होते हैं वो आपसे पूछ देते हैं एट ए टाइम। कुछ ऐसे लोग होते हैं जो तुरंत नहीं पूछते, उनको ज़बरदस्ती चाप के प्रेशर बनाना पड़ता है। आप ये बताओ, लोग अगर इतने ही सीरियस होते करियर के प्रति, इतने ही सीरियस होते कि मुझे लाखों रुपए की इनकम करनी है या मुझे डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में अपनी करियर बनाई है, तो मेरे दोस्तों आपसे पहले कहीं ना कहीं ना किसी ना किसी अपॉर्चुनिटी में जुड़ के कर रहे होते या सीरियसली वो कर रहे होते। लेकिन ऐसा नहीं होता है। इसका मतलब इसका मतलब यह है कि लोगों को इतनी आसानी से बात समझ में नहीं आती। कब आएगी? जब आप बार बार मिलेंगे। और दुनिया के हर सेल्स में फॉलोअप होता है, ऐसा नहीं कि नेटवर्कर ही करता है, हर जगह होता है। आप एक दिन ट्राई कीजिए, आप किसी गाड़ी के शोरूम में जाइए और आप केवल गाड़ी देख के आइए, निकलने से पहले जो उसका सेल्समैन है वो आपका नाम, नंबर, मोबाइल नंबर वगैरह ले लेगा और अगले दिन आपको फोन करेगा, सर आप गाड़ी देखने आए थे, क्या हुआ? फिर आप बोलेंगे अभी प्लानिंग कर रहा हूँ। फिर वो कुछ दिन बाद आपको फोन करेगा, सर आप गाड़ी देखने आए थे, क्या हुआ? फिर आपको फोन करेगा, फिर अगले दिन बोलेगा, सर आप गाड़ी देखने आए थे, आपका वो लगातार फॉलोअप करता है। हर बिजनेस में होता है फॉलोअप, हर बिजनेस में होता है। लोग के दिमाग में जब हम प्लान बताते हैं तो बहुत सारे डाउट होते हैं और कस्टमर को सेटिस्फैक्शन देना ये हमारा कर्तव्य है और डाउट क्रिएट करना कस्टमर का काम है। जब तक कस्टमर ऑब्जेक्शन नहीं करेगा और आपसे हर ऑब्जेक्शन का सॉल्यूशन लेके सेटिस्फाइड नहीं होगा, तब तक रियल में उसको आना भी नहीं चाहिए, क्योंकि ऐसे लोग आपके प्रेशर से आ भी जाते हैं तो बड़ा काम नहीं करते, क्योंकि वो समझा नहीं, उसने ऑब्जेक्शन नहीं किया, इसका मतलब उसने अभी तक बहुत अच्छे से समझा नहीं। तो ये हक है कस्टमर को ऑब्जेक्शन करने का। और आपको इस फॉलोअप के समय में जितने भी सवाल लोगों के आते हैं दिमाग में, अब देखो कुछ हर सेल्स के ना कुछ गिने चुने ऑब्जेक्शन होते हैं। जैसे हमारे बिजनेस में लोग क्या क्या ऑब्जेक्शन करते हैं। सबसे पहला लोग ऑब्जेक्शन करते हैं कि सर आपके प्रोडक्ट महँगे हैं, है ना, तो आपको इसका जवाब देना है, इसका रीजन क्या है, इसका लॉजिक क्या है, ये आपको बताना है। लोग आपसे बोल सकते हैं सर इस तरह का काम मैं नहीं कर सकता। लोग बोल सकते हैं सर ये लोग दो लोग मेरे से नहीं आ सकते। लोग आपसे बोल सकते हैं कि सर ये बिजनेस मेरे काम का नहीं है। लोग आपको बोल सकते हैं मैं पापा से पूछूँगा, ये पापा से पूछूँगा या अब वाइफ से पूछूँगा या घर में बच्चों से पूछूँगा। इसका मतलब उसके दिमाग में डाउट है, स्टिल अभी उसका जो फेथ लेवल है वो हंड्रेड परसेंट नहीं हो पाया। तो आपका काम है उसके बिलीफ लेवल को अच्छे से डेवलप करना, उसके ये जो डाउट्स हैं इसको क्लियर करना, ये आपका काम है, है ना। कोई बोल सकता है सर क्या गारंटी है प्रोडक्ट काम करेगी, तो आपको उसका जवाब देना है। कोशिश कीजिए कि आप उनका जवाब दें। तो इसीलिए पहली बार प्लान देने के बाद तुरंत 24 आवर के अंदर नेक्स्ट अपॉइंटमेंट ज़रूर सेट करें, जिससे मिलने के बाद आप उसका फॉलोअप शुरू कर सकते हैं, फॉलोअप आप कर सकते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको फॉलोअप करते समय माइंड में रखना है। पहला, always develop follow up attitude after business plan. हमेशा कोशिश कीजिए कि बिज़नेस प्लान के बाद किसी बंदे ने अगर आपको मना किया तो आप उसके साथ दूसरा अपॉइंटमेंट, दूसरी मीटिंग ज़रूर तय करें, दूसरी मीटिंग आप ज़रूर सेट करें, जिससे, जिसकी वजह से वो बंदा दोबारा आपसे मिले। ज़रूरी नहीं है कि उसको प्रेशर देना है, लेकिन फिर भी आपको दूसरा मीटिंग सेट करना है और उसके जो डाउट्स हैं, जो क्वेश्चन हो रहे हैं, उसको सही करना है। अगला, fix the follow up timing after 24 hour. तुरंत 24 घंटे या 48 घंटे के अंदर प्लान शो करने के अंदर आप फॉलोअप ज़रूर सेट करें। Always wear formal dress during follow up. हमेशा जब आप फॉलोअप करते हैं तो फॉलोअप करते समय फॉर्मल ड्रेसअप होके ज़रूर जाना है। Keep all relevant materials. Follow up करते समय आपको बहुत सारे किट की ज़रूरत पड़ती है, बहुत सारे टूल्स की ज़रूरत पड़ती है, तो ये सारे किट और जो सारे टूल्स है आपके पास ऑलरेडी होना चाहिए। फॉलोअप करते समय कुछ पॉइंट्स है जो आपको माइंड में रखने की ज़रूरत है। हमेशा अपने अपलाइन और डाउनलाइन के साथ जाना चाहिए। कोशिश करो कि एक या दो लोग मिल के फॉलोअप करने के लिए जाओ, क्योंकि जब किसी बात को दो या तीन लोग कर रहे होते हैं तो सामने वाले के माइंड पे वो बातें ज़्यादा इंपैक्ट, पॉजिटिव इंपैक्ट डालता है और सामने वाले के लिए डिसीज़न लेना हमेशा आसान होता है। आ, कोशिश कीजिए अगर आपने किसी को प्लान किया तो अगली बार जब आप उससे मिलने जाएँ तो आप अपने अपलाइन को लेके साथ में जाएँ, और जब आप अपने अपलाइन को लेके जाएँ तो सबसे पहला काम आपको वहाँ पे अपने अपलाइन को एडिफाइड करना चाहिए, एडिफिकेशन करना चाहिए। कई लोग अपलाइन को लेके तो आते तो हैं, लेकिन अपलाइन को कहीं और बैठा देते हैं और अपने खुद खुद कहीं और बैठ जाते हैं, वो अच्छे से प्रॉपर अपने अपलाइन को एडिफाइड नहीं करते हैं। तो ऐसे फॉलोअप का भी कोई फायदा होने वाला नहीं है। बिज़नेस को जितना ज़्यादा प्रोफेशनल बना के आप काम करेंगे उतना ज़्यादा आपका बिज़नेस हमेशा अच्छा रहेगा। फॉलोअप करते समय ये थ्री एफ़ फार्मूला है जिसको आपको यूज़ करना है, फील, फेल्ट और फाउंड। ये थ्री एफ़ फार्मूला को यूज़ करते हुए आपको बात करना है। जब भी जवाब दीजिए, सामने वाला कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछता है my dear friend, आपको उसके सारे प्रश्नों का जवाब हमेशा मुस्कुराते हुए देना है। सामने वाला पूछता है सर क्या गारंटी है प्रोडक्ट काम करेगी, तो पहला चीज आपका क्या होना चाहिए, बिल्कुल सही बात है सर, हाँ में हाँ मिलाओ, विवाद नहीं करना है, उसकी सहमति में ही अपनी सहमति दो, हाँ में हाँ मिलाओ। साइकोलॉजी को समझो, ह्यूमन साइकोलॉजी क्या है, इसको समझने की कोशिश करना है अपने को। जब भी कोई इंसान आपसे कोई भी ऑब्जेक्शन करता है या किसी भी कारणवश आपके प्लान में रिजेक्शन डालता है, तो सबसे पहला चीज आपको क्या करना है, उसके हाँ में हाँ मिलाना है। उसने बोला कि सर प्रोडक्ट आपके महँगे हैं, बिल्कुल सही बात है सर, प्रोडक्ट हमारे बहुत महँगे हैं।
और फिर थ्री एफ़ फार्मूला का यूज़ करना है कि सर ये जो चीज़ आप फील कर रहे हो, ये हम भी कभी सोचा करते थे। जब मुझे भी पहली बार ये बिज़नेस प्लान देखने का मौका मिला तो मुझे भी पहले ऐसा ही लगा था कि सर प्रोडक्ट बहुत महँगे हैं। लेकिन सर जिस इंसान ने मुझे ज्वाइन कराया था, उस इंसान ने पहले मुझे समझाया, उस इंसान ने मुझे बताया कि इस दुनिया के अंदर कोई भी प्रोडक्ट सस्ता या महँगा होता है पहली सेल में। अब आपको फेल्ट कराना है उसको पहली सेल में। यानी अगर आपको मैंने पचास रुपए का आइटम दिया और बोला कि वो ये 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 तीन काम करेगा, आप बताओ सस्ता हुआ महँगा, सस्ता हुआ। लेकिन अगर उसने तीनों के तीनों काम नहीं किए, अब मुझे बताओ सस्ता हुआ महँगा तो महँगा। लेकिन अगर पचास हज़ार का आइटम मैंने किसी को दिया और उसने बोला तीन काम करेगा और उसने तीन काम तो किए ही किए, दो एक्स्ट्रा बेनिफिट आपके लाइफ में और जोड़ दिए, तो आप मुझे बताइए सस्ता हुआ महँगा। सर आपने खुद बता दिया कि अगर पच, पांच पचास हज़ार का आइटम ने काम कर दिया तो हो जाता है सस्ता, और अगर पांच सौ पचास रुपए का आइटम काम नहीं करता तो हो जाता है महँगा। तो वैसी सर हमारे प्रोडक्ट काम करते हैं, हमारे प्रोडक्ट में रिज़ल्ट है, इसलिए प्रोडक्ट महँगे नहीं है। लेकिन मुझे फिर भी पता है, अब आपको उसको लॉजिक दे के बात करना है। सर लेकिन मुझे फिर भी पता है कि आप यही इंग्रेडिएंट आज मार्केट के अंदर जाके देखते होंगे, मार्केट के अंदर देते होंगे, और आपको वहाँ पे 400, 500, हजार, बारह सौ में प्रोडक्ट दिखाई देता होगा और हमारे यहाँ आपको पंद्रह सौ, तेरह सौ में दिखाई दे रहा है, इसलिए आपको महँगा लग रहा हो। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा, आप उसको लॉजिक बताओ प्रोडक्ट महँगे या सस्ता कब होता है। लॉजिक बताओ कि सर कोई भी प्रोडक्ट बनती है तो सबसे मायने रखता है उसमें डाला जाने वाला रॉ मटेरियल। अब आयुर्वेद के अंदर चार तरह की शिलाजीत होती है। एक शिलाजीत ऐसी है जो पचहत्तर सौ रुपए किलो मिलती है, एक शिलाजीत ऐसी है जो पैंतालीस सौ, और एक पांच सौ वाली शिलाजीत भी मिल जाती है। लेकिन तीन कंपनी, एक ने पांच सौ का प्रोडक्ट उठाया, एक ने पचहत्तर सौ का रॉ मटेरियल उठाया, एक ने पैंतालीस सौ का। आप मुझे बताओ सबसे बेस्ट रिजल्ट कौन देगा? पचहत्तर सौ वाला। लिख के समझाने का उसको सबसे अच्छा रिजल्ट कौन देगा? पचहत्तर सौ वाला। लेकिन जब आप मार्केट में जाएँगे, आप कस्टमर को जस्टिफाइड कैसे करेंगे कि इसके अंदर पचहत्तर सौ वाला डाला या पैंतालीस सौ वाला? ये जस्टिफिकेशन मिलता है रिजल्ट की वजह से, और रिजल्ट आता है डालने वाले की नियत के ऊपर। आज आप Asclepius Wellness की नियत देखिए कि आज कंपनी की नियत है रिजल्ट देना, इसलिए सारे प्रोडक्ट इसने लिक्विड प्रोफाइल के अंदर बनाए हैं। फिर आपको उसको रीजन लॉजिक के बाद अब आप उसको कैलकुलेशन के साथ बताना है कि आखिर क्या वजह है। भाई जब रॉ मटेरियल महँगा डालेगा तो ऑटोमेटिकली जो प्राइस है वो बढ़ जाएगा। उसके बाद उसको आपको लॉजिक के बाद कैलकुलेशन दिखाना है, कैलकुलेशन के बाद अब आप उसको इमोशनल भी जवाब देना है कि आप ये बताइए कि आने वाले समय में कोई भी इंसान आपके घर में बीमार होता है तो आप पैसा देखते हैं, उसका रिजल्ट देखते हैं। अरे भाई सस्ता खाओगे दर्द होगा, रिजल्ट नहीं आएगा, लेकिन महँगा एक बार खिलाओगे दर्द नहीं होगा, रिजल्ट आएगा। आप अच्छा करना चाहते हैं या सस्ता महँगा देखना चाहते हैं? क्योंकि आज के डेट में हेल्थ सेक्टर के अंदर जो मेन मायने रखता है वो रखता है मेरे दोस्त रिजल्ट। Asclepius के प्रोडक्ट रिजल्ट देती है, इसलिए महँगा है क्योंकि ओरिजिनल आइटम डाला गया है। अगर सस्ता होता तो यार बाहर मार्केट में कहीं भी रख दिया गया होता, वो बेच दिए होते। आज मार्केट के आप दस दस के प्रोडक्ट आप सौ खा लो, एक हजार रुपया खर्च हो गया हमारे, आठ सौ के एक प्रोडक्ट खाओ तो सौ प्रोडक्ट खा के रिजल्ट न लेने से अच्छा ना कि आठ सौ एक बार खर्चा करके रिजल्ट ले लिया जाए। ऐसे करके आपके जो भी क्वेश्चन होते हैं उन क्वेश्चन को ये थ्री एफ फॉर्मूला के माध्यम से उनके डाउट्स को क्लियर करना पड़ता है। याद रखना, और कोशिश करो कि अपलाइन की चेक या आपके प्रोडक्ट की टेस्टिमोनियल की कोई वीडियो है तो उस वीडियो को देखने से या दिखाने से भी जो बिलीव लेवल है कस्टमर का वो अच्छा बनता है, आपको प्रोस्पेक्ट का बिलीव लेवल अच्छा होता है। एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, ये गलती कई लोग करते हैं। अगर आप अपने अपलाइन के साथ कहीं पे फॉलोअप करने के लिए गए हुए हैं और आपका अपलाइन फॉलोअप कर रहा होता है तो मैं कई लोगों को देखता हूँ जो बीच बीच में बोलना शुरू कर देते हैं। ये नहीं करना है, नहीं करना है। बहुत सारे ऐसे लोग इस बात को फील किए होंगे, बहुत सारे लोग इस बात को महसूस कर रहे होंगे कि जब फॉलोअप इंसान कर रहा होता है तो वो बीच में बंदा बोल देता है। अरे भाई, अगर तुम्हें बीच में बोलना ही था तो अपने अपलाइन का टाइम क्यों लिया? नहीं लेना चाहिए था। बिल्कुल बीच में नहीं बोलना। अगर अपलाइन बोल रहा है तो आप सुनो, आप समझो। देखो, ये इंडस्ट्री ना प्रैक्टिकल ज़्यादा है। आपको बहुत सारे ऐसे लोग मिल जाते हैं जो ऑनलाइन लाके नहीं, ऐसे कर दो, ऐसे बोल दो, ऐसे कर दो, इससे ये हो जाएगा। वो एक अलग पार्ट है। किताब से रट के डायलॉग बोल देना और मार्केट में जाके काम करना, ये दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस है मेरे दोस्त। जब आप मार्केट में जाते हैं तो वहाँ पे वो फीलिंग अलग आती है, वो चीज़ें अलग आती है, किताब की कैलकुलेशन बिल्कुल अलग होती है। तो किताब की कैलकुलेशन से हमें ध्यान नहीं देना। वो आपने एक कहानी सुना होगा कि एक बहुत बड़ा मैथमेटिशियन था, वो किसी नदी के किनारे पहुँचा, तो उसने देखा पानी भरा हुआ है, तो उसने अपना कैलकुलेशन लगाना शुरू किया, किनारे पे कितना पानी है देखा, फिर सबसे गहराई कितनी होगी वो उसने किसी से पूछा, फिर टोटल इसके अंदर पानी कितना है उसका पूरा आयतन निकाला उसने, और उसके डेंसिटी कितनी है, उसके बाद उसने एक एवरेज निकाला तो उसको पता पता चला कि चार फीट पांच इंच पानी का एवरेज है, और उसकी हाइट जो थी वो पांच फीट छह इंच की थी। तो बोला यार पानी तो इतना आएगा, क्या जरूरत है अपने को, चलो अब बस अंदर घुसते ही निकल जाते हैं। और हुआ क्या, वो अंदर घुसता है और लास्ट में गहराई में जाके डूब जाता है। तो ये किताबी जो नॉलेज होता है वो बिल्कुल अलग चीज होता है, और प्रैक्टिकल जो नॉलेज होता है बिल्कुल अलग होता है। आपका अपलाइन कहीं अगर फॉलोअप कर रहा होता है तो आपके अपलाइन ने आपसे पहले अपने अपलाइनों से जाके ये फॉलोअप करना सीखा है, तो वो प्रैक्टिकली चीजों को करके रिजल्ट में कन्वर्ट करेगा। आपको कोशिश करना है सीखने की। लोग क्या है अपलाइन को यूज करते हैं फॉलोअप में, अपलाइन को फॉलोअप में यूज मत करो। अपलाइन अगर फॉलोअप कर रहा है तो बैठ के सीखो कि सामने वाले ने क्या क्वेश्चन किया और अपलाइन ने जवाब कैसे दिया। Direct selling industry is the art, और इस आर्ट को जो सीख गया मेरे दोस्त, हो ही नहीं सकता कि उसकी इनकम नहीं आएगी। आज जो लोग बोलते हैं कि सर मैंने भी काम किया मेरा कुछ नहीं आया, सीधी सी बात है कि भाई साहब आपको काम नहीं आता, काम नहीं आता। अगर इस इंडस्ट्री में काम आ जाए तो ऐसे ऐसे प्लान में भी लोग बहुत पैसा कमा लेते हैं मेरे दोस्त, जिस प्लान में कोई दम नहीं होता, जिसके प्रोडक्ट इन रिलेटिव होते हैं, लोग हवा बेच देते हैं। अगर प्रॉपर काम करना आता है तो, अगर प्रॉपर फॉलोअप करना आता है तो आपको सीखना है जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके। जब भी आपका अपलाइन जाए आपको सीखने की कोशिश करना है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट, जब आप किसी का फॉलोअप करते हैं या आपका अपलाइन फॉलोअप करता है, आपको अपने तरफ से पूरी एफर्ट लगाना है कि उसके दिमाग में होने वाले सारे डाउट हम क्लियर कर दें। लेकिन ऐसा फिर भी हो सकता है कि सामने वाला इंसान समझ ना पाए। बोलते हैं ना कि जब बुद्धि अलग तरीके से काम करेगी, सोए हुए को जगाना आसान है, लेकिन जो सोने का बहाना कर रहा हो उसको जगाना मुश्किल है। तो कई ऐसे लोग हैं जो ये सोच लेते हैं कि कितना भी समझाए मैं नहीं जा आऊँगा। तो ऐसा कई बार होता है कि लोग समझाने के बाद भी आपको मना कर देते हैं क्योंकि वो सोच के बैठे होते हैं। तो ऐसे कंडीशन में आपको दुखी नहीं होना, टेंशन में नहीं लेना। अरे भाई, जिसने आपके अपॉर्चुनिटी को रिजेक्ट किया ना, लॉस उसका है। आज हमने बहुत सारे लोगों को प्लान दिया, बहुत सारे लोग अभी लाइव भी मुझे सुन रहे होंगे, बहुत सारे लोगों ने रिजेक्ट किया था, उससे कोई दिक्कत नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता है। आया तो बेस्ट, नहीं तो नेक्स्ट। इसलिए दुखी नहीं होना, बिल्कुल उत्साह में रहना है और नेक्स्ट फॉलोअप गहराई के साथ करना है। जितना ज्यादा फॉलोअप करेंगे आपका बिजनेस उतना अच्छा होगा। मेरे दोस्त, जब आप फॉलोअप कर देते हैं तो उससे बहुत अच्छी रिजल्ट आने लगती है। अब आपने क्या करना है, अब आपको अगला स्टेप जो फॉलो करना है that is called hundred percent user. अब कुछ बातें आपको इस बिजनेस में आने के बाद फॉलोअप करनी है। सबसे पहला, ऑलवेज यूज your product. मेरे दोस्त, आप किसी भी कंपनी के प्रोडक्ट को तभी लोगों के बीच में कॉन्फिडेंस के साथ प्रमोट कर सकते हैं जब आप उस कंपनी के प्रोडक्ट का रेगुलर यूजर हो। आपका कॉन्फिडेंस तभी अच्छा होगा जब आप रेगुलर यूजर हो। तो मेरे दोस्त, आज हमारे Asclepius Wellness के पास health care, beauty care, personal care, daily need, health और फूड सप्लीमेंट, एग्रीकल्चर के बहुत सारे प्रोडक्ट हैं। आप इन प्रोडक्ट को पहले अपने daily day to day life में लाइए। आज हर घर में हार्पिक इस्तेमाल होता है, आप कोशिश करो आपके घर में अगर हार्पिक हो तो Asclepius Wellness का पावर प्लस इस्तेमाल हो। हर घर में आज बर्तन साफ करने वाली जो लिक्विड होती है या जो सॉफ्ट होता है आता है, आप कोशिश करो कि हमारा प्रोडक्ट आपके घर में जाए। आ, हर घर में साबुन लोग इस्तेमाल करते हैं, आप कोशिश करो कि हमारा साबुन लोगों के पास, उसके लिए एक स्टॉक बना लो, पांच दस साबुन का स्टॉक बना के अपने पास रखो ताकि एक खत्म हो तो हम दूसरा ले आए, है ना। आपको ये कोशिश करना चाहिए कि जो आपके घर का गुड मॉर्निंग से गुड नाइट की जो प्रोडक्ट है मेरे दोस्तों, वो अपनी कंपनी के साथ Asclepius Wellness की प्रोडक्ट होनी चाहिए। जब आप ज्यादा से प्रोडक्ट का यूजर बनेंगे, ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्ट को जब आप खुद यूज करेंगे, तो सबसे पहली चीज आपकी टीम में सेम चीज डुप्लीकेट होगा और आपकी टीम में ज्यादातर यूजर बनेंगे। अरे कोई लॉजिक नहीं होता आज के डेट में। आप आ, किसी शॉप का अगर आप लक्स साबुन इस्तेमाल कर रहे हैं फॉर द एग्जाम्पल, क्यों कर रहे हैं? क्योंकि आपने कभी इस्तेमाल किया, ऐड देखने के बाद आपको अच्छा लगा, इसलिए आप रेगुलर खरीद के लाते हैं। ऐसा नहीं कि आपको उससे वहां से कोई बेनिफिट मिल रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो वैसे ही यार आज हमारे प्रोडक्ट भी बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे रिजल्ट ओरिएंटेड हैं। चेक कीजिए कि क्या आपके घर में गुड मॉर्निंग से गुड नाइट के प्रोडक्ट में जो जो प्रोडक्ट Asclepius Wellness के अंदर मौजूद हैं, क्या वो सारे प्रोडक्ट हम यूज करते हैं नहीं करते हैं। मैं चाहूंगा जितने भी लोग आज हमारे बिजनेस को कर रहे हैं या आप किसी भी कंपनी के साथ जुड़े हुए हैं, आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि क्या आप हमारे प्रोडक्ट या आप जिस भी कंपनी के साथ जुड़े हुए हैं, आप उस कंपनी के प्रोडक्ट को यूज करते हैं या नहीं करते हैं। क्योंकि जब तक आप खुद यूज नहीं करेंगे तब तक आप लोगों को कॉन्फिडेंस के साथ बता ही नहीं सकते। बिजनेस प्रोडक्ट का है, इसलिए first become the first user of your product.
ऐसे भी बिज़नेस प्लान जब हम किसी को देते हैं तो हम पहला जो कोटेशन वो क्या इस्तेमाल करते हैं? Use the product, get the result, then share your experience with people. हम यही तो कोटेशन यूज़ करते हैं। जब आप खुद यूज़ नहीं करेंगे तो फिर रिज़ल्ट कहाँ से लेंगे, फिर आप एक्सपीरियंस क्या शेयर करेंगे? ये business, use the product, get the result and share experience. ये business get the product, use the product, get the result, share experience का अपने एक्सपीरियंस को शेयर करने का है। जब आप खुद यूज़ किए रहेंगे तो जब आप एक्सपीरियंस शेयर करेंगे तो उस एक्सपीरियंस को सुनने के बाद बहुत सारे लोग आपके प्रोडक्ट के यूज़र बनेंगे। इसलिए बहुत ज़रूरी है आपके घर में चाय बने तो Asclepius Wellness की चाय होनी चाहिए मेरे, मेरे दोस्त। अगर कॉफी बने तो Asclepius Wellness की कॉफी होना चाहिए। अगर पूड़ी तला रहा है तो हमारा राइस ब्राइन ऑयल से आपकी पूड़ी तलनी चाहिए। अगर आपके घर में साबुन यूज़ हो रहा है तो हमारा ग्रिसली सॉप या तुलसी नीम सॉप यूज़ होना चाहिए। आप कोशिश कीजिए कि आपके गुड मॉर्निंग से गुड नाइट के प्रोडक्ट सारे के सारे Asclepius Wellness के हो। जब ऐसा आप करेंगे तो आपकी टीम करेगी, और जब आपकी टीम करेगी तो आपका बिज़नेस बहुत बड़ा होगा। Visit company website on daily basis. Daily आदत बनाओ, चाहे आप फ्रेशर हैं चाहे आपका लेवल कुछ भी हो, डेली आदत बनाइए कि एक बार हमें कंपनी का जो वेबसाइट है वो डेली ज़रूर विज़िट करना है। Track your ID pendency daily. आपका आईडी पासवर्ड आपको दिया गया होगा जब आप ज्वाइन हुए होंगे तो उस आईडी पासवर्ड को खोल के डेली वेबसाइट को विज़िट कीजिए। आपका नेक्स्ट रैंक में कितना बचा हुआ है इसको देखते रहिए। अभी आप कंपनी का टारगेट लॉन्च हो चुका है, उस टारगेट में आपका कितना बच रहा है डेली। जब आप रोज और रेगुलर डेली वेबसाइट को विज़िट करेंगे, अपनी स्टेप पेंडेंसी को देखें तो आपके माइंड में ना अपने आप आगे का टारगेट सेट होता चला जाएगा, आपका बिज़नेस डेवलप होगा। अगला, open your login ID and record your check on weekly basis. अपनी आईडी को ओपन कीजिए और जो चेक आपके बढ़ रहे हैं उस चेक को रेगुलर बेसिस पे रिकॉर्ड करते रहिए और एनालाइज करो अपने बिज़नेस का कि जो आप बिज़नेस कर रहे हैं उस बिज़नेस की जो ग्रोथ रेट है वो किस तरीके से चल रही है। कई ऐसे लोग हैं जो बिज़नेस में आ तो गए लेकिन वो बिज़नेस को कभी ट्रैक ही नहीं करते, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Know your product and use and doses. आपको अपने सारे प्रोडक्ट की जानकारी ज़रूर होनी चाहिए। आज Asclepius Wellness के पास डेढ़ सौ के करीब प्रोडक्ट हैं, आपके पास ईच एंड एवरी प्रोडक्ट की नॉलेज होनी चाहिए। जब तक आपके पास अपने प्रोडक्ट की नॉलेज और उसको यूज कैसे करना, उसके डोजेस क्या है, चार पाँच बार जब अपने अपलाइन से पूछोगे, हमारी प्रोडक्ट ट्रेनिंग होती है तो प्रोडक्ट ट्रेनिंग को जब आप अटेंड करेंगे तो ये चीजें ऑटोमेटिकली आ जाएगी। अगला, reply WhatsApp and social media post. बहुत सारे आपको इंगेज कराना पड़ेगा इस बिज़नेस से रिलेटेड जितने भी लोग हैं उनके साथ। आपके अपलाइन टाइम टू टाइम आपके व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर किसी भी लीडर्स के अचीवमेंट की पोस्ट डालते हैं। मैं देखता हूं लोग उस पोस्ट को देखते तो हैं लेकिन कोई कमेंट नहीं करते, कोई रिप्लाई नहीं करते हैं। मेरे दोस्त, कमेंट करना या एक संदेश ही देना या एक साइन के रूप में ही अपने जो प्रेजेंस को रखना आपके माइंड में, आपके अपलाइन के माइंड में आपके प्रति ना एक पॉजिटिव छवि क्रिएट करती है। तो कोशिश करो इन्वॉल्व रहने का, इंगेज रहने का। और इन्वॉल्व और इंगेज रहने का बहुत ही सीधा सा तरीका है, बहुत ही आसान तरीका है।
व्हाट्सएप पे या सोशल मीडिया पे आप या आपका अपलाइन या आपकी टीम कोई भी पोस्ट डालती है तो उस पोस्ट पे रिएक्शन ज़रूर करना चाहिए, उसको रिप्लाई ज़रूर करना चाहिए, उसको शेयर ज़रूर करना चाहिए। दोस्तों, कुछ लोग कम हो चुके हैं तो मैं भी आप लोगों को बताना चाहूँगा कि आप लोग फटाफट जो लिंक है और लोगों के बीच में भी शेयर कर दो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग दोबारा अपने साथ कनेक्टेड हो जाएँ। थोड़े से लोग कम हुए हैं, मैं चाहूँगा कि लिंक को शेयर करें ताकि जो लोग कम हुए हैं वो लोग दोबारा से दोबारा हमारे साथ कनेक्टेड हो जाएँ। अगला, आपको पता होना चाहिए कि कोई भी इंसान जब हमारे साथ आता है तो उसको हम अपने वेबसाइट के ऊपर रजिस्टर कैसे करें, know how to register new direct seller, ये सब सीखो काम, डिपेंडेंट नहीं रहना, खुद सीखिए। Know how to apply for product order, जब आप किसी को अपने साथ लाते हैं, किसी को अपने साथ ज्वाइन कराते हैं तो उस बंदे के प्रोडक्ट की ऑर्डर कैसे करनी है और वो प्रोडक्ट उस तक पहुँचा नहीं पहुँचा, ये सब हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हमारी जिम्मेवारी है। ये सब कुछ जब हम खुद करना शुरू कर देंगे my dear friend, dependent नहीं। लोग बोलते हैं direct selling industry IBO, independent business owner बनने का बिजनेस है। तो अगर आप एक आईबीओ को चूज़ किए हुए हैं कि आप एक इंडिपेंडेंट बिजनेस ओनर बनना चाहते हैं तो आपको आपके बिजनेस की सारी नॉलेज होनी चाहिए। इसलिए बहुत जरूरी है हंड्रेड परसेंट यूजर बनना। अगला, बी ए टीम प्लेयर। फिर धीरे धीरे मेरे दोस्त जब आप ऐसा करने लगेंगे तो आपकी एक अच्छी सी टीम बननी शुरू हो जाएगी, और जब अच्छी सी टीम बननी शुरू हो जाएगी तो आपको फिर उस टीम को हैंडल करने आना चाहिए। बी ए टीम प्लेयर। सबसे पहले तो ये समझिए कि टीम वर्क की जरूरत क्यों है। इस दुनिया के अंदर जितनी भी बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, हर ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए एक प्रॉपर टीम की जरूरत होती है। आप इस दुनिया के किसी भी कंपनी का नाम ले लीजिए, आप एप्पल का नाम लीजिए, आप अमेज़न का नाम लीजिए, आप ओला का नाम ले लीजिए, आप रिलायंस इंडस्ट्री का नाम ले लीजिए, आप अडानी ग्रुप का नाम ले लीजिए, कोई भी ग्रुप, कोई भी बड़ी कंपनी, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन चलता है किसी न किसी टीम की वजह से। जब उस ऑर्गेनाइजेशन के पीछे बहुत सारे लोग GM, AGM, management, production, sales, sales head जब अलग अलग लेवल पे अपना एफर्ट, अपनी ताकत दिखाते हैं, तब वो ग्रुप, तब वो कंपनी बड़े लेवल पे पहुँचती है, तब वो कंपनी एक बहुत रफ्तार से आगे बढ़ती है। इसलिए बहुत जरूरी है जीवन में सक्सेसफुल होने के लिए एक टीम बनाना। आज दुनिया का नंबर वन कंपनी वो कंपनी है जिसके टीम के लोग बहुत अच्छे हैं, जिसकी टीम में एक आपस जो सामंजस्य है, आपसी जो तालमेल है वो बहुत अच्छा है। और उसके लिए एक लीडर को टीम प्लेयर बनना पड़ेगा और एक लीडर को टीम हैंडल करने सीखना पड़ेगा। जब तक वो लीडर टीम को हैंडल करने अच्छे से नहीं सीखेगा तब तक वो टीम बना के भी सक्सेसफुल नहीं हो सकता है। फिर क्या होगा कि आप लोगों को ज्वाइन कराएँगे, आगे से टीम बनेगी, पीछे से टीम टूटनी शुरू हो जाएगी। आज मैक्सिमम ऐसे लोग हैं जिनके साथ डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में ये वाक्य जरूर हो रहा होगा कि वो टीम तो बना रहे होंगे, लेकिन अगले छह महीने बाद वो जब पीछे पलट के देखते हैं तो उनकी टीम टूटनी शुरू हो जाती है। मतलब नेटवर्क के अंदर डिप्रिसिएशन रेशियो बहुत ज्यादा होता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वो अच्छे टीम प्लेयर नहीं होते।
तो अच्छे टीम प्लेयर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अच्छे टीम प्लेयर होने के लिए आपको क्या क्या करने की ज़रूरत है? पहला चीज़ F I M first information meeting या एनएससी भी इसको बोलते हैं, न्यू एसोसिएट काउंसलिंग। जब भी आपके साथ कोई भी बंदा ज्वाइन करता है तो आपको 24 आवर के अंदर उस बंदे की एफआईएम करनी चाहिए या एनएससी बोल सकते हैं, आपको उसकी एनएससी करनी चाहिए, उसकी काउंसलिंग मीटिंग करना चाहिए 24 आवर के अंदर। समझो, जब भी कोई इंसान हमारे साथ ज्वाइन होता है तो वो एक आईडी है, उसने केवल एक घंटे दो घंटे के अंदर बिज़नेस प्लान समझा है, प्रोडक्ट समझ में आया, वो आ गया। उसको नहीं पता डायरेक्ट सेलिंग कितनी बड़ी, उसको नहीं पता इस बिज़नेस की जो इंपॉर्टेंस है वो कितना अच्छा है, कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, ये बात उसको नहीं पता। तो ये बात महसूस कराना या एहसास कराना ये आपका काम है। अब आप बोलते हैं सर प्लान के समय तो हमने सब कुछ बताया। जब आप किसी को प्लान बता रहे होते हैं ना, तो वो इंसान दो माइंडसेट में चल रहा होता है, करे या ना करे, पॉजिटिव और निगेटिव। तो वो अच्छे से पूरा कॉन्सेप्ट को सीरियसली नहीं समझता, क्योंकि वो क्या है, विरोधाभास वाले मोड में होता है, वो आपको रिजेक्शन वाले मोड में बैठा रहता है। इसीलिए ज़रूरी है कि ज्वाइन करने के बाद क्या है, अब उसका एक्सेप्टेंस वाला मोड आ गया, तो दोबारा मिलके आप उसकी प्रॉपर एफआईएम करें, प्रॉपर उसकी एनएससी करें, उसकी प्रॉपर काउंसलिंग करें, उसकी इसकी ताकत दोबारा समझाएँ, आप अपना पूरा प्लान दोबारा समझाएँ। जब दोबारा आप उसको पूरा प्लान समझाएँगे तो वो बहुत अच्छे से समझेगा। फिर आप इस बिज़नेस के सिस्टम के बारे में उसको अवगत कराएँ और बेसिक उसको कैसे काम करना है, उसको लिस्टिंग बनानी है, उसको गोल बनाना है, उस बेसिक काम को बताएँ और कोशिश करें कि उस मीटिंग के अंदर इस ट्रेनिंग का इंपॉर्टेंस क्या है इसके बारे में भी समझाएँ। ऐसे करके आपको एक कंप्लीटली आधे घंटे 45 मिनट का एक कंप्लीटली एफआईएम सेशन करना चाहिए। अगर हर एक इंसान प्रॉपर अपनी टीम का एफआईएम और एनएससी करना शुरू कर दिया तो मैं गारंटी बता सकता हूँ कि आपकी टीम में ज्वाइन होने वाला हर एक इंसान के अंदर पोटेंशियल है डायमंड बनने का। आप डेली नए नए लीडर्स खड़ा कर सकते हैं अगर आपने ज़्यादा से ज़्यादा एनएससी को अपनी टीम के अंदर प्रमोट किया तो। आप समझो, इस दुनिया के अंदर तीन पावर होती है, माइंड पावर, मनी पावर और मैन पावर। जिसमें सबसे ज़्यादा पावरफुल होता है वो होता है मैन पावर, जिसके पीछे लोग, वो इस दुनिया का सबसे पावरफुल इंसान, जिसके पीछे लोग। और लोग मैन पावर के लिए आज मार्केट में लोग लाखों रुपए खर्च करते, फॉलोअर बनाने के लिए लोग पता नहीं क्या क्या करते, लाखों रुपए खर्च करते हैं मेरे दोस्त। लेकिन डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में ये मैन पावर आपको मिलता है फ्री ऑफ कॉस्ट। ये मैन पावर आपके लिए काम करता है फ्री ऑफ कॉस्ट। कोई यहाँ पे बॉस नहीं है, कोई किसी का नौकर नहीं है, यहाँ हम सब बराबर है, हम सब इंडिपेंडेंट बिजनेस ओनर हैं। यहाँ कोई किसी को हक नहीं बना सकता, यहाँ दिल जीत के लोगों को अपना बनाने आपको सीखना पड़ेगा, तभी आप बड़ा बिजनेस कर सकते हैं। इसके लिए कुछ चीजों को बिल्कुल माइंड में रखो। सबसे पहला, अच्छे इंसान बनो। कभी भी भूल के भी अपनी टीम की ईगो को हर्ट मत करो, किसी को ऐसे वचन मत बोल दो जिससे लोगों को नुकसान हो जाए। क्योंकि देखो, अभी तक हम नॉर्मल लाइफ जी रहे हैं, लेकिन जब आप इस बिज़नेस में आते हैं ना तो आप लोगों की ज़िंदगी में आ जाते हैं, लोगों की लाइफ में आ जाते हैं, लोग आपसे एक्सपेक्टेशन लेके आपके साथ आ रहे हैं। तो आपको इन चीज़ों पे बहुत ज़्यादा कंट्रोल करने की ज़रूरत है। एक अच्छा इंसान बनो, कभी किसी को ऐसी बातें मत बोलो जिससे उसको अंदर से हर्ट हो जाए। सोच समझ के बोलना है। अगला manage your relation to all हमेशा अपनी टीम के साथ एक गुड रिलेशन बिल्ड करो। एक अच्छा टीम प्लेयर ही बड़ा नेटवर्क खड़ा कर सकता है। Daily contact your upline and downline अपने अपलाइन से डेली बात करो, अपने डाउनलाइन से डेली बात करो, गुड रिलेशन बिल्ड करो अपने अपलाइन और डाउनलाइन के साथ। हमेशा जब भी बात करो लोगों से मुस्कुरा के बात करो, प्यार से बात करो, दिल जीतना सीखो, लोगों से बातचीत करो, चाहे आपकी टीम में कितनी भी बड़ी प्रॉब्लम आ जाए, कितनी भी बड़ी समस्या आ जाए, अपनी टीम से बातचीत करना बंद मत करना। आपकी टीम कितनी भी निगेटिव हो, आपको बातचीत करना चाहिए। टॉक देम, मोटिवेट देम, उनकी जो समस्याएँ हैं उनको सुनो, उनको बोलने का मौका दो, उनकी जो समस्याएँ हैं उनको सुनना है और उनकी समस्याओं को कोशिश करना है खत्म करने का। जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन कंपनी के द्वारा बनाए गए हैं उन सारे रूल्स रेगुलेशन को खुद भी फॉलो करना है और अपनी टीम को भी फॉलो करना है। भूल के भी कभी क्रॉस लाइनिंग नहीं करना है। टाइम टू टाइम आप कोशिश करो कि अपने एक्टिव अपलाइन के साथ अपने पूरे बिज़नेस की काउंसलिंग करें। हमेशा कोशिश करो, क्योंकि कई बार हम सोचते हैं कि हम खुद कर लेंगे। मेरे दोस्त, आप कुछ नहीं कर सकते, आप अकेले सब कुछ नहीं कर सकते। जो रोल आपके बिज़नेस में अपलाइन का, मैं आपको एक चीज बताऊँ, आज लगभग साढ़े छह साल मुझे Asclepius Wellness में काम करते हो गया, लगभग बारह लाख लोगों का मेरा नेटवर्क है। लेकिन मैं आपको बताऊँ, एक अपलाइन, एक अच्छे अपलाइन की काउंसलिंग, एक अच्छे अपलाइन की मेंटरशिप की जरूरत आपको लाइफ टाइम होगी। क्योंकि आज मेरे पास दस करोड़ कमाने का नॉलेज है, लेकिन अगर मुझे पचास करोड़ कमाना है तो मुझे हमारे great upline mister Mahipal sir से मुलाकात करनी पड़ेगी, उनसे अपनी काउंसलिंग करानी पड़ेगी। वैसे आप भी आप बिज़नेस में नए हैं, इस बिज़नेस की कोई पढ़ाई नहीं है यार, कोई डिग्री नहीं है कि हाँ आपने डॉक्टरेट ले लिया इस बिज़नेस के अंदर तो फिर आप फिर सब कुछ समझ गए, ऐसा नहीं है। हर इंसान को एक मेंटर की जरूरत पड़ती है। तो हमेशा कोशिश करो कि अपने और अपनी टीम की काउंसलिंग अपने एक्टिव अपलाइन से जरूर करें और हमेशा अपने टीम में अपने अपलाइनों की काउंसलिंग हमेशा कराते रहो, अपने टीम में अपने अपलाइन की एडिफिकेशन हमेशा करते रहो। कई ऐसे लोग हैं जो इस बिज़नेस में करते हैं और छोटे मोटे रीजन की वजह से अपने अपलाइनों से मुहाबक्ती कर लेते हैं, अपने अपलाइनों से तू तू मैं मैं कर लेते हैं। मेरे दोस्त, ऐसा करने से आपको लगता है कि आप बहुत होशियार हैं, आपने गलत कर दिया, ये संस्कार वाली बात है। एक बेटा अगर अपने बाप से जुबान लड़ाता है, इसका मतलब उसने बाप से जुबान नहीं लड़ाया, उसने जो एक पिता की जो गरिमा थी उस गरिमा को तोड़ा, और जब उसका बेटा इस चीज को देख रहा होता है तो सेम चीज उसका बेटा भी फॉलो करता है। हमारे बिजनेस में भी ऐसा ही होता है। ये बिजनेस डुप्लीकेशन का बिजनेस, आप जैसा करेंगे आपकी डाउनलाइन सेम चीज सीखेगी। इसलिए कुछ ऐसा एक्शन मत करो जिससे आने वाले समय में आपके बिजनेस पे निगेटिव लॉस पहुँचे, क्योंकि हम उतने मैच्योर नहीं होते और अनमेच्योरिटी के चक्कर में हम तू तू मैं मैं कर लेते हैं। हमेशा याद रखना, Network Marketing इंडस्ट्री में अगर आपको कोई चीज बड़ा बना सकता है तो है आपके अपलाइन के ऊपर जो आपका बिलीव है, अपलाइन के प्रति जो आपकी डेडिकेशन, वही आपको बड़ा बना सकती है। इसलिए हमेशा अपने अपलाइन को एडिफाइड कराइए, एडिफिकेशन कराइए। अरे अगर आपका जस्ट अपलाइन अगर कुछ गड़बड़ है तो एक ऐसे अपलाइन को अपना गुरु मानिए, ऐसे अपलाइन को चूज कीजिए जिस अपलाइन पे आप अच्छे से बिलीव कर सकते हैं, जिस अपलाइन पे विश्वास कर सकते हैं। मेरे दोस्त, ये सारी चीजों को जब आप फॉलो करेंगे तो आप एक बहुत ही अच्छे, एक बहुत ही शानदार टीम प्लेयर बन जाएंगे। और जो इंसान टीम प्लेयर बनेगा उसकी टीम बननी शुरू हो जाएगी, उसकी टीम डेवलप होनी शुरू हो जाएगी। आज आप अकेले हैं, लेकिन कल आपके पीछे अगर दस लोग एज ए लीडर आपके जैसा परफॉर्मेंस करने लगे मेरे दोस्त, तो आने वाले समय में आपकी कैपिंग लगने से कोई रोक नहीं सकता। नेक्स्ट, फिर अगला जो लास्ट स्टेप है, that is called self development. अब आप सब कुछ अच्छा कर रहे हैं, लेकिन फिर भी जरूरत है आपके खुद की डेवलपमेंट की। और खुद की डेवलपमेंट के लिए सबसे पहली चीज है कि आप कंपनी से रिलेटेड कोई भी ट्रेनिंग मीटिंग्स हो, ट्रेनिंग मीटिंग्स को जरूर पढ़ें, ज्यादा से ज्यादा इस इंडस्ट्री की नॉलेज लेने की कोशिश करें। Always listen and share audio video of your upline company function. कोशिश करो माहौल में बने रहने का, बिजनेस माहौल क्या है, है ना, आप माहौल में बने रहने की कोशिश कीजिए और उसके लिए डेली आदत बनाइए अपनी टीम के अंदर ज्यादा से ज्यादा अपने अपलाइन की या कंपनी से रिलेटेड, प्रोडक्ट से रिलेटेड, प्रोडक्ट टेस्टिमोनियल से रिलेटेड रिलेटेड जितना भी ऑडियो वीडियो हो सके सब कुछ शेयर करें। मेरे दोस्त, इस बात से बहुत बड़ा फर्क पड़ता है कि आप कंटेंट क्या कंज्यूम करते हैं, क्योंकि आज के डेट में यूट्यूब के जमाने में, फेसबुक के जमाने में, यानी सोशल मीडिया के जमाने में आपको दो कैटेगरी के कंटेंट मार्केट में मिलते हैं। एक वो कंटेंट जो टाइम कंज्यूमिंग होता है, वो कंटेंट जो आपको परेशान करता है, आपके लिए नुकसानदेह होता है, और दूसरा कंटेंट जो आपके लिए फायदेमंद होता है। आज बहुत सारे ऐसे लोगों को देखते हैं जो सुबह उठने के बाद मोबाइल में शॉर्ट्स देखना शुरू कर देते हैं, मजाक, हंसी मजाक और गंदे गंदे वीडियो देखने शुरू कर देते हैं, गाली गलौज वाली वीडियो देखने शुरू कर देते हैं। तो जैसा आप देखेंगे, जैसा कंटेंट आप अपने माइंड को देंगे, आपका माइंड भी वैसा ही रिफ्लेक्ट करेगा। वो बोलते हैं ना कि अगर आप पेड़ पेड़ बबूल का बोएंगे तो आम कहाँ से मिलेगा, तो ऐसी बात है, आप जो कंटेंट अपने माइंड को देंगे आपका माइंड भी वैसी कंटेंट निकालेगा। आप अच्छी अच्छी चीजें अपने माइंड को देंगे तो आपकी जुबान अच्छी अच्छी चीजें निकालेगा। अगर आप इस बिजनेस में सक्सेसफुल होना चाहते हैं तो आपको कोशिश करना चाहिए कि अगले पांच साल तक आपको Asclepius Wellness से रिलेटेड, अपनी कंपनी से related audio video, direct selling industry से रिलेटेड ऑडियो वीडियो, अपने अपलाइन की ऑडियो वीडियो और अपने कंपनी के फंक्शन खुद भी कंज्यूम करना है और अपनी टीम को भी कंज्यूम कराना है। आज के डेट में सोशल मीडिया के जमाने में बहुत सारे कंटेंट प्रोड्यूसर मार्केट में बैठे हुए हैं जो तरह तरह की कंटेंट बनाते हैं। अब ये आपको चूज करना, और देखो यूट्यूब भी ऐसा ही, आप यूट्यूब पे चार गाली सर्च करके देख लो, अगली बार जो अगला वीडियो यूट्यूब आपको देता है वो गाली ही देता है। आप चार भजन सुन लो तो अगला वीडियो जो आपके ऑप्शन में दिखाता है वो भजन दिखाता है। ये कुछ एल्गोरिथम ही ऐसा बना हुआ है। आप पांच वीडियो Asclepius का देख लो तो अगला वीडियो आपको Asclepius का ही दिखाई देता है, उसका एल्गोरिथम ऐसा बना हुआ है।
तो आप अगर किसी भी इंसान की मेंटल एबिलिटी को देखना चाहते हैं, उस इंसान का करेक्टर जानना चाहते हैं तो कुछ नहीं, उसके यूट्यूब की हिस्ट्री चेक कर लीजिए, आपको पता चल जाएगा ये इंसान कैसा रिफ्लेक्ट करेगा। जो इंसान दिन रात गंदी गंदी सीरियल देखेगा, जो इंसान दिन रात निगेटिव चीज़ों को देखता रहेगा, वो इंसान का माइंड भी निगेटिव रिफ्लेक्ट करेगा। इसलिए आपको कोशिश करना है कि अगर सक्सेसफुल होना है तो सक्सेसफुल लोगों की बातें सुने, सक्सेसफुल क्रिएटर की बातें सुने, हमेशा अच्छी अच्छी किताबें हैं वो हमेशा अच्छी अच्छी किताबों को पढ़ा करें। तो जब आप अच्छे अच्छे कंटेंट कंज्यूम करेंगे तो आपका जो माइंड है वो बहुत डेवलप होता चला जाएगा। Attend all the function and training of FSS, fighter success system से रिलेटेड जितनी भी ट्रेनिंग मीटिंग्स होती है, अगर आपको कहीं से भी सूचना मिलता है, अगर खर्च भी करना पड़े, मैं बोलता हूं खर्च करो। हम अपने खाने को, अपने शरीर को, अपने पेट को हमेशा कुछ ना कुछ खर्चा करते हैं उसके ऊपर। हम अपने शरीर को अच्छे अच्छे कपड़े देते हैं, खर्च करते हैं, लेकिन अपने माइंड के लिए क्या खर्च करते हैं ये बहुत मायने रखता है। क्योंकि बोला जाता है कि 90 परसेंट जो इनकम है मेरे दोस्त, ये वो ये दिलाता है और 10 परसेंट काम ये करता है। लेकिन दिक्कत यह है कि हम 90 परसेंट पैसा इसके ऊपर खर्च करते हैं, इसके ऊपर 10 परसेंट भी नहीं करते, जबकि सबसे ज्यादा इसके ऊपर करना चाहिए। कभी भी कोई भी ट्रेनिंग हो रही हो, कभी भी आपको पता चले कि एलएलटी ट्रेनिंग हो रही है, आप जरूर अटेंड करें। कभी पता चल रहा है दस कदम ट्रेनिंग हो रही है, आप जरूर अटेंड करें। वन डे ट्रेनिंग हो रही है, आप जरूर अटेंड करें। जब भी आपका अपलाइन, आज कसम खा लो, आपका अपलाइन आपके कंपनी से रिलेटेड, आपके सिस्टम से रिलेटेड किसी भी ट्रेनिंग का अगर अनाउंसमेंट करता है, हर ट्रेनिंग में आओ। कई लोग बोलते हैं सर खर्चा होता है, अगर एक लाख खर्च करोगे एक करोड़ कमाओगे। इन्वेस्ट ऑन your self. इस बिजनेस में कहीं कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है, प्रोडक्ट में कोई इन्वेस्टमेंट नहीं, कोई फैक्ट्री नहीं लगाना, कोई इंप्लॉयमेंट आपको नहीं रखना है। एक चीज पे आपको खर्चा करना पड़ता है मेरे दोस्त, वो है खुद के ऊपर। इन्वेस्ट ऑन your self, हमेशा अपने ऊपर खर्च कीजिए। जो इंसान जितना ज्यादा सेल्फ डेवलपमेंट पे खर्च करेगा इस बिजनेस में, वो इंसान उतना बड़े लेवल का बिजनेस कर पाएगा। Attend all the product training of Zoom app. आज हमारे प्रोडक्ट ट्रेनिंग पे हर मंथ प्रोडक्ट ट्रेनिंग होती रहती है, जो अलग अलग ट्रेनर के माध्यम से आपको मिलता है। कोशिश करो जब भी आपके पास लिंक आए, प्रॉपर तैयार होकर डायरी पेन लेके मीटिंग को अटेंड करें। जितना ज्यादा सीरियसली आप इस बिजनेस की जो कंटेंट है उसको आप कंज्यूम करेंगे, आप मार्क एब्जॉर्ब करेंगे, उतना आपके अंदर सेल्फ डेवलपमेंट आएगा मेरे दोस्त। क्योंकि बोला जाता है कि कोई अपलाइन कोई डाउनलाइन आपको डायमंड नहीं बना सकता। अगर आपको कोई डायमंड बना सकता है तो वो है सिर्फ आप, सिर्फ आप हैं। आपको कोई और डायमंड नहीं बना सकता, सिर्फ आप अपने आप को खुद डायमंड बना सकते हैं। इसलिए आपको यह कोशिश करनी चाहिए, इसलिए आपको हंड्रेड परसेंट अंदर से यह बात अपने अंदर रखना चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए, मुझे अपने डेवलपमेंट पे हमेशा फोकस करना है। विश्वास खुद के ऊपर करो और उसके लिए एक एक चीज जो आपको लगता है कि आज इस एट स्टेप ट्रेनिंग के अंदर आपको बताया गया, उस एक एक चीज को अप्लाई कीजिए मेरे दोस्त। ये वही ये एट स्टेप्स जो मैंने बताए, यही एट स्टेप्स हैं जिनको फॉलो करने के बाद आज से करीब साढ़े छह साल पहले मैंने Asclepius Wellness के अंदर शुरुआत करी थी और आज लगभग बारह करोड़ से मेरी ज़्यादा की इनकम है। आज लगभग साठ से ज़्यादा डायमंड्स आज हमारी टीम में हैं, उन्होंने भी इन्हीं एट स्टेप्स को फॉलो किया था और आज मैंने कोशिश किया है यही एट स्टेप्स आपको बताने का। इस एट स्टेप्स को अगर आप फॉलो करते हैं तो कोई भी फ्रेशर अगर आज से इन एट स्टेप्स को फॉलो करता है और लगातार ये जो एक एक स्टेप बताया गया, इस एक एक स्टेप्स को फॉलो करता है तो आने वाले समय में वो भी यहाँ पे करोड़ों की इनकम कर सकते हैं। और लास्ट चीज़ जो मैं बताना चाहूँगा, इस बिज़नेस में सफलता का एक मूल मंत्र है, that is called submission, समर्पण। सक्सेस होने के लिए my dear friend आपको अपने एक एक्टिव अपलाइन को समर्पित करना सीखना पड़ेगा, क्योंकि बिना समर्पण आप सक्सेसफुल नहीं हो सकते। आप किसी अपलाइन को अगर समर्पित कर रहे हैं ना, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप किसी इंसान के सामने झुक रहे हैं, इसका मतलब आप अपने सक्सेस के लिए झुक रहे हैं। आप जीवन में कुछ बड़ा करना चाहते हैं इसलिए आप झुक रहे हैं। हो सकता है वो अपलाइन आपसे उम्र में बड़ा हो, हो सकता है आपसे रंग में काला हो, हो सकता है आपसे कम पढ़ा लिखा हो, लेकिन आप अगर अपने अपलाइन के प्रति समर्पित कर रहे हैं मेरे दोस्त, तो इसका मतलब आप सक्सेस के लिए समर्पित कर रहे हैं। अपलाइन का मतलब किसी पर्सनालिटी से नहीं है, अपलाइन का मतलब उस पोजीशन से है जिस पोजीशन को कोई इंसान बैठा है। That's all, that's all. इसलिए जीवन में एक अपलाइन चूज़ करो अपने जीवन में, एक अपलाइन चूज़ करो और उस अपलाइन पे हंड्रेड परसेंट बिलीव करना सीखो। Hundred percent believe. एक इंसान अगर तैरना जानना चाहता है, तैरना बहुत अच्छा तैराक बनना चाहता है ना, तो पहला फॉर्मूला है पानी के प्रति समर्पित करना। जब इंसान पानी के प्रति अपने आप को समर्पित करेगा ना, तभी वो अच्छा तैराक बन सकता है। बहुत ज़रूरी है सक्सेसफुल होने के लिए, क्योंकि ये मेरे दोस्त, ये इंडस्ट्री कोई लिखी हुई इंडस्ट्री नहीं है, ये प्रैक्टिकल इंडस्ट्री है, ये लोगों की इंडस्ट्री है। जब आप अपने अपलाइन के प्रति सबमिट करेंगे, समर्पित करेंगे, ऑटोमेटिकली आपकी डाउनलाइन आपके प्रति समर्पित हो जाएगी, क्योंकि इससे एक बिलीफ सिस्टम पैदा लेता है, एक बिलीफ सिस्टम का जन्म होता है। आज लोग बिज़नेस तो करते हैं, लेकिन हमेशा डाउट में रहते हैं कि पता नहीं मेरा अपलाइन क्या करेगा। मेरे दोस्त, अगर डाउट भी रख के आप अपने अपलाइन के प्रति समर्पित करेंगे ना, तब भी आप सक्सेसफुल हो जाएँगे। आपने कहानी सुना होगा एकलव्य का। गुरु द्रोणाचार्य से वो कभी मिला नहीं था, कभी एक दिन भी उसने ट्रेनिंग नहीं ली थी। एक मूर्ति बना के उसने समर्पित किया था, सबमिट किया था अपने आप को, और गुरु माना था, प्रैक्टिस किया करता था। और आप सबको कहानी पता होगा कि जब एकलव्य से गुरु द्रोणाचार्य मिले, उस समय उसने कुत्ते के मुँह में इतने बाण मारे थे कि एक बूंद खून नहीं निकला था और कुत्ते का भौंकना बंद हो गया था। और उसकी इस कला को देख के द्रोणाचार्य भी आश्चर्यचकित थे। जब द्रोणाचार्य उसके पास पहुँचे और उन्होंने बताया कि इतनी बड़ी धनुर्विद्या तुमने किससे सीखी, तो एकलव्य ने बोला था, गुरुजी मैंने आपसे सीखा।
द्रोणाचार्य ने बोला, मैंने तो कभी सिखाया नहीं, कहाँ से सीखा? एकलव्य ने जाके दिखाया, द्रोणाचार्य की मूर्ति लगी थी। अब द्रोणाचार्य के मन में एक बात आई थी कि मैं अगर इस लड़के को छोड़ देता हूँ तो अर्जुन को जो मैंने वादा किया सबसे अच्छा धनुर्धर बनाने का, वो मैं नहीं कर सकता हूँ। द्रोणाचार्य ने उससे अंगूठा मांगा। आप मुझे बताओ, एकलव्य क्या बच्चा था? उसको नहीं पता था कि द्रोणाचार्य ने अंगूठा मांग के मेरे से क्या मांग लिया है? वो नहीं समझ पा रहा था क्या? लेकिन क्या डेडिकेशन थी मेरे दोस्त और क्या समर्पण था अपने गुरु के प्रति। उसने एक मिनट नहीं सोचा, अंगूठा काटा और द्रोणाचार्य के चरणों में समर्पित कर दिया। और यही वजह है कि हज़ारों युद्ध लड़ने के बाद भी जब गुरु भक्ति की बात आती है तो अर्जुन का नाम नहीं लिया जाता, जो कि हज़ारों युद्ध लड़े थे, एक ही नाम आता है एकलव्य का। एक सिंगल युद्ध नहीं लड़ा, लेकिन इस दुनिया के अंदर अमर हो गया। मेरे दोस्त, आप भी अगर सक्सेसफुल होना चाहते हैं ना इस बिज़नेस में, अगर आप सक्सेसफुल होना चाहते हैं तो अपने अपलाइन के प्रति समर्पित करो। आज हमारे साथ इतने अच्छे अच्छे लीडर्स हैं, इतने बेहतरीन लीडर्स हैं, जो लोग कभी भी आपके साथ गलत नहीं होने देंगे, कभी भी आपको नुकसान नहीं होने देंगे, लेकिन आपको अपने अपलाइन के प्रति सबमिट करो। सफलता सबमिशन मांगती है, सबमिशन मांगती है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है कि समर्पण के साथ साथ जब आप समर्पित करके काम करेंगे ना मार्केट में, तो आपके अंदर एक गजब की पॉजिटिव एनर्जी आने लगती है, गजब पॉजिटिव एनर्जी आती है। लोग डाउट करते हैं, निगेटिव हो जाते हैं और बिजनेस से आउट हो जाते हैं। लेकिन आप जब सबमिट करते हैं, और सबमिशन का मतलब ब्लाइंड फेथ, ब्लाइंड फेथ होना चाहिए। समर्पण ऐसा नहीं होना चाहिए। वो दुनिया में दो गुरु भक्त का नाम आता है, एक श्री कृष्ण और अर्जुन, और दूसरा श्री राम एंड प्रभु श्री हनुमान। जब भी श्री कृष्ण कुछ भी करने के लिए अर्जुन को बोलते थे, वो डाउट्स करते थे और उनको समझाने के लिए गीता उपदेश लिख दिया गया, पूरा उपदेश देना पड़ा तब उन्हें बात समझ में आई थी। एक होता है प्रश्नात्मक समर्पण और दूसरा होता है ब्लाइंड फेथ। इस इंडस्ट्री में सक्सेसफुल होने के लिए चूज करो एक अच्छा अपलाइन, ये चुनने का अधिकार आपको है, लेकिन एक अच्छा अपलाइन जब मिल जाता है उस अपलाइन के प्रति समर्पित करो। जब आप अपने अपलाइन के प्रति समर्पित करके मार्केट में आएँगे ना मेरे दोस्तों, आपके अंदर से एक पॉजिटिव एनर्जी निकलेगी। और सफल होने के लिए पॉजिटिव एनर्जी का होना बहुत ज्यादा जरूरी, बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि पॉजिटिव एनर्जी के साथ जब आप मार्केट में जाएँगे, जब आप किसी को प्लान दिखाएँगे मेरे दोस्त, वो इंसान आपकी पॉजिटिव एनर्जी को देख के आपके साथ ज्वाइन हो जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये बिजनेस लोगों का है और लोगों को अपने साथ लाने के लिए पॉजिटिविटी बहुत ज्यादा जरूरी है। सक्सेसफुल होने के लिए पॉजिटिविटी का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। आज भी अगर आपके माइंड में इस बिजनेस से रिलेटेड कोई भी निगेटिव थॉट आते हैं तो मेरे दोस्त काम रोक दो, उस पहले निगेटिव थॉट्स को खत्म करो, नहीं तो आप अपने और अपनी टीम का सर्वनाश कर देंगे। अगर सक्सेसफुल होना चाहते हैं तो पॉजिटिव एनर्जी के साथ, पॉजिटिव थॉट के साथ आप बिजनेस करना शुरू कीजिए।
मेहनत कीजिए, ग्राउंड में जाइए, लोगों से मिलिए, लिस्ट बनाइए, इनविटेशन कीजिए, प्लान कीजिए, लोगों का फॉलोअप कीजिए, ऑटोमेटिकली रिजल्ट आएगा। एक विश्वास आप कीजिए ऊपर वाले के ऊपर। आप जिस भी इंसान को मानते हैं, चाहे अल्लाह मानते हैं, गॉड मानते हैं, वाहे गुरु, जिस भी परमात्मा को आप ऊपर जो एक सुप्रीम पावर है, जिस भी ताकत है, वो जिस भी ताकत को आप मानते हैं उस पर विश्वास कीजिए, उस पर बिलीव कीजिए कि जब आप मेहनत करेंगे वो ऊपर वाला आपकी मेहनत का फल आपको जरूर देगा। इस विश्वास के साथ मार्केट में उतरिए और काम करना शुरू कीजिए। हमारे बिजनेस में काम क्या है दोस्तों? हमारे बिजनेस में काम है लिस्ट बनाना, इनविटेशन करना और प्लान करना। ये काम है। अगर इस काम को आप लगातार दो से तीन साल तक करते रहते हैं मेरे दोस्त, तो आने वाले समय में हंड्रेड परसेंट आपके पास सक्सेस अपने आप आएगी। यही काम आपको करना है, कुछ भी अलग काम नहीं करना। डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री इतना कॉम्प्लिकेटेड बिजनेस है ही नहीं जितना आप बना के बैठे हुए हैं। ये बहुत आसान काम है मेरे दोस्त। और अगर आज से जो लोग इस काम को करना शुरू कर देते हैं, मैं गारंटी बता रहा हूं, इस एट स्टेप्स को एक सही समर्पण के साथ, पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ और बिलीव के साथ अगर आप काम करेंगे, सक्सेसफुल होते चले जाएंगे। आज बहुत सारे ऐसे लोगों को मैं देखता हूं जो बिजनेस तो करते हैं लेकिन टर्म कंडीशन के साथ बिजनेस करते हैं। ये टर्म कंडीशन के साथ किया हुआ बिजनेस कभी भी आपको बड़ी सफलता नहीं दिलाता, क्योंकि जीवन में निगेटिविटी का सबसे बड़ा रीजन ही है एक्सपेक्टेशन। आज डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में 90 परसेंट लोगों की फेल होने की सबसे बड़ी वजह यही है, ओवर एक्सपेक्टेशन। हर कोई बंदा ज्वाइन होता है, अपने ऊपर विश्वास नहीं करता, वो विश्वास करता है कि मेरी टीम में कोई बढ़िया सा इंसान आ जाए, अमित दुबे सर जैसा, अवधेश नारायण सर जैसा, और काम करके हमें डायमंड बना दे। लोग ये एक्सपेक्ट करते हैं कि अपलाइन कहीं से खींच के घुमा फिरा के एक अच्छा बंदा, एक अच्छा लीडर ला दे, हमारे डाउन में डाल दे और हमारा बिजनेस बहुत अच्छा हो जाएगा। ये जो एक्सपेक्टेशन है, और जब ये नहीं हो पाता तो क्या होता है, हम निगेटिव हो जाते हैं। दुख का सबसे बड़ा कारण ही है ओवर एक्सपेक्टेशन। मेरे दोस्त, खुद के ऊपर विश्वास कीजिए। अगर आपको इस जीवन में कोई सफल बना सकता है, सत्तर करोड़ अस्सी करोड़ रुपए कमाना, बीस लाख रुपए बिजनेस को स्टेबलाइज करना, डिपेंडेंसी से कभी नहीं हो सकता। बड़ी सोच के साथ बिजनेस कीजिए और खुद के ऊपर विश्वास कीजिए, खुद के ऊपर यकीन कीजिए। अगर आपको कोई डायमंड बना सकता है my dear friend, तो वो है आप। आपके अलावा आपको डायमंड इस दुनिया की कोई ताकत नहीं बना सकता। तो सबसे ज्यादा विश्वास जो आपको करना है, खुद के ऊपर करना है। मेरे दोस्त, आज की सेशन बिल्कुल इतनी ही थी। आज हम लोगों को ये चीजें अपने माइंड में लेके जाना है कि आज के बाद इस पूरी जानकारी को लेने के बाद हम पूरी ताकत के साथ मार्केट में उतरेंगे, पूरी पावर के साथ हम मार्केट में लगेंगे। आज।